कि क्या बाधाई हो सकती है शब्द को सुनकर और अर्थस पश्ट होने में तो तीन बाधाई ही है जो पूर्वस्पूर्थी पूर्वाक्रह और पूर्वाभ्यास यह बाधा है कि मेरी इता में तीन बाधाओं को हम पार करते हैं टो जैसा है जैसा अर्थ है वैसा समझने का प्रयास करते हैं यह did हमारे मन को छूते हैं प्रेड़ना देते हैं और वास्तरिक्ता तक पहुंचने के लिए हमारी सक्रियता को उगती देते हैं इतना मेरा चोटा सा अब्जर्विशन हो तो यह जो प्रस्थुती अभी चार सत्रों में होंगी इस प्रस्थुती के साथ अब युदेश संस्थान के पूरे परिवार हमारे साथ में हैं गोपाल भाई इसली बार भी जैसे उनका सहोग हुआ था और बस मैं सामने से बोली रहा हूं चेहरा मेरा दिख रहा है और साथ में गोपाल भाई और हम साथ बिसकस्ति कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं जो कर रहे हैं यहां से हैं और मेरे प्रस्तोतियों में हैं अर्था जो मेरे में पुछिय बाबाजे का जो सानिन आप राव हुआ उनके साथ जो संवाध होता रहा जो कुछ मेरी अल्प पुस्किती में कि मैं कुछ ग्रहण कर पाया है तो वह हॉस्समुतियां सुखस मुणियां कि इस श्रमों में हैं साथ में श्री मेत्या और हम दोनों ने यहां पर प्रक्रिया में भाग लियादा था ओनके नोटष भी मेरे Uh संदर्व में हैं उन्होंने समय समय पर नोट्स लिए थे वो नोट्स भी इस संदर्व में हैं और इसके साथ आज में जिक्र करना चाहूंगा कि दस बारा वरिश्पूरु गुरु मुझको याद है कि दर्शन की जो वस्तु है इस वस्तु में एक रुपता होने के लिए जितने विद्यारतियों उस समय में थे वो सभी विद्यारतियों ने चो याद है 15-20 जने इकठा हो रहे थे और एक गोश्टी किया जाए इस रुप में हम लोग अभी दर्शनस्ता में बैठे थे आज उन गोश्टियों का नामकरण भी हो गया है उसको मनन गोश्टी कहते ह तो संकरणों में मेरे मनन गोश्टियों में जो हमारे अन्य बंदु मोगिनी है उन्होंने इस तरह से दर्शन के समझने का प्रयास किया और यह जो अर्थ है दर्शन के जो अर्थ है और जो वस्तु है उस रूप में एक रूपता के लिए जो प्रयास होए वो सभी प्रयास प्रश्री अंजली भाई आज वो सश्यरित नहीं है मित्र सोम भाई साधन भाई श्रीराम भाई बियार भाई अनिता रिदी मीना भावी श्रीमतिजीर सहित अनेक बंदू भगीनी जो अभिदर स्थान में अध्यन के लिए आए सपष्टो ताउन के लिए आए आज तो मुझे लगता है कि ये सभी अध्यनाब्री बंदू भगीनी जो आज इस गोश्टी में शामिल की होंगे मुझ को सम रहे होंगे मैं उनको लेख नहीं पार रहा हूं पर वो मुझ को सम रहे होंगे उनको भी याद होग़ा और इन सभी की प्रकृयाओं का एक च्भीत प्राभाव और परिणाम मेरी अपनी गति में देखता हूं तो आज इस प्रस्तुति के पूर्वर जो एक मैंने अभ्यास बनाया है कि कृतक्यता के बिना मैंने देखा अध्यन में एक इंच भी गती नहीं है तो बाबाजी के प्रतिकृत्यता है ही सदय वस्मरण में अब साथ में इस गती में जो सहयक बंदू बगिनी माता पिता उना इन सब के प्रतिकृत्यता श्रीमती जी के प्रतिकृत्यता जिनोंने पूर्ण उच्सहा के साथ एक विश्वास बल मुझ को दिया और आज मैं इस योग्य हूं कि कुछ चोटा मोटा जो मेरे तर्क बन गए इस वस्तु को प्रस्तुत करने में है आज आपके समझें तो भाईयों और वेहनों कि आज मैं सत्यापन कर सकता हूं कि पूझ्य बाबाजी के अनगों की रोशिनी में मैं प्रमाणों का अध्यांदे हुआ हुआ है और आज भी कुछ प्रस्तुत करूंगा और दो तिन दिन आपके साथ रहूंगा तो कुछ गलतीयां को भी सकती हैं तो इन दलतियों को इग्नोर या अन्देखी करती हैं जो सच्चाई आप तक पहुंच पाए उस सच्चाई के साथ जिसको हम आप सन्मत होते हैं आगे बढ़े और पुष्टी के लिए हमारे साथ वांग में हैं इस समय यह जो सूचना है उस सूचनाओं की यथावत संप्रेशना की जिम्मेदारी तो मैं क्या चीज़ पर विश्वास रख रहा हूं और क्या चीज़ के प्रतियाश रस्क हैं तो विश्वास की स्थली मेरी यही है कि क्या किसी आदमी में सुधार हो सकता है तो हां जी मैं कह सकता हूं कि हां सुधार हो सकता है मिखमित सुधार दिख रहा है और हां घीरे घीरे है यह मेरी विश्वास किस करिए समय इसमें लगता है यह भी मेरे पेच्चाने में आए और आज़ती क्या है आज़ती यही है कि लग्षत राफ्ती इच्छा पूरी होगी और यह विकल्प है इस विकल्प को आत्मसाथ करने के लिए पूरी मिष्ठा के साथ स्वयम को अध्वित और समित करने की एक स्थिपी शीलता मैं आपने के जाम पाता हूं तो इसको फ्रास्चुत करने के पूरी में त्रसक्राइशन कुश्षन कुश्टक आपके पास हो जा कि उससे खरमधर्शनन कुश्टक में प्राक्त-धन है उस्गा के पढ़ता हूं यह कर्मदर्शन सहस्थित्व रुपी अस्थित्व में अनुभूती और उसकी महिमा वो गरिमा की अभिव्यक्ति में सहस्थित्व में विकास क्रम में विकास ही जीवन घटना एक यथात्थ स्थित्व जीवन जागरुती ही अनुभून योग्यक्षमता योग्यता एवं पात्रता की अभिव्यक्ति संप्रेशना एवं प्रकाशना इसी क्रम में मानव अस्थित्व में अभिवःच्य वर्तमान होना अनुभूत होना होता है अस्तित्व में अभिभाच्य अंगभूत मानव में ही जीवन जागरुती की अभिव्यक्ती होने की संभावना नीद्ध समीची है प्रत्यक मानव में से ये अनुभोग्षमता समान रुप से विद्यमान है इसी सत्यता वश अनुधोवा अभिवत्ती की पुष्टी सारोभों रूप में होती है अस्तु कर्मदर्षन को अभिवक्त करते हुए प्रामानिक्ता का अनुधोव कर रहा हूँ प्रामानिक्ता ही आनन्द और अनुधोव सहज अभिवक्ती है यही संप्रेशना में समाधान व्यवहार में न्याय और उसकी निरंदर पाए अनुभव जीवन में जाकुती का ध्योतक संपुर्ण क्रिया चाहे वह जड़ हो अत्वा चैतन्य हो स्थिती में बल और गती में शक्ती के रूप में वरतमान है क्योंकि स्थिती के बिना गती सिद्ध नहीं होती इसी सत्यता के आधार पर अनुभव ही स्थिती में आनन अर्था प्रामानिक्ता अभिव्यती में ही अर्था गती में प्रमान तखा समाधान जीवन जाग्रुती वह अनुभव बल के अर्थ में यह अभिव्यती सहज सुलब हुआ है इसे मानव को अर्पित करते हुए परम प्रसंदता का अनुभव करता हूँ तो भाई और वहनों मैं एक छोटा सा एक प्रसाव है मेरा आपके लिए यदि आप सहमत हो तो यहां कुछ शब्द हैं वह शब्द मैं आपको नोट कराता हूँ आज परिभाशन सहीता को देखकर इन शब्दों के अर्फ यदि आपको सपश्ट हो सकते हैं तो परसों के लिए जब हमारा इस अध्याय का अनुपिन सप्र होगा उस समय इन शब्दों के अर्फ सही एक छोटी सी इस अध्याय की समरी सही और इन अर्फों को मैं कुछ और इन शब्दों के अर्फ के साथ कर्मदर्शन में क्या आशे है यह आशे हम आप तक पहुंचने के लिए यह साहता हो जैसे महीमा, गरिमा, अबनी व्यक्ति, संप्रेशना और प्रकाशन स्थिति गति, अनुभव और प्रामाई इतने शब्दों के अर्थ बस पांचे शब्द हैं, यदि इसको जैसे एक क्लास कतम होगी, कभी शान टाइम दो, परिमाश्टा सहीता में इन आर्फों को सपर्ष्ट होने का प्रयास करेंगे, तो अन्ति दिन में इन आर्फों के साथ वापस इसकतार करतन को हम लोग समझ सकते हैं, तो मैं आशा करता हूँ, आप सब लोग कनेक्ट हैं, अब हम इस अभ्यायक एक को, जो मेरे पास पुरुष्ठ नौ है, उरानी इडेशन का, इ इसके पुर्व, जिसे हम पढ़ रहे हैं, उसको हम वाम्मे कहते हैं, तो वाम्मे क्या है, उसकी परिभाशा है, उद्देश पूर्दी के लिए लिए लिखा गया प्रबंध और निबंध, उद्देश क्या है, परम लक्ष की प्राप्ति उद्देश है, उद्देश है जागरुः, तो इस उद्देश की पूर्दी के लिए लिए लिखा गया प्रबंध और निबंध, प्रबंध क्या है, प्रबंध है व्यवस्था सहच परंपरा के लिए व्यवस्था सहच परंपरा के लिए प्रतिपादि सूत्र व्याख्यारुपी ग्रंध, यानि इस ग्रंध में प्रतिपादन है, प्रमाण सहित स्थिकी गती का एक विधान है जिसको हम प्रतिपादन के सके हैं, तो ऐसे प्रतिपादि सूत्र व्याख्यारुपी ग्रंध है, जिसमें मानवियता पूर्ण आचरण, प्रबंध और निबंध के सुरुप में हैं, तब इसमें हम क्या-क्या पहचानने का प्रयास करेंगे, तो यह कुछ उसमें दिया है, मानवियता पूर्ण आचरण क्या है, यह हमें स्पष्ट होगा? मानवियता पूर्ण आचार से ओंतायओं समीरहन क्या है? यह स्पष्ट होगा? मानवियता शिक्षा संस्कार और लुए 15atiques सुध्रियाख्या क्या है यह सभी रखनी देसरों कैया निभन निबंद है समाधान के अर्थ में निश्चित मानसिखता अत्वा निश्चित प्रकृति को भाषा के रूपने कश्ठ करना कि उसके अर्थ में निश्चित मानसिक्ता और निश्चित प्रवुरुति होने के लिए भाशा रुप में विक्ट करना इस प्रकार से यह वांगमें हैं और इस वांगमें का हमने हम सुने हैं कि इसका नाम है अस्तित्व मुलत मानों के इंद्रित चिंतन पिछली बार हमने पूरा किया मानों वेभार दर्शन अभी हम आज शूरू करेंगी मानों करने परिभाशा से हमारे मंने स्थाफित होने की क्रम में अब हम इसका प्रावन करते हैं तो मैं बहला एक पेश पढ़ता हूं और पिर हम आगे इसका विश्लेशन आवश्यक परिवाश आए तिक पिसे मानों में काईक वाचिक एवं मानसिक कर्म तीनों कालों में प्रसित हैं मैं पढ़ते जाता हूं एक एक शब्द पर आप सुनते जाएंगे और सहज ही आपने इसका अर्थ कल्पना होने लगीगा मनुष्य में काईक वाचिक एवं मानसिक कर्म तीनों कालों में प्रसित है ये क्रुत कारिक वो अनुमोदिन भेट से पूर्णता नौ प्रकार से गण्ये हैं जो प्रत्यक्षर है मुष्य का तारिक शेतर केवल प्रकृतिक सामाजिक एवं बहुदिक है जिसका अभिष्ठ सुख है इससे अधिक्या कम नहीं है इसके दिना मनुष्य में श्रम का प्रकटन नहीं है इसलिए कांशा सहित क्रिया ही कर्म संचेतना सहित गतिही संपूर्ण क्रिया है और स्विकार्य के स्विकार का जो दबाव है वही वेदना है वातावरण ही दबाव प्रदाई तथ्य एवन सापेक्षता है जो प्रत्यक्षत है सापेक्षता ही घ्रास वो विकास का प्रभावशाली तथ्य है प्रते कर्म में कर्ता, कारण, उदेश, फल एवं प्रभाव ये पांच अंग समाहित रहते हैं तब हमें भ्यान देदा है कि कर्ता क्या है, कारण किसे कहते हैं उदेश क्या है, फल क्या है एवं प्रभाव ये पांच अंगों को यदि हम समझते हैं, तब हमारे में कर्म पर्ष्ट होता है। आवशक्ता की पूर्ती के लिए ही संबर्क एवं संबर्ण है। आवशक्ता ही पिच्छा है, जिसके मूल में समाज, उसका पालन, परिपालन, आचरण, अनुसरण एवं अनुशिलन समाया रहता है। दर्षन पूर्वत, आवशक्ताओं का निर्धरण, एवं अनुसरण करने की स्विकूती के लिए की गई संबर्ण क्रियाएं इच्छा के रूप में होती हैं, जो चैतन्य क्रिया में पाये जाने वाले संचेतना का प्रकट है। प्रत्यक इच्छा वह आवशक्ता की पूर्ती से मनुश्य सुखी होने की कामना करता है। यहां तक आपन पहले पेज में रूपते हैं अब देरे मेरे आदे बढ़ते हैं। तो मैं भी सोचने लगा कि कर्म तर्षन है तो यह विकल्प कैसा है। और यह कर्म यह मेरी आवश्यक्ता कैसे बनती है। क्या प्रेरना है इसकी पीच्छी। इसको पहचाने का प्रयास किया। तब यह स्पष्ठ हो रहा है अनुमान के रूप में रख रहा हूं। कि जिनों ने कर्म तर्षन लिखा यह मानव जागृत मानव। और जागृत मानव को अस्तिक वक्की वो हर सच्चाईयों की जानकारी होगा। यानि उसका ज्यान हुआ है। जागृत मानव भी यह प्रेरना प्रकट हो रही है। जिसको अभिव्यक्ति कहते है। यह अभिव्यक्ति में जो पिच्चा है। यह समस्त पिच्चाऊं का स्पष्टी करण कर्म दर्षन की अभिव्यक्ति, अभिवेक्ति संक्रास्ष्णा और प्रकाश्ण से रिखन अब क्या है यह इच्छा तो यह इच्छा रिखती है कि जो ग्जान मुझको मिला जो जानकाली मुझको मिली इस ज्जान अब ऐसे जानकाव कि दो आप ऐसे पूंद सकता है यह क्यों तो एसा अन्यों में अनुधों का अंतरण और अनुधों की प्रेणा के लिए काईक, वाचिक और मानसिक, कृत्रकारिक, अनुमोदिर, जागुद स्वक्न सुशुप्ति अधी नौ प्रकार से मानविय शिक्षा और व्यवस्ता में भागिदारी का स्वरूर का चित्रण, उसमें स्प इसकी क्या आवश्च्छता है? इसकी आवश्च्छता यह दिखती है कि मानों में जो नहीं कल्पना, शियता और कर्मस कंत्रता रुपी वरदान हैं, उसको निश्चित दिशा और लख्षे की इस पष्टता की आवश्च्छता आजमानों परवड़ा में हमको तो पर इन कर्मों की क्या लक्ष और क्या दिशा हो, इसका फ्वल क्या हो, इसके बारे में एक स्पष्टता अस्तित्व बुलक मानों के इंगे चिंतन का भागदो मानों कर्म दर्शन की रुप में दिया है और इसकी प्रिश्टुपुनी की रुप में हम संदर्व में लेंगी मानव व्यवहार दर्शन तो यहां एक छोटा सा संदर्व आपके लिए अनुमान को होने के लिए एक छोटा सा संदर्व यहां पर प्रस्तुत करता हूं लौकिक व्यवहार और पारलों की व्यवहार की स्पष्टता हमें व्यवहार दर्शन में हुई है अब इस पष्टता का स्पष्ट रूप कर्मदर्शन से हमारे में होने की संभाव भाई और बहनों हर मानों कुछ सार्थक्ता की पहचान में कर्मदर्शन को व्यवस्थित मिलने से क्या संभावना मुझको दिखती है तो मानों सार्थक्ता को फैचान पाएगा कि इस चरिर यात्रा की क्या सार्थक्ता है और इस सार्थक्ता को में कैसे पूर्णता कर लिगा सकते हैं एक और ध्यान गया कि यह कर्म करते समय आनेकों प्रकार से गलतियां हैं जैसे मैं कि अपने सत्यापन के कहा कि गलतियां मुझमिस ये मुझसे दीज़ है तो इन गलतियों का उपाए कि कि रूप में मुझे गलतियों का परिमारगर इसमें दीखता है तब ज़्त हो रहा है कि गलतियों का साधारन रूप में पश्चा ताप होता है कि मुझसे गलती हुई तो गलती का पश्चा ताप तो एक बार बाबाजी चर्चाओं कि अपराग गोद करना यह कोई मानली शिक्षा नहीं हुए उससे क्या अपराग बोद से आदमी जागुती के लिए नहीं आसे हैं तो पश्चाता पी विकल्प नहीं है कि विकल्प नहीं है चोड़ा सशक्षब्द है मेरा घ्यांदया सुधार ही दंड है आप कहा कहा सुधार करना है तो यह सारा सुधार का उपाई योजना इस कर्मदर्शन कुस्तप में अनेकों बार मेरा ध्यांग गया आपका भी पढ़ते-पढ़ते इस पर ध्यान चला जाएगा तो कर्मदर्शन से यह ध्यान क्याता है कि हमारे कर्मों के लिए क्या लक्ष जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वेसे वेसे हमें और सपश्ठ होता जाएगा और कहां कहां हम सुधार कर सकते हैं पहला प्राइग्राफ है मनुष्य में काईक वाचिक यो मानसित कर्म तीनों कालों में प्रसिद हैं तो कर्मों के यहां पर सपश्ठता आ रही है तो सकता है अब ने तक हमारा ध्यान काईक कर्मों पर गया हुआ थोड़ा सा वाचिक कर्म पर गया हुआ और मानसिक कर्म होता है यह इसस पर्ष्ठत कि जो हमारी मानसिक क्रियाएं में वही कर्म के शेत्र में इस प्रकार से काईक वाचिक और मानसिक कर्मों की लोकालों में प्रसिद्ध है बुद्ध काल वविशकाल और वर्तमान का यह कृत्त कारिक वह अनुमोदी भेट से पूर्णता नौ प्रकार से गंड़े हैं जो प्रक्यक्षे तो काई वाचिक मानसिक कृत यानि करता हूं कि ऑनँमोदीयानी कराने के हुए समध देखाग अपने निल्ती है ऑर और जो सुख्ष्मक कर्मे हैं मुझको लगता है इस दर्शन के पढ़न से यह जो सुख्ष्मक कर्में इन कर्मों पर हमारा द्यान चला जायाए वह है जागरुष, सौ्ष्ष, दप्र टेकर शुख्षमता है यह हमारी चहत्य हैं हमारा ध्यान हैघें आगरता है उसमें हमारी प्रस्पषप्तिं is जीवन होने की सुचना मुझको होने पहले से जोुपन में जो मेरी क्रिया शिल्था वह अभी कर्म है और सुशुक्ति जहां मुझेपता की नहीं लगता एrale है उस समयवें जीवन में उक्रिया शिल्था थैथ तब क्या हुआ क्या कर सकते हैं हम लोग तब यह दिखता है कि जागरुद सुपन सुशुक्ति कृत्रकारित अनुमोदित और काईक वाचिक मानसिक इतने नौ प्रकार की कर्मों में लक्ष समा जाए ऐसी मेरी लक्ष के साथ तदाकार स्कितिती ना यह देख इसका एक छोटा सा तर्क बन सकता है ऐसे कर्मों का चैन में करूं जिससे कि यह नौ प्रकार से जो कर्म गण्ये हैं और यह मेरी तदाकार की स्कितिती बने अर्थात लक्ष है कि यह मैं जागरुद हो जाओं समाधान समुरुद्धी को प्रमानित कर पाऊं पर दिया है कि कारेक्षेत्र क्या है यहां मुझको एक इंगली शब्दा प्रम इत है कैसे में लोकेट करूं अपनी तो तीन प्रकार का कारेक्षेत्र में देख को पैचान से क्वेस्टा है और गोधिक है इस कार अभिष्ठ सुक है अभिष्ठ का मतलब है सर्वतों मुखी समाधान के लिए जो मेरा क्रिया कलाब है वह अभिष्ठ है अभिष्ठ सुख है इससे अधिक्या कम नहीं इसके बिना मनुष्य में श्रम का प्रकटर नहीं यानि श्रम का जो विश्राम है वो है इसके बिना प्रकटन नहीं है इसलिए कांग्शा सहित क्रिया ही कर्म संचेतना सहित गती ही संपूर्ण क्रिया है तब अब यह संपूर्ण क्रिया में कांग्शा का मतलब है कारण सहित आशा अपेक्षा क्या है इस पष्ट है आपेक्ष पर ठिया आंगी यानी जो संचेतना कि इसे पहरे संग्यान शील्था। इस पर्ष्ट होना यह संचेतना सभी की संपूर्द क्रिया पहले पहले ग्राम मेंहें कर्म यह क्या है इसकी सुक्षमता नहीं अगला है लेधना को हम पेचा सकते हैं कि पर स्विकार कोने का जो दबाव कि पिर शुर्म क्या है ऐसे वातावरन के दबाव से मिटतव होने के लिए इस्ट रकता में नहीं बनता हूं ऐसे तुने दिखता मैं वातावरण का भाग बनता हूं तो वातावरणी दबाव प्रदाई तर्थ और सापक्षिता है प्रदेक्षिता ही रास विकास का प्रभाव शारी प्रद्थ प्रत्य कर्मों में करता कारण उद्देश पल प्रभाव यह पांच अंग समाहित है करता स्पष्ट है करता मैं ही हूँ कारण मूल्सुत्र क्या है इस पर ध्यान गाना उद्देश उद्देश परमलक्षि के प्राप्ति यहीं उद्देश है फल और प्रभाव इस पर थोड़ा सा हम लोग बात कर सकते हैं पल को कहते हैं क्रिया प्रक्रिया प्रणाली से जो अंतिम परिणाम है उसको भी पल के रुपे पेचाए तब हमें जागरूत होना है तो जागरूत होने के लिए क्रिया प्रक्रिया और प्रणाली का मुझको पश्ट होना और उसका अंतिम पल परिणाम क्या है इसकी जानकार होने को हम कहते हैं पल की समझ हमको हो गए अब इसका प्रभाव क्या है तो इसका प्रभाव है क्रिया की प्रतिक्रिया तो जो अभी हमारे में पल है उस पल का जो प्रतिक्रिया है वही हमारा प्रभाव है हम सुखी है तो सुख का प्रभाव है और हम परिशान है तो परिशान होगा उसका क्या होगा वह सबक्रेशाइन को कि कर्म मुझेकों इस पष्ट होने के लिए पांच अंगों को व्यवस्ति पहचाने के लिए कि में पाँच परिभाशाएं यहां पर चुनी है आवश्छ को करते हैं प्रयोग करते हैं लिए आ वश्छक्टा निए को उन्षित हो के सबह decision हो और हमें कि सुप्रिज मी होता है परीशे सिविर सुनते हैं तुमीं हम आवश्छ को करते हैं और आवश्यक्ता से आधिक होने के बहाव को हम समुरुदी कहते हैं और ताम दिर्छी यवी बात आती है जब तक मेरी आवश्यक्ता पर क्या हमारा ध्यान जाता है और आवश्षक किया है मानवियता और आति-मानवियता की और प्रगति तो गेभारदर्शन हम लोग पढ़ें है कि उसमें मानवियता और आति-मानवियता इसकी दृष्टी की विशे यानि मानुवियता और आतिमानुवियता का प्रमांद कि यह विश्पश्ट हुआ और यह प्रगति की प्रेधना मुझमें है वही उसको हम आवश्यक्ता के उत्व में लें अब आवश्यक्ता क्या है ता का जब भी कभी संदर्वा आएगा नेरंतर्ता के रूप में यह अवश्यक्ता सदएव वर्तमान है तो इन आवश्यक्ताओं को मैं कैसे पहचाना हूं यहां जाता है कि मैं भी मानव ही काई हूं तो मेरा अस्तितों बनाए रखना यह आवश्यक्ता है और हर इकाई अपने त्वस सही व्यवस्ता और समग्र व्यवस्ता में भागीदारी करना यह आवश्यक्ता तो व्यवस्ता और समग्र व्यवस्ता में भागीदारी है यह थोड़े सरल पढ़ता है अपने अनुमान या कल्पना करने को तो व्यवस्ता और व्यवस्ता जब समग्र व्यवस्ता हमारे में तेरे तेरे अनुमानित हो रही होगी उस रूप में अब हम करता कारण उंदेश प्ल एवं प्रभाव को हम आगलीग कर सकते हैं तो हары काई अपने कुछ सिद व्यवस्था στο समगरी व्यन्वेवस्ता हुआ की इसा संतुरसन साहज आवश्यक्ता इस आवश्यक्ता को हम पहचान सकते हैं अब इसमें करता कारण उद्देश पल एवं प्रभाव यह हम पहचान सकते हैं और अपने कर्मों को सुनिशित कर सकते हैं जीवन जागरूति रूपी लग्ष्यक्य प्रति संभावना सहित आश्वस्त हुना कि क्या संभावना दिखती है कि इस मेरे में आवश्यक्ता के रूप में पहचान सकते हैं तो ऐसी जीवन जागरुती रुपी लक्षु के प्रक्री सम्भाव ना सहित अश्वस्त होना और उसके लिए तीवर इच्छा सहित निष्ठा का होना आधे इसका पुल्ले खाया है मानों में तीन प्रतार की इच्छा ही देखी गई एक है तीवर इच्छा जिसके दिना जीआ नहीं जागरुत दूसरा है कारण इच्छा और तीसरा है सूप्ष्म इच्छा तभी की उच्छाओं का हम अगले तुष्ट में ध्यान देगी तब ऐसी तीवर इच्छा से मिष्ठा का होना और सामान्य वो महत्वा कांशी वस्तु एक ह्डैकों का उपियों किता सदूपियों कि आधार पर आवश्रक्ता से अधिकूट पादे 가서 जरी कि अपका गाया होगा हो कि दोबर मध्यों और पढ़ता हूं अवसंश्रक्टा वालीไ impressed का मतलब है विचारि यह आवश्रकता वादी में केसा सक्षाब एग्ध है मनोपरमपरा में रिकसी चेत्नावादी को कारी होना पाया जाए सकी से फद्रमादी यानि मादोड चेत्ना का विचार हो затем तशेत्च REPषए कारी क्या है तो ऐसी मानों चेतना अंतरित होने के लिए हम जो कारे करते हैं उस रुपने हम कारी के लिए कब यहां पर आगे आएगा कासा अपुती मेधा रुपी योग जन्य बुद्धी ना उसको कहते हैं वह यह दिव्य करनी है तो जो करते क्या है दिव्य मानों मानव देर मानों उनका जो वादी और कारी यह आवश्यक्ता वाली होते हैं तो हमको तो याद पढ़ता है संस्मरणों में बाबाजी के वो इसके सिवाए बात करते नहीं कि जब भी कभी मिलना होगा अच्छी बात बताओ कि यह आवश्यक्ता वादी एक चोटा सावधारन दिलता है और जिसकी आवश्यक्ता इस तरह से बनती है उसके लिए तनमंधुन सहित यह प्रमान संपन होने के लिए प्रमान पूप होने के लिए बाबाबा उन्यो इस प्रकार से अवश्यक्ता वाली अब अवश्यक्य नियम, प्राकृतिक नियम, बाकृतिक नियम प्रमानित करने के लिए तो बायाओर इन है इस प्रकार से नंची प्रक्टेखन हो भावा शेय तक जाने के लिए फोड़ी महिमत तो है ऐसे ही आवश्च्टा है अनावश्च्ट है ऐसे करके हम पूर शब्द को पास हो गया उसका अर्था पोच्चे अना और सौ बार गीनेंगे आवश्च्ट है अनावश्च्ट पर फिर धी कंद्यूजन दूर नहीं होता आ बूरा इच्षा ओ पर इटिका हो तो हमारी इक्रम ए रोज अध्यास नहीं कि क्या अवश्च्ट है और तो अवश्च्ट है तुस्वावभी इंगलीश में कहते हमारी प्रियूरिटी थर्म और आवश्च्ट है तो एसे ऑं कि बाबा जी का संसा नाना जैसे से अगुरू क जो खिटो बूंचे प्रतुत सत्रुएं सब तो गुरू की रूप में कैसे प्रतुत हते हैं बहुतीन दीन राक्त चौपिस गंडे जब्टी कभी पूचें कोई जिग्यासा बस उठते ही जाओ और जो जिग्या सा किया वोगस को बाबाजी ने उतर दिया हम सब के तो भी अश्य पर देगा है। तो प्यूर्प इस को पाते हैं कि आधा अचार जी के रूम में में कि एक बाट चल रहे थी बहुत पीता जी के रूम में मतलब डांटे हैं भार ही टांट तो एक बार ऐसे बैठे थे साथ आट बश्मिता ऐसे पूल कि अध्यन किसको करवाई है वाग है मेरे में तो पिर रोम के खड़े गाए है जिस जिस तरीके से उनने उसको कहा ना अध्यन किसको करवाई है अपना प्रेयोजन क्या है इसकी कंभीरता क्या है तो तो ऐसा एक पिता स्वरूप जो कि लक्षब भटता है कर्म विचलीत होते हैं विचार विचलीत होते हैं जट से एक पिता के अधिकार को एक्सरसाइज करते हुए वादसल्य भाव से अध्यन को लेकर इस तरह से हुआ अभी मेरे स्वरण में तो अध्यन गंभीर प्रक्टिए है इतनी भी गंभीर नहीं है कि इस तरह से बना करते हम चले एक सुखर उच्षवित और उच्षा होने के पर उसमें जो गंभिरता की बारीकिया ने उन बारीकियों के साथ यदि हम चलते हैं मुझा है एक छोटा समभव है कि हमें करते हो सकती हैं हमारे बारा साधार हो सकते हैं और साधार खृतborne के लिए वापस आते हैं के लिए संपर के मैं आवश्यक्ता ही हुच्छा है जिसके गूल में समाज, सामाजिक्ता उसका पालन, परीपालन का अर्था है प्राक्रिक संतुलंग के लिए उपयोगिता और पूरता ये पारिपलांग का परिभाशा है आचरण आपको स्पष्ट है अनुसरण ये वह अनुशीलन अनुशीलन का अर्फ है बोध संपंदता क्रम में स्वयं स्पूर्थ संतुलंग अब पिछले दिनों श्रीदा महिया के सत्र हुले हैं और उन सत्रों में जो रहसे मुट्या ध्याय में मनवरती चित्तबुद्धी जो जीवन का स्वरूप है और मध्यांश क्रिया आत्मा इस जीवन में पांच शक्ति और पांच बल इनने जो संगतिकरण हैं इनने जो संतुलन हैं इनने जो मुबल है और शक्तियां है एसी स्थिति गतिज़ पर काफी ध्यान गया और उन्हें काफी स्पष्टता से इन मुद्धों को रखा है तब इस रूप में बोध क्या है आग हमारे में पश्ट हुआ होगा तो ऐसे बोध कि संपन्यता की क्रम ली कि स्वयंस्कूर्थ संतुल यह अनुशिलन प्रक्रिया यानि चोटा सा उदारन में चलो ना अभ्यन के लिए प्लीज है ना ऐसे नहीं होता स्वयंस्कूर्थ है अध्यां जागरुत होना यह स्वयंस् स्वयंस्कूर्थ हमारे में होना उसके लिए अनुशिलन होना हो तो इस अनुशिलन प्रक्रिया का एक प्लन और प्रभाव के रुपने स्वयंस्कूर्थ का देखी जा सकती है यानि तक्कामार प्रक्रिया तो नहीं है हांकना का रिक्दम भी नहीं है हांकना भी प्रक्रिय तो जैसे हमको अब इसका सुत्र के आए वह आवश्रक्ता जैसे आवश्रक्ता सुपष्ट है यह स्वैंस पूर्ण होने लगने की सम्भाव अब यह कैसे हो उपाई दिया है आवश्रक्ताओं का कैसे होगा पिछली अपनी प्रस्तुती में दर्शन दृष्य और दृष्टी इस पर कुछ बात होई थी तब देखिए उनसंदर वह नियाद करते हैं दर्शन पूर्वक आवश्रक्ताओं का निर्धारण एवं अनुसरन करने की स्विक्रूती के लिए की गई संपुल्ण क्रियाएं इच्छा के रुपने होती है जो चैतनिका में पाये जाने वाला सं हां समच्छ है को हमानों ऑर पशमियां अंपर राई तो मानों को दर्शन की है आश्य 1940 अबसित्था तो जिस तरहिसे मैं यास्तित्व समझ भबाली है फिर व्रकासे मेर bets श्र mêmes टांव कंदविल और अनुसरन जहें अनुसरन ज Pourquoi तरह े में में आभाये तो ऐसे नियमों का हम अनुस्चरन करते हैं एकिनि तब फिर ये जो हमारी संचेतनाने संज्यान ये प्राहे उसका प्रकटन इच्छा के मातले से हो सकता है प्रत्यक इच्छा वो आवशक्ता की कूर्पी से मनुष्य सुखी होने की काम ना करता है प्रत्यक कर्म में जो सुखती आशा है यही आनुबहों मुलक विद्धी से शान्भी संतोष आनंद सहज रुप में ग्यातव हैं इच्छा कर्म वो फल का संतुलन ही अभिष्ट सिती है जिसकी संभाव ना है बौधिक सामोहिक एवं प्राक्रतिक उत्थान के लिए निश्चित दिशा के रुप में नियम तथा प्रक्रिया है यही मानों का अभिष्ट है इसी लिए समस्त कर्म मनुष्ण ने चीराशित सुख का पोशक वो शोशक सित हुआ है यह इन भागों में क्यातव हैं सुकर्म दुषकर्म एवं मिश्रित कर्म योग एवं जागरुती के लक्षदेट से सुकर्म अब्राद एवं प्रतिकारात्मक रूप में दुषकर्म तथा भोग एवं प्रतिकार के रूप में मिश्रित कर्म दुष्टवे हैं अशेश कर्म पर सापेक्ष हैं इसको थोड़ा समय बाद करना चाहूँगा इसके पूर्वत सुख शान्ति संतोष आनंग अनुहों मुलक निती से यह जो सुख की आशा है यह सारा अभी हमारे विवहार गर् इस ब्रेशें इन शट्वों की आपको हो गए होंगे निश्चित दिशा के रूप में नियम तद्धा प्रक्रिया इसका गया तो अच्छे से पिछले सत्रों में ध्यान गया होगा नहीं गया होगा तो कुछ प्रशने आप ताई कर सकते हैं उन प्रशनों को में उप्तर द जातना चाहता हूं स्वयम में जिसकी कमी हो और दूसरे में जिसकी सम्रुद्धी हो ऐसे परस्पर सानिते को योग कहते हैं तो कर्मदर्शन को सुनने के लिए तरसल में तो स्थिती यह है कि यह हमारे में स्थिर हो कि मैं योग की स्थिती में यानि स्वयम में अत्रुप्ति कहां यह पता लग गया तुरुप्ति जागरुद मानों का उपलब्धी है और ऐसे जागरुद मानों का सानित यह ही योग है यानि मुझको यह तुरुप्ति स्विकार हुई है अब ऐसे अत्रुप्ति से निकल कर तुरुप्ति की ओर जाना इसको योग कहा है और ऐसा योग का भेद में कर पाता हूं उससे जो कर्मा आएंगे ऐसी सब्सक्राइब तो पठराग हूंआ और उससे अपरागी करना अपराग के रुपने पृतिकार 이 दुषक्रमी है सोधी है मिष्ग और प्रतिकार के रुपने हैं अब आपनंय अपके स्टीकराब मुझंच्ञाळ सक्किन आवश्यक्ता चाहएं आवश्यक्ता और आवश आवश्यक्ति करते रहते हैं इस रूप में मिश्रिप करते हैं पूरा अशेश का मतलब पूरा कर्म फल सापेक्ष है इस लिए संपुर्ण कर्मों का फल चार रूप में ग्यातव है अब कर्मों के फल बताएं अब यहां पर पर्वतरा की परिभाश रहे हैं अब इनकी जो ब अब हमारा सुक्षमता पर द्यान चला जाए जो जिसकी तीवर इच्छा है उसके बिना जीना नहीं होता तो अब जैसा हमने आवश्षक्ता का परिभाशा देखा कि जागुरती ये मेरी तीवर इच्छा उसके बिना मेरा जीना नहीं होना ऐसा तीवर इच्छा होना यह हमसे हो बाए ऐसा देख सकते हैं कारण इच्छा है योग संयोग घटना वर्च जो प्रेरणा होती है सब कारण इ यह इच्छा का सीमा है कारण जाने तक है उसके बाद गटना का कारण हो गया शांत हो बहुत अच्छा संयोग हो गया अगरे सब मिल गया वह पुरा हो पर्सुएशन नहीं है जड़ तक जाने के लिए इसको कहा कारण इच्छा ए तो वह क्रिया के रूपने अलपसंभाव ह कि सूक्ष में इच्छाएं मानों में सकते कोई वस्तु है धर्म है न्याय है इस जिसको प्रभित करने के लिए को इस पश्व इचाएं नहीं है इसका मतलब है इच्छाओं को खंगालना हो रहा है सुक्षमतामें यह इच्छाएं हैं ऐसा जागुरी पानों को दिखा है कि यहां क्या ध्यान गया इस पूरी पैरग्राफ में इच्छाओं का विश्डेशन है इस इच्छाओं में हम अपनी इच्छाओं को पचा सकते हैं और यह जो फल है इस फलों के बारे में अब हमारी स्पश्टता हो तब ऐसा हो तब इसके लिए इच्छा है तो अब इच्छा पूरी करने के लिए साधन के और ध्यान गया तब आगे के मैं पैरेग्राफ इसको संपूर्ण साधन अंतरंग एवं पहिरंगा पहेज से तृष्टवे हैं अंतरंग साधन आशा विचार इच्छा संकल्प और अनुभो प्रमानों के रूप में तथा बहिरंग साधन तन और धन के रूप में पाये जाते हैं यही जड़ चैतन्य क्रिया का स्पष्ट रूप है जड़व चैतन्य की एक सुत्रता संतुलन सामन जैसे को पा लेना ही अभीष्ट सिद्धी है अभीष्ट सिद्धी के लिए प्रत्यक मनस्ष्ट प्रयासरत है जो प्रतिक्षन अब इसमें इच्छा है इच्छा को पूरी करने के लिए साधन तो दो प्रकार के साधन अब इसमें अंतरम के साधन एक सुत्र होने से सब्सक्राइब करता है कि मन नहीं लगना केवल तन और धन लगना इसको और क्या कहेंगी कि आगे साध्ययत के लिए साधक का समर्पन कि साधन का सब्सक्राइब अब यह तो हमारी इच्छा में साधक का समरपण एवं साधन का नियोजन है साधन का क्या है वहीं साधन की अर्थ है जो तन मन एवं धनके रुपे दुश्टर वे यहां कार्य से मिर्वित होने के साथ ही कर्म निर्मान के लिए साधन है अब यहां अपना ध्यान जाने की एक आशा करता हूं की विश्चेशन आपको नेक भो राए मैं तो आपको द्रेगन आप और मैं सा मान के चलरा ना है कि अ ऐसे हैं से कनेक्त हैं आपको दिखरा कि पर भारित नहीं हो रहा रहे का सब्येदीव कि जीना लेदी नी चलों आई ठीक है ना आंगे पढ़ी में आग् कि अब थोड़ा सभ्यान कि साघन ही अर्थ है जो तन मन एवं धन के रुपे दृष्टवे इतना तौक्निक लिखता है अमारे मनें बले स्पष्ट नहीं हो लेकिन मन है यह साथ कुछ तो हमारी स्विकृति है तन तो स्पष्ट है धन इस पष्ट है थोड़ा जादा इस पष यह कार्य से निर्वित होने के साथ कर्म निर्मान की साधन है और कर्म निर्मान क्या है और कर्म निर्मान क्या है तो अनुद्व मूलक मिली से यह स्पष्ट होता है कार्य निर्मान क्या चीज़ है तो यहां निरालमान जाता है यह कार्य निर्मान होने का मतलब है हमारी शक ज़ोड़ा निर्माट क्या है तो कर्म यहीं मान दिये शिक्षा और व्यवस्ता के लिए वात्तावरी निर्मान करना यही कर्म निर्माट क्यों कर्म क्या आवश्चता है क्यों कर्म में माने इसलिए विकल्प है इसलिए आवश्चत है कि आम्यों में जो जाग्वति की प्यास है वह प्यास तुट होना स्वंतुष्ट होना इसके लिए व्यवस्ता और शिक्षा होना इसके लिए कर्म होना यह प्रावधान कर्म में मानने लिखना है फ्लासाम सोच क्या संससिती हैं कि इस रूम में हमारी शर्विए कि पहचान होना अगला एक मातुपूर कि लिए प्रत्यक कर्म में अनुभुति एवां अनुमान क्रम उपलब रहे हैं या जागरुत मानों की सिðकैशिव कि जो प्रत्य कर्म है वह कर्म अनुभूती एवं अनुमान ग्रम उपलब्द है कर्मों का यह कर्म अनुभू परेंद चले क्या संब्द वा संब्द की स्थिपिय देखे जालूत पाने कि कब तक चले गड़े जब तक यहां अनुभू अन्यों में अंतरित नहीं हो तब तक कर्म चले में तो प्रत्य कर्म में अनुभूती है यानि प्रत्य मेरे कर्म की दिशा अनुभूती की ओर है अब मैं जागरूत जागरूत गामी स्थिति में जागरूती गामी स्थिति में समयतार होने की स्थिति में मैं अपने प्रत्य कर्मों को इस लुप मैं अनुमान बा रहा है और क्या मुझे मैं अनुमान बढ़ रही है या इस अनुघुथी से मैं अपने में कुछ अर्थ ले सकता हूं अब आगे सत्यान भुद्धी की पूर्णता वस्तु स्तिती वस्तुगर्शत्य एवन स्तिती सत्य का अनुधो प्रसित्य है इसलिए संपूर्ण अर्थ का पूर्ण अर्थ अनुधो ही है यानि प्रत्य कर्मों का जो फ्रन है वह फलन अनुधो की ओर होना यह इसमें पश्ट समज्टकर्म अर्थोपार्जन हिए जिसका प्रयोजन अन्द्वथत यैनि अर्थोपार्जन और कर्मist निर्मान के यही अर्थ है समँस्थ अर्थघ का उपार्जन उपयोग सusalूप यहां नित्रण भी इच्छा की पूर्ती के लिए है इच्छा की पूर्थी के मूल में अनुभव ही है यह केवल जागूती पूर्व व्यक्ति एवं समग्र मनुश में प्रत्यक्ष है जो अस्तित्व में है उसी का दर्शन एवं ज्यान है दर्शन एवं ज्यान ही अनुभव है यानि जो अनुभव की स्तिति बाबा यहां हमें स सभवास्तितुव और इकाई और व्यावद यही अंभु है ऐसा ध्यां के लाएक। इस तरह से अस्तितब की इकाई होने से यह जो अर्थो पारजन है उसकी प्रेरना है और इस अर्थो पारजन का लख्ष दर्शन और ग्यान मानों में शुकरुपी अभिष्ठ साम्य हैं अग यहाँ साम्यता की पहचान हैं अंतरग और वहीरंग साधन का अनगों के लिए प्रवुदता है पुनवई मुदायर प्रवुदता शर्त दया होगा अगर हम आप प्रभुद्धता को कैसे चांचे कि मेरा जो अंतरंग और वहीरंग साथुन अंगों के लिए प्रयुक्त है तो प्रभुद्धता है अन्यता क्या है एकी नहीं कि हम पैचान सकते हैं इन दोनों स्थितियों की संभावना ही वैविद्धता का आधा है अब यहां करना यह लगशे के लिए काशिक लगशे की सामयता और कारण सामयता नहीं होने से वेविद्धता मतभेव कौ पौर मैं सब देखी रहे हुए इस रूप में यह सामयता ओंको पहचान कर प्रभुद्धता की पहचान को रहुए अंतरंग साधन आशा विचारिच्छा संकल् का नियंत्रण है अंतरंग समुच्य ही चैतन्य है जड़ चैतन्य आत्मक्स प्रकृति ज्ञान में समाही थे इसलिए वह उसमें नियंत्री थे अईसे साम्य मियंत्रण के अनुभो परिंत विकास और जागूति तो आपको विकास और जागूति के अवधारना इसके पूर्वस पश्ट होई होगी ज्ञान पूर्ण जीवन में निर्भ्रमता का उदय एवं विपरीद में भ्रम का भास दिल्टवे है ज्ञान में अनुभो संकल पर इच्छा विचार एवं आशा है जिनका पूर्ण प्रकटन चैतन्य इकाई की जागूति शीलता एवं शमता पर आधारिप पाया जाता है तब ऐसी अब क्या दिया है संदर्व ऐसी निर्भ्रमता पूर्नक्षमता ही उचित एवं परिमार्जित कर्म करने में समर्थ होने के कारण अभिष्ट सिद्धी है यहां सिद्धी का मतलब है प्रमान सिद्ध होना यानि प्रमानित होने की ओर ये सिद्धी है मनुष्य के द्वारा प्रकट होने वाला ज्यान तीम प्रकार से ज्यातवे है बहुतिक बहुतिक एवं आध्यात्मिक अर्थात सहास्तिप्लों जिनका प्रत्यक्षरू कुशलता, निपुनता और पांडित्यों यह मानव धर्म नीति और मानव अर्थनीति और राज्य नीति यह अध्यागे होंगे अध्याग पंद्रा में इसको स्पष्ट किया है और परिभाशाओं को भी रफर कर सकते हैं तब क्या ध्यान गया इसका जो व्यावाहरिक स्वरूप है बहुतिक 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 एवं अध्यात्मिक ज्यान प्रकटन की सब्सक्राइब कुशलता निपुणता और पांडीत थे प्रधान्ता समस्त वहरंग साधनों से पदार्थ विज्ञान की साधना तथा अंतरंग साधनों से बौधिक और अध्यात्म विज्ञान की साधना है पदार्थ विज्ञान मनोविज्ञान सापएक्श ज्यान एंध अध्यात्म सथ्ता निरपएक्ष निश्चित ज्यान है सापएक्ष तामे आएवे रहास विकास एंध़ागृति अब यहाँ आएवे का संदल्ब करमा दर्शनिष लिया अब हम अर्थो पार्जन करते हैं एक सूत्र है जो कमाते हैं वो गमाते नहीं क्या कमाई करना है मन की कमाई क्या है ये कमाई के ओर यानि मेरा आय और वे तो एक सूत्र बाबाजी का याद आता है इन कर्मों से वे के लिए आय या आय के लिए वे तो दिखता है व्य के लिए आए आप यहां व्य क्या है जो कमाया हूं वो व्य करना है कर्मों के रुप में कि अन्यों में जागुर्थी का अंतरण होना यही तन मंधन का समखण है यही सार्थक्ता है और यह स्वयम के जागुर्थी के लिए और अन्यों के जागुर्थी के लिए हम इसका दयोक्ति होना यही हमारी सार्थक्ता है अब आगे जो हम लोगे सब शब्दों से विश्टेशन कर रहे हैं उसके लिए एक ज्याना करशन एक अच्छा सूत्र संपूर्ण शब्द शक्तियों का सद्वे ज्ञान कारत एवं अपवे अज्ञान कारत है जो जिसका अपवे करता है वह उससे वंचित हो जाता है भाई और भेनों मेरा ध्यान इस पर गया है आम आगे उच्छा करेंगे यह जो भाशा है यह भाशा में सार्फटा करता अब कई लोगों को ऐसे बात करते से मैं से लगता है भी बहुत अचारिक बात है है कि नहीं और शुद्ध भाशा है यह हमको समझ में नहीं आदी तो चा सब्ब शक्तियों का सदवय घ्यान का उतरा अघory जो भासता है एकिनीस प्रक्रिया में शे m से अर्थ आस्वादन और चेंज किसे words का स्वादन है इस समय अभी वह रहा है अर्थों का स्वादन होता है शब्दों का चेंज होता है तो शिक्ष्या की विधा से जो ग्यान का अंतरण है वह जो अमुझता है भाशा से जिसके मूल में भाव है तो सानिद्य में ये जो शब्दा भी वेक्ती है शब्दों से जो हम संप्रिशित करते हैं और जो हमारे भावों से जो संप्रिशित करते हैं ये दोनों की एक सुत्रता के अर्थ में संपूर्ण शब्द शक् क्या बोला उसी क्या चला गिया और किया इसा प्रभाव होता है सामान में रूप में हम सबको पता है हमारा बोलने का प्रभाव होता है कि यह जा सकते आप सब आपने को कैसा बाग करें समस्त कर्मों के फलस रुपी अर्थ अनर्थ सुकाम दुशकर्म धर्म अधर्म तथा मोक्ष बंधन में अर्थ, सुकाम, धर्म एवं मोक्षगामी, जागृती जीवन कारेक्रम में सुख तथा इसके विपरित, अनर्थ, दुशकर्म, अधर्म एवं बंदन की प्रक्रियार एवं जीमन में समस्यारी दुख और पीड़ाई इसका स्वयम अपने मिश्टिशन कर सकते हैं धर्म का तात्पर्य सरोतो मुखी समाधान से है, अर्थ का तात्पर्य तन मन धन से है, परम अर्थ का तात्पर्य अनभो है, जागृत मानव में काम का तात्पर्य संग्यानियता पुर्वव सम्मेदनाय नियंत्रित और प्रमानिक हूने से है, मोक्ष का तात्पर्य द्रम मु शहीर परमानत तर्व है अब उन्हें एक बार इच्छा पर अब विश्क्रेशन आ रहा है देखी है अब इसके इन दूसरा दूसरा देखा कि हमारे में इच्छा में तीन भाग दिखें तीवरे इच्छा कारण इच्छा सुक्षम इच्छा आप यह जो पूरा कर्मधर्शन है, सुक्षमे इच्छा को पुषित करते हैं, यह सुक्षमे इच्छा है जो न्याए धर्म सट्ब के बारे में जिध्यासाय में उसी को कहते हैं अन्वेशन, आज आया भी है, अब देखिए, मौक्ष roku के लिए अर्थ, यानि मोक्ष प्रात्य के लिए अर्थ को प्रयोग करते हैं को, धर्म के लिए अर्थ, यानि धर्म के लिए अर्थ को प्रयोग करते हैं, काम के लिए अर्थ, यानि काम के लिए अर्थ को प्रयोग करते हैं, अर्थ के लिए अर्थ, अर्थ के लिए काम, अर्थ के लिए धर्म आर्थ की लिए मोख्श है सुक्ष मता से ध्याले कि कैसा यह पलटता है है कि नहीं हम आपनी ही इंखों में ब्लेश्ट इसका विश्रेशन डिया है इस प्रकार से उत्तम-उत्तं मध्यम-उत्तं मध्यम अधम-धम-ध्यम अधं diferença हो कितना सठीक है ना विशलेषन देंधगुये कि यह सब दिखता तो है और जब हमारे उससे नहीं पढ़ता तो हो सकता है हमसे कुछ चला जाये भाषा रूप में है कि सबना प्रिए भिशलेशन दिया गक्या अभी के लिए मोख्ष को प्रयोग करेंगे यह अधम अधमाधन कहा है और मोख्ष के लिए अर्थ का प्रयोग करेंगे यह उत्तम उत्तम हम अपने में पैचान कर सकते हैं है इच्छा भेत से uneasy है का अर्थ है इक्ष्छा पूरती के लिए प्रयाश स्का सामाने अर्थ है शोर करते हैं तीन प्रकार का अनवेशन देखा रहें तो देखिए इच्छा भेत से operation मूल्मे प्रवरती बह्त से वहां जाता हूं वहां आकर्षन की अपार्षन के भेत में मूलप्रुर॥ा मून प्रवरुति के भेज से अवश्रकता तो अनुदोव अनुदोव की निरंतरता या शनिक सूप्रू की भंणूरता ऐसा भी एक सामानी विश्वेशन अपनिस्न कर सकते हैं आगे मून प्रवरुति भी दिया हुआ है तब इस प्रकार से ये अनुवेशन हमारा होता ही रहता है तीन प्रकार की अनुवेशन प्रवरुतियां मनुष्य में देखी गई है सत्या अनुवेशन, एशना अनुवेशन और विश्या अनुवेशन तो विश्यान वेशन पर दूरतियां जीवों में भी दृष्टवे हैं, भी, सतिक वरणम, जीवों में भी दृष्टवे हैं, शेश दो मनुष्य में ही हैं, उन्हें बार मनुष्य और पशु के बीच में अंतर, मनुष्य में एश्णान वेशन हैं, और सत्कान वेशन, पश आगे विशय भोग की तीन आवस्थाएं हैं यह एक अपनी इसको कर सकते हैं विशय भोग की तीन आवस्थाएं होतीन हैं निमित्त साधन के प्रतीन नगणनेता विशय प्रमाद विशय प्रमत्त विशय यह क्रम से विशयों से अलिप्त ग्रस्त एवं दग्ध पाई जाते ह का मतलब है रदधर Zum 177 में उन्मात का मतलब है कारी वहार और वस्तुम है नहींbuild उपाया देटा का ज्यान ना हो भौ elas च्छय में ग्यांग होगा हलत्स से अफ्रमाद है कि ने इसको विशेव पूब बर कहा है और यह मीठ बसा enjoying यानि अलिप्त तो अलिप्त रहना मतलब विशे से मुक्त नहीं है साधनों के प्रतिन नगण्यका इसको तोड़ा दियान देनी कि मैं अलिप्त हूं अना सकता हूं और यह अलिप्त हूं यह स्थिती है तब आगे दिया, विश्यों से अना सकती ही वीराग है, जो विकारों से मुट्ती है, एशनाओं से अना सकती ही परव गराग्य है, जो सद वैता की स्विकृती एवं निर्वाघड है. इसी दिये, अब आगे क्या रहा है? अब आगे एक प्रगति का विश्लेशन है ये हम जब अध्यन शील है जागुती शील है और हम आगे बढ़ रहे हैं गति कर रहे हैं तो हम कैसे पहचान सकते हैं उसके कुछ लक्षन इसमें दिख रहे हैं विशयान वेशन प्रवुर्द्की स्वार्थ की सीमा में, एशनान वेशन परार्थ सीमा में और सत्यान वेशन परमार्थ सीमा में क्रियाशिल है इसलिए स्वार्थपूर्ण व्यवहार अधम और असामाजिक, परार्थपूर्ण व्यवहार मध्यमोत्तम और सामाजिक, परमार्थपूर्ण व्यवहार उत्तम और सामाजिक एवं स्वतंत्रपाइड़े, परमार्थपूर्ण व्यवहार ही सर्वशुभ मान सिखता ले, इसके विशलेशन, अब हम अपने आप में उसको विशलेशन कर सकते हैं Chief और हमारी गतियों को सवनिश्चित करके हम अपने में अपने उन्नति को इन वियोहर्ण से पहचांद सकते हैं मनुष्य में बुद्धी मुलक योगों से सुकर्म दुषकर्म जन्य गतिवी नियां प्रसिते हैं अब इस शब्द थोड़े से कटी लग सकते हैं देखिए कासा आकुति मेधा योग जन्य बुद्धी प्राक्त योग जन्य बुद्धी मैं जोग को विख्डी शित लिया था कासा मतलब है करियास अकुति आकुति का मतलब है पिछ्यो शक्ति मेत हैं यान सकत्य तो एसी तीनों शक्तियों का योग जन्य बुद्धी प्राक्त योग अब ये योग ऐसा है जो परषपडाओं में हुआ यह जो बुद्धी हमारी है आगे मती सुमती अनुमती सुकर्मजन्य बुद्धी अमती कुमती दूर्मती दुशकर्मजन्य प्रवृत्धी के प्रक्टेक्षर रूप में हैं अब इस रूप में हम अपनी स्थितियों को सुकर्मजन्य बुद्धी दुशकर्मजन्य बुद् कवी को हमने शास्त्राभ्यास में पहचाना था कवी क्या है जो शास्त्रा है उन शास्त्रों को सहल सुगम भाशाकरण में कर लेते हैं तो एक कवी होने की उखलब थी योग जन्य कासा का प्रत्यक्षरूप कोवीद का मतलब है जानका कलाविद का मतलब है कलाओं के माध्यन से जागरू की रुपी संदेश को प्रकट करने वाले आकूती डिव्य कर्मी जैसे आभी हमने आवश्रक्ता वादी के रुपने देखा कि वादी और कारी तो इस मेधा परिपूर्ण ज्यान समय मोख्ष का प्रत्यक्षरूप में यही दया कुरूपा करना के प्रत्यक्षरूप और सपश्ट है तो कर्मों में यह विश्लेशन कासा का प्रत्यक्षरूप कोवीद कलावीद इस प्रकार से हम जो कर्म विश्लेशित हैं मानों के उस पर कर्म, कार्य वास के रूप ini जिए और कार शुकार्म में आवश्यक किये कर्म क्यां प्र HIVी करिदू के और सुमति सुक्र्म. सब्वेज भुद्धी सप्रवृति, सुबोद , सद्विग्यान , सामाजिगता और सत्संकर्म शुप की परिभाशा के परिभाशा और एक सकते हैं सबки अर्व कि परिभाशां परिभाश्णा का मतलब है जो सक्य मतलब अब धिक्रुप सब्सक्रण है् सामाजिक तार स्वेम स्वेल'sキॉश्ट है तो सक्त संकल्पयादनिया जागुरती का संस्त यह सुखर्व को सब्स्कार डूष कर्म जर्ण्यyas करना हुज coz paid p इसलिए विश्यान वेश्य बुद्धी दुष्कर्म में वेश्यान वेश्य बुद्धी सत्कर्म में सत्यान वेश्य बुद्धी योग एवं जागरुती में प्रसक्त प्रयास और अप्यास दपाई जागरुती में प्रसक्त प्रयास और अप्यास दपाई जागरुती अब प्रकृति एवं मनुष्यकृत वहें इसका कर्मके संदर रही है, इसका कर्मदर्शन के संदर में हम रहेzkर स्प्लीक स्पष्थ हो सकता है इस ये भी आपको स्पष्थ है BY the मानवका मात्र संसकार अन्यूवेशांट्र की सिमां में स्पष्थ प्राकृतिक वातावरण की गणना प्रत्य भूमी पर पाये जाने वाले शीत पूशने वर्षामान ही है प्रत्य भूमी पर प्राकृतिक वातावरण वर्तमान है वह उस भूमी में पाये जाने वाले खनीज वह वहनस्पत्य की राशी पर आधारी थै यह उस भूमी के विकास पर आधारी थे, यह भी सामान में इससे विच्टेशन है, हमारा ध्यान जा रहा है, ध्यान देने का मुद्धा यहां पर है कि प्राकृतिक वातावरण वर्तमान है, वह उस भूमी में पाये जाने वाली खनीच एवा मनस्पति की राशी पर आधारी और हम अपनी कुशलता और निकुणता को हम प्रयोग कर सकते हैं, यह पांटिक के हमारे पास होना है, किसी भी भूमी पर जीवों और ज्यान आवस्था के मनुष्य की अवस्थिती गटना के पूर्व ही वनस्पतियों का समरुद्ध होना अनिवारिय है, यह भी दिखता है इसके पूर्व जलका होना अवश्चक है, प्रत्य भूमी पर किसी अधिक्तम न्यूनतम शीत उश्ण और वर्शामान की सिमा में ही जीव एवं मनुष्य में अपने जीवनी करम और जीवन के कारे करम को संपन्न करने में समर्थ होए हैं, तो हमारे पास 5-7 में बचा है, य आज हम इस अध्याय को यहां पर हम पूरा करते हैं, और कल पिर आठ नो पुर्ष्टों को हम करेंगे, अज बेखिए, प्राकृतिक वातावरन का संतुलंगी मनुष्य सहज जागृती के लिए सहयोगी यह ज्यान देने का पुतर, प्राकृतिक वातावरन का संतुलित हैं, ऐसे में जागृती के लिए कैसे सहज़ता होगी, इसलिए संतुलं के लिए आधार आवश्यक है, अशेश प्रकृति का संतुलं आधार सकता ही है, जो पूर्ण है, प्रत्यक क्रिया के संतुलं का आधार नियम है, जो पूर्ण है, प्रत्यक व्यवहार के संतुलं का आधार जो पूर्ण है प्रत्येक विचार के संतुलन का आधार समाधां है जो पूर्ण है प्रत्येक व्यक्ति में अनुहों का आधार सहस्तित्वरुपी परंसत्य है जो समगर है तो एक परिभाशा का स्लाइड मैंने आपके लिए रेफलेंस में दिया था अब यह जो परिभाशा है कि पूर्ण और समगरता इस परिभाशा को पूर्ण की से कहते हैं प्रत्य क्रियाके संतुलन का आधार मियम है जो पूर्ण की परिभाशा है जो स्वयम मात्रा न हो और जिसमें समद्र मात्रा समाई हो वो पूर्ण है तो प्रतेक व्यवहार के संतुलन जो प्रमाण रूप में दिखता है जिसका आधार न्याय है जो पूर्ण है प्रत्येक विचार के संतुलन जो प्रमाण है उसका आधार समाधान है जो पुर्ण और प्रत्येक व्यक्ति में अनगों का आधार सहस्तित्वर की परंसत्य है जो समगर क्या है चारव आधार सहस्तित्वर सत्ता में संतुलन जड़ चैतने प्रकृति चार आधार चार पर इस प्रकार से पूर्ण की आधारना और समगर की आधारना ये सपश्ट होगर है ये हम पूर्णता और समगरता ये अंतर संबन को समझ लिए बैर ने कर्मोंक को जो बिशा है जो आन्रोह की ऊए इस तरह से कॉन्क्यूजन इन इसा ल którą कि Code करते हुए उच्छा चाहिए सञाते हुए इकुष्छेसे मैं मानवी जीएाद में जो कि दिशह अन्वेशन है यह विष्लेशन होते होते प्रकृतिक सब्सक्राइकों करूधुत थो प्राक्रतिक और स्वामाजिक इस प्रकार से इसलेशन होकर और पूर्णवार समग्र के अन्गुतियां के साथ कर्मदर्शन हमारे में अंतरित होना कि आज की शुग कामना को व्यक्त करते हुए मैं आशा करता हूँ जो चोटा सा पठन सपष्टी करने और कुछ परिभाशाओं के साथ हम दोने प्रारंद किया हमारे पास पांच मिनिट और शेश हैं तरहीं आप सुन्सुन के ठके ना हूं तो मैं कुछ परिभाशा हैं तो आपको पढ़के सुनाना चाहता हूं और यह प कर्म की परिभाशा पढ़ता हूं कर्म की परिभाशा है जागरुती सहज प्रमानी करन क्रिया कला सोच सकते हैं जागरुती स्पष्ट है प्रमानी करन स्पष्ट है क्रिया कला संग्यान और संवेदन शी इच्छाओं की पूर्ती है तू प्रयास पूर्मक की आ गया कॉंप सेवा, व्यवहा, काईख, वाचिख, मानसिख, कृत, कारिख वो अनमोदित प्रकारों से की गई संपूर्ण क्रिया ये करने हैं अब हर एक में हम अपनी डाइरेक्शन देख सकते हैं शुरम का डाइरेक्शन, सेवा का डाइरेक्शन, विभार का डाइरेक्शन और ये काईक वाचिक मानसी कृत कारीद अनुमोदित प्रकारों से पी गई संपूर्ण क्रिया ये कर्म नहीं कर्म मानों के संदर प्रत्यक मनुश में पाई जाने वाली काईक वाचिक मानसी कृत कारीद अनुमोदित प्रबोदों से किया गया कर्या कर्या कलाग जैसे और विश्टेशन दिया जैसे कैसे मानों कर्म करता है किया गया कराया गया कराने के लिए मत दिया गया नहीं चुपन आख बाबाजी है तो पुछ थे प सबंसक्राइब देखिना झाला करिवार नहीं होता sweet kevip व्राइब कराया गया कराने के लिए कि बुलवाया गया बोलने के लिए मत दिया कि दुए कि सोचा गया सोच वाया गया सोचने के लिए सम्मति सम्मति दी गई इस प्रतेक मनुषे में सर्वेक्षी तो बायो और भैंदु हम घ्यान गया है पहतने की जगह नहीं है को इसमें करते हैं आप इसका कामों को पेचान सकते हैं व इसका कटिया सकतें अनुमान is को हम लोग कर पड़ेंगे अनुमान में अनुकरम से अपेक्षा क्रिया जो घृति चित्र समरण और दृति के संयुगता में होता है अब जृति पृति की प्रिया बेद है ज्यावारत कैसे में आपको किया रहे निश्चिन क्रिया कलाब के पक्षमे किया गया पिशा अनुमान अनुभव मुलक मिजी से अनुभव से अधिक उदई ही अनुमान है यानि जागरुट मानव के जो कर्म से अंतरित होता है तो वो अनुभुदी और हमारे वे अनुमान बनने लगते हैं इस प्रकार से अनुभो से अधिकुदई ही अनुमान, अनुक्रम पुर्वक प्रमानित करने का प्रयासोदई ही अनुमान है, अभी ही आवश्यक्ता की तर्चा हुई, आवश्यक्ति है क्रियाकलापों के अर्थों में अपेक्षा, ब्रह्मोष्ट किया गया अनिस्चित तो कल हम शास्त्र शास्त्रा भ्यास और मध्यस्त दर्शत यह कुछ परिभाशाएं सुनेंगे और उसके साथ साथ आज का यह अब सब अच्छा लगा होगा राकिश्विया को नमस्ते यहां उपस्ति सभी बंदुवन को नमस्ते यह सहयोग के लिए दन्यवार देन विधी में जैसे श्रवन मनन निदिध्यासंत या देन प्रक्रिया है और उसमें हमारा जो प्रारंब है वो श्रवन इच्छा शक्ति का प्रकटन अब ऐसी इच्छा के लिए हम जो कल नो पृष्ठ पढ़े जिसमें तीवरी इच्छा लक्ष को समझने के लिए तीवरी इच्छा ऐसी इच्छा शक्ति से हम श्रवन को प्रारंब करते हैं नियाय धर्म सत्य दुष्टी सहज आनुभव प्रमाणों को चित्रित करने का प्रयास प्रयोग एवन प्रक्रिया इसे और अधिक सुस्पष्ट होगा तो शास्त्रों में न्याय धर्म सत्य दुरुष्टी सहज अनुभव प्रमाणों को जीने की विधी से जिसे मानवियता देव मानवियता और दिव्य मानवियता ऐसे जीने की विधी से चित्रित किया है ऐसा हमारे में चित्रित होने का प्रयास जो चित्रन हुआ है उसका प्रयोग और उनकी प्रक्रियाओं में हमारा होना यह शास्त्रा भ्यास है तो प्रयास प्रयोग और प्रक्रिया इस द्रुष्टी से जो भ्याजी ने पूछा था जागरुत कर्म कैसे देखें तो जगते हुए जगन्यते हुए स्थिती में मेरा ध्यान निरदिष्ट लक्षक की ओर होना अध्यन विधी में सुनने की मेरी स्थिती होना और प्रयोग प्रयास प्रक्रिया इसमें हमारा ध्यान होना अब अगला दिया है साक्षात्कार अवधरना के लिए किया गया प्रयोग श्रवन प्रयास चित्रन अभ्यास विचारा अभ्यास तो इतनी क्रियाएं भाई और भेनो ये हमारे में होने को पुझ्य बाबा जी ने शास्त्रा भ्यास के रूप में परिभाशित किया है मैं अनुभो गामी विधी से कैसे हमारे होने का जीवन होने का पता लगता है कैसे हमारे में क्रियाओं का पता लगता है कैसे हम आस्वादन पूर्वक चयन तुलन पूर्वक विशलेशन और आगे इस प्रकार से साक्षातकार आवधारना होने के लिए किया गया प्रयोग, श्रवन, प्रयास, चित्रना भ्यास और विचारा भ्यास तो स्वाभविय कर्मदर्शन में मानविय कर्मों का हमें साक्षातकार होना, मानविय कर्मों की हमारे में आवधारना होना और मानविय कर्मों का प्रयोग, श्रवन, प्रयास, चित्रना भ्यास और विचारा भ्यास ये हमारे में होना ये कर्मदर्शन का उद्देश हमें स्पष्ट होता है इस रूप में हम आगे बढ़ते हैं तब शास्त्र और शास्त्रा भ्यास इस प्रेरिणा के साथ हम आगे बढ़ते हैं तो आज मैं थोड़ा सा प्रेयास करूँगा कि ये जो कर्मदर्शन में कंटेंट हमारे में कैसे बनेगा तो जैसा कल विशलेशन हुआ कि कर्म नौ प्रकार से काईक वाचिक मानसिक कृत कारित अनुमोदित जागरूत स्वप्न और शुशुप्ति तो पहले बहिया का प्रेशन का कुछ प्रेयास करता हूँ उत्तर देने का और आगे हम कुछ उदारंड सहिद इन कर्मों को मैं थोड़ा सा रखने का प्रेयास करता हूँ जिससे आगे आने वाले पृष्ठों में जो स्पष्टिकरंड अनुभूतिया है उसके कंटेंट के और हमारा द्यान चला जाए तो भीया जागरूत कर्म में साधारन रूप में मुझे ये स्पष्ट होता है कि जैसे हम जगते रहते हैं अब सामान्य रूप में हमारा जगना यानि नीन्द पूरी हो करके हम जगते हैं कि जगते ही हमार को आता है कि हम कनेक्ट हो रहें के अब किसे कनेक्ट हो रहे हैं इस ओर हमारा ध्यान नहीं तो स्पष्ट होता है कि कुछ तो विचार चक्र चलता है अब इस विचार चक्र की श्रुंखला जहां तक हमने रात में नींद हुआ था वहां से लेकर के साधारन रूप में आगे बढ़ता है तो इस तरह से एक विचार श्रूंखला में हम हैं अब ऐसी विचार श्रूंखला में हमें ध्यान देना है कि आज का मेरा कारेक्रम क्या है अर्थात जो लक्ष मैं पाना चाहता हूँ उस लक्ष के साथ मेरा दिन भर का सुबह से लेकर रात तक का कारेक्रम क्या है तो मेरा हर पल, हर क्षन कैसे बितेगा और कैसे मैं ये शास्त्रा अभ्यास में जो प्रयोग, प्रयास, जिसमें विचारा अभ्यास, चितरना अभ्यास ये शामिल होने के लिए मेरे समझ लिए मैंने मेरे समय का नियोजन क्या है उसको स्वामानने रूप में बाबा जी ने दिनचरिया कहा है तो हमारी दिनचरिया पर ध्यान होना इसे हम कह सकते हैं कि ये जागरूत कर्म का कंटेंट है तो उसमें एक भाग दिखता है स्वाध्याय, यानि स्वाध्याय का समय होना, परिवार में हम रहते हैं तो परिवार में संबंधियों के समाधान सम्रुद्धी के अर्थ में मेरी पूरक्ता और उपियोगिता के लिए हमारा पस्त्त समय होना, परिवार के साथ मेरी समाजिकता भी है, गली, महले, गाउं, जहां भी रह रहा हूं, वहाँ पर लक्ष की अर्थ में मेरी क्या उपियोगिता और पूरक्ता हो सकती है, उस रूप में मेरी समाजिकता की लिए तैयारी, और पूरह एक बार, जैसे जैसे दिन पीता है, वैसे वैसे सायंका लाती है, तो पूरह एक बार पूरे दिन भर के अमारा जो मुझे मिला, तो ध्यान यहीं जाता है जागृत कर्म में अभी अध्येनशिल होने के अर्थ में समझने के क्रम में होते हुए मेरी समझ में आज क्या वृद्धी हुई यही मेरा जागृत कर्म के रूप में मैं देख सकता हूँ तो जैसा जागृत कर्म में सगहनता है वैसे ही स्वप्न में हमें दिखता है तो सपने आते हैं सपने आने का जो बाबाजी नहीं कहा है उन सपनों की थरस थरा ध्यान देते हैं जो व्यवहार में नहीं आता वो सपन है यानि सच और जूट इसका पता भी हमें सपनों की स्थिति में भी जागृत रहने से मिलता है तो सामान्य रूप में जागृत रहते हुए जहां पर मेरा मन केंद्रित रहता है उसी से संबन्धित कुछ सपने आना एक ठीक स्थिति है और यदि विश्रूंखल है मेरे कारिक्रम सोचता कुछ हूँ बोलता कुछ हूँ करता कुछ हूँ होता कुछ और है और एक दिन डूपता है सामान्य भाषा कप्रेव कर रहा हूँ और मैं अपने को रियॉर्गनाईज करता हूँ पाता हूँ क्या मिला आज कुछ कमाई हुई की नहीं मन की कमाई हुई की नहीं तन की कमाई हुई की नहीं धन की कमाई हुई की नहीं तो ये जो कमाई का भावरूप समझने का मैं आपसे विन्य करूँगा कि इसका प्रयास कीजिए खर्च होता है दिन में लेकिन उसके जो निश्कर्ष निकलते हैं वही भावरूप में कमाई और यदि ऐसी कमाई नहीं है तो स्वभावी के शोभ पैदा होता है जितने में हम श्रम करते हैं उसके अनुपात में यदि हमें उसके परिणाम नहीं है तो ऐसे स्थिति में मानसिक शोभ उत्पन होता है और ऐसा मानसिक शोभ फिर निद्रा में जो सपने आते हैं तरह तरह के पता नहीं ये सब में तो मैं नहीं पढ़ना चाहता हूँ पर मुझे उसमें कुछ रहस्य समझ में नहीं आया, यहां एक स्वाभवी क्रिया है, क्या स्वाभवी क्रिया है, कि गहरी नीद में जाने से पहले, जीवन में जो कुछ चितरित होता है, ऐसे कुछ चितरन आते हैं और दिरे से समझ में आता है, कि हम गहरी नीदरा में चलेग तो जीवन शरीर पर अनुग्रह करता है यह स्थिति है देखे भईया सोच करके तब क्या स्थिति हुआ कि धिरे धिरे इंद्रियां शिथिल होना और आंशिक रूप में क्रियाशिल होना इसी को गहरी निद्रा कहते हैं जो मुझको लगता है शरीर साधन रूप में होने के कारण जितना हमने इंद्रियों से काम लिया है ऐसे इंद्रियों को एक विश्राम की स्थिति उपलब्द होने की एक प्राकृतिक शक्ति जीवन में होने से एक इच्छा होना कि एक अच्छी नींद हो जाए और यही गहरी नींद है इसका मतलब जीवन नहीं सोता शरीर की इंद्रियां शिथिल होती हैं और हम जान बुच करके उसको शिथिल करते हैं यही हमारा नींद पर कंट्रोल के रूप में समझ में आता है तब मैं अवेर हूँ नीद्रा के बारे में मैं अवेर हूँ सपनों के बारे में अवेर हूँ और मैं जागरुत स्थिती में भी अवेर हूँ इस तरह से मुझे पता है, मुझे जानकारी है कि मेरे साथ क्या हो रहा है और ये लक्ष क्या है, मुझे कहां जाना है, मेरा गंतव भी क्या है, मैं इस समय क्या क्रिया कर रहा हूँ शरीर के दबाओं में हूँ कि मन के संकेतों द्वारा शरीर को संचालन कर रहा हूँ, इस तरह से सम्वेद नाओं पर नियंतरन का स्वरूप इस रूप में जागरूत, स्वप्न और सुशुप्ति रूप में जो कर्म है, इस रूप में भीया समझ में आते हैं, मैं आशा करता मेरा उत्तर आप सुन रहे होंगे और आपको ये उत्तर कुछ हद तक संतुष्टी दायक लगा होगा धन्यवाद तो हम आगे बढ़ते हैं कि ये काईग वाचिक और मानसिक कर्मों की समझ हमें होना यह कर्मदर्शन का उद्देश्य समझ में आता है इसके कंटेंट दो भाग में दिखते हैं एक है अनुसंधान और दुसरा है अविश्कार अनुसंधान क्या है तो यह पता लगाया बाबाजी में कि तीन पूर्णताएं अस्तितों में देखने को मिली गठन पूर्णता क्रिया पूर्णता और आचरन पूर्णता अविश्कार क्या है इसमें तो अविश्कार यह समझ में आया कि कैसे आदमी जागरूत हो सकता है कैसे मानव कि दर्शन शमता विकसित हो सकती है उसके लिए कौन से शिक्षा है तो ऐसी शिक्षा का नाम दिया चेतना विकास मुल्य शिक्षा तो मैं थोड़ा सा ध्यान भी अपने लिए देना चाहता हूँ वागी सबका ध्यान हो जाए तो बढ़िया तो चेतना विकास मुल्य शिक्षा ये मुझे लगा अभी भावकों के लिए पहले है जब भी शिक्षा की बात आती है चित्रण में बच्चे आते हैं यहां मुझको ऐसा दिख रहा है कि हमारे चित्रण में हम अभी भावक हम माता पिता हम बड़े लोग ही आएं मैं तो ऐसा ही प्रयास कर रहा हूं भीया तो अविश्कार पथती प्रणाली और नीती जो की शिक जागरुती विधी है जागरुती पथ है ऐसा पथ तयार हो गया जिसको जागरुत मानों परंपरा कहा ऐसे जागरुत मानों परंपरा की क्या पधती है क्या प्रणाली है क्या नीती है जिसका की अनुकरण और अनूसरण किया जा सकता है इसी अर्थ में यह अनुसंधान अविश्कार के रूप में भी प्रस्तुत हुआ है और ऐसा अनुसंधान और अविश्कार का content ऐसा हम इंग्लिश में कह सकते हैं सामान में हिंदी जितना मुझे पता है ऐसा आशय है और इस आशय का पत है इसके कुछ अंतर संबंद है ऐसे अंतर संबंद मेरी दृष्टी में आए ऐसा यह दृष्टी है और चलने के लिए इस रस्ते पर चलने के लिए मेरा मन तयार हो उस रूप में यह content हमारी कल्पना में आए और हमारे में जो शुभकल्पना है उस शुभकल्पना को यह तृप्ती दायक होता है ऐसा अभी तक का observation है तो मेरी कल्पना शीलता और कर्म सोतंत्रता इस अधार पर अभ्यास कुछ हमारे बन जाएं और ऐसे अभ्यास से हम जागरुती को पापाएं यह content एक उधारन के लिए कि मैं आपको वाचिक कर्म जिसे हम सामान्य रूप में वाचा यानि भाषा यानि भाषा से जो संप्रेशना है उस संप्रेशना का एक छोटा सा content मैं आपको यहां पर प्रस्तुत करता हूं मैं पुनह संदर्व में ले रहा हूं मानुविय समिधान सूत्र व्याख्या उस सूत्र व्याख्या में वाद विचार प्रुष्ठ 79 पर है वाद विचार मैं इसको पूरा पढ़के सुनाता हूं आपको अपने आप यह स्पष्ठ होने लगेगा तो मेरा पुनह यही है निवेदन है कि हर मुद्दा हर परण पद्धती प्रणाली नीती सब कुछ इन तेरा चौदा वांगमयों में बारिकियों के साथ बाबाजी ने यहां पर विश्लेशित किया है जैसा जैसा हमारा पठन में मन लगेगा जैसे जैसे हमारी श्रवन की इच्छा होगी वैसे वैसे यह कंटेंट हमको जीने के अधार पर हमारे में तैयार होने लगेगा देखिए अब वाद विचार वाद संवाद आख्यान व्याख्यान भाशन चर्चाएं भाव अर्थात मूल्य सहज प्रयोजन तरक संगत विधी से समाधान मानसिक्ता का अध्यन अभिव्यक्ति है यह वाद विचार जो वाचा कर मैं कि अब इसमें कितने से देखिए चर्चा करते हैं सामाने रूप में वाचास से चर्चा होती है ऐसा ही कि चिंटन पूर्वक प्रयोजनों का स्पष्ट होना अब यहां चिंटन अस्तित्व मूलग जिसके मूल में Колे अस्तित्व है मानव केंद्डरी जिसके केंद्र में मानव है ऐसे चिंतन पूर्वक प्रयोजनों को स्पष्ट होना यानि प्रयोजन, 4 प्रयोजन, समाधान समृद्धी, अभे सहस्तित्व यो प्रयोजन भाष्ण भाषणों का भी हमको एक छोटा मोटा एडिया है, देखिए, क्या है भाषण? मॉलिक्ता, मुल्य, प्रयोजन सहज रूप में संप्रेशित होना भाषण व्याक्या, व्यवहार वव्यवस्था में प्रमानित होने के अर्थ में स्पश्ट होना व्यवस्था परिवार मुलक ग्राम स्वराज्य व्यवस्था व्यवहार मानों मानों को जोड़ने के लिए जो श्रम है वो व्यवहार आज हम व्यवहार के भी कुछ परिभाशाई लेंगे आदान प्रदान व्यवहार है तो ऐसा व्यवहार व्यवस्था में प्रमानित होने के अरव में स्पष्ट होना व्याख्या जो वाचिक कर्म है आख्यान अवश्चक्ता अनिवार्यता स्पष्ट होना कल जैसे अवश्चक्ता पर हमने बात कि आप धीरे धीरे हमारे में जिसको परंपरा में कीर्टन के रूप में भी कहा गया है। सव्वाद, पूर्णता अर्था गठन पूर्णता, क्रिया पूर्णता, आचरन पूर्णता के अर्थ में हैं, एवं तरक विधी से समाधान सुलब होता है। वाद वास्तविक्ता पूर्वक समाधान सहज निशकर्ष पूर्ण अध्येन सुलव रूप में प्रस्तुत करना वाद है। कल हमने सहस्तित्व वाग ये भी पढ़ा। विचार प्रयोजन के अर्थ में विवेचना, विशलेशन करना, स्पष्ट करना, स्पष्ट होना ये विचार है। जो की वादचा से अभिव्यक्त होता है। मानव लक्ष को प्रमानित करना ही जागरुत मानव परंपरा में विचार प्रयोजन है। विवेचना विधी वत प्रयोजन व लक्ष अवश्शक्ता सहज स्पष्टि करन ये विवेचन है भाषा विधी प्रयोजन भाषा सहज अर्थ में अस्तित्व में सहस्तित्व पद अवस्था बोध होना ये भाषा विधी प्रयोजन है जो कि हम वार्चा से करते हैं इस करता के लिए भी हमारी वाच्चा का कर्मस होना यह एक ध्यान हमारा कहता कि मैं अशा करता हूं कि से content हमारे तक पहुचने में और जब हम पठ़न करेंगे इस परकार से content हमारे में तयार होना और हम स्वयं के लिए भी तरक संगत्त्विदी से इसको सुगम उने के लिए अभ्यास होना और ऐसे ही परसपरता में अभ्यास होना तो आज हम दो तीन मुद्दों पर यहां पर बात करेंगे आगे के पृष्ठों में उसमें से एक मुद्दा है नियंत्रण इस पर आज ध्यां देंगे जैसे अपना सत्र पूरा होगा उसके कुछ समय पहले पिर नियंत्रण पर थोड़ी सी बात रखेंगे जो दूसरा प्रमुक मुद्दा है वो है संतुलन तो कर्मों के लिए नियंत्रण और संतुलन इस पर आज हमारा ध्यान के अंद्रीत होना तो जैसा कल हमने यहां तक पृ के अनुभो का आधार सहस्थित्व रूपी परम्सत्य है जो समगर एं तो आमने समगर की परिभाषा भी कल सुनी तो समगर की परिभाषा में अस्तितुब 4 आवस्था और 4 पदों में होना। Universe हमें पर्श्ट होना यही समगर है और अनुभो का आधार सहस्तित्व रूपी परमस्वक्त्य भी है अब आगे आगे मैं पढ़ता हूं कुछ सरल है और स्वयम स्पष्ट होगा मैंने कुछ उधारण भी निकाल के रखे हैं तो उन उधारणों से आगे है प्राकृतिक एवं मानव संतुलन एवं असंतुलन का प्रधान कारण मानव ही है ब्रह्मित अवस्था में मानव कर्म करते समय स्वतंत्र एवं फल भोगते समय परतंत्र है जागरूत मानव कर्म करते समय तथा फल भोगते समय स्वतंत्र है जागरूत अवस्था में समझकर करने वाली परंपरा रहेगी तथा ब्रह्मित अवस्था में करके समझने वाली परंपरा रहेगी प्राकृतिक वैभाव का विशेशकर मानव ही उप्योग करता है जो स्पष्ठ है तो भाई और भेनों यहाँ पर संतुलन को स्पष्ठ होने को छोटी छोटी शुरुवात करते हैं तो इसकी जो वस्तु है संतुलन की वो है संबंद मानव और प्रकृति में जो संबंद है प्रकृति के साथ जो हमारा पूरक्ता और उप्योगिता सजना है मानव मानव के साथ जो पूरक्ता उप्योगिता सजनी है यह संतुलन के रूप में दिखता है और आज किस तरह से असंतुलन है यह अलग से अभिश्लेशित करने की आवश्यक्ता है ऐसे स्थिती में जागरूत मानव कर्म करते समय तथा फल भोगते समय स्वतंत रहे ऐसा क्यों? क्योंकि जागरूत मानों को यह पांच मुद्दे पता है कि इसमें करता कौन है, कारण क्या है, उदेश क्या है, फल एवं प्रभाव क्या है यानि समझ कर करने में पहले ही आकलित हो गया पता लग गया जानकारी हो गई ज्यान होगा कि इन कर्मों का फल क्या है और फल पहले ही आस्वाद अनुरूप में स्विकार हो गया यह जागरुत मानों की स्थिती है फल स्वरूप जागरुत मानों फल के लिए चिंतित नहीं है फल का चिंतन है, यह फल अन्यों में कैसे सुगम हो सकता है, अन्यों में कैसे वितरित हो सकता है इस रूप में अस्तित्व मुलत मानव केंद्रिचिंतन जो मानव व्यवहार दर्शन, मानव कर्म दर्शन, मानव अभ्यास दर्शन, मानव अनुभव दर्शन इस रूप में जो अविश्कार आत्मक अनुभूतियां आई कि इस रस्ते पर चला जा सकता है इस रस्ते पर चलकर हर मानव समझदार हो सकता है और जागरुत मानव परंपरा हो सकती है इस संभावनाओं के साथ इस अनुसंधान रुपी जो कार्य हुआ उसका जो फल आया वह फल बाबा वितरीत करते रहे और ऐसा ही फल हम लोग सेवन करते हैं कहते हैं सदशास्त्र सेवन तो यह जो फल आया उस फल को हम सेवन कर रहे हैं उसको कहते हैं सदशास्त्र सेवन तो ऐसा सदशास्त्र सेवन करते करते हम लोगों को भी थोड़ा-थोड़ा ध्यान जा रहा है कि इस रस्ते पर चल सकते हैं लक्ष मिल सकता है मंजिल मिल सकती है इस रुप में जागरुत मानव कर्म करते समय तथा फल भोगते समय स्वतंत्र है अब इसमें आगे प्राकृतिक वैभो का विशेशकर मानव ही उप्योग करता है जो प्रत्यक्षे है अब आगे रुतु संतुलन जो हम लोगों को पता हो गया है अब ये रुदू संतुलन के कारक तत्व क्या है उसमें आवश्यकिये मात्रा में खनीज वनस्पति को सुरक्षित रखते हुए उपयोग करना साथ ही उसकी उत्पादन प्रक्रिया में विगने उत्पन्द नहीं करना और सहयक होना ही प्राक्रतिक नियम का तात्परिय है यह भुनता मानों का दाइत्व है तो भाई और भेनों इसके पूर्व दो प्रस्तुतियां मुझको याद है हुई है भारत भुशन त्यागी जी ने मामा जी जी से हम कहते हैं और हमारे बड़े भाई प्रेम भाईया ने कुशी पर बा हुए हम कैसे काम कर सकते हैं ऐसे प्राक्रतिक या आवरतंशिल नियमों के साथ उन्होंने प्रस्तुत किया यह पूर्ण तहां मानों का दाइत्व है अब यह ध्यान जा रहा है मैं दो तीन उधारन आपको दे देता हूं जैसे मिट्टी है कि एक इंच पूर्वरा मिट्ट कि आगे मिट्टी का पत्थर और पत्थर की मिट्टी जा सकता है वैसा मिट्टी वापस esses जीने से क्या संबंद है यहां परमानों के कर्म जुड़ते हैं अब मिट्टी की जो बंजर सिती हुई है हमारा स्वयम पर ध्यान जा सकता है वैसा मिट्टी वापस कि लोहा भी देखिए लोहा दर्थि में मिल्ता है पर उसको बनने की प्रख्रिया इस पर ध्यान देने से कैसे कितना लोहे का मुपयोग कर सकते हैं हमारे ंवे बनने लगता ह। तो संतुलन के साथ यह जो उत्पादन में नियंत्रण है जिसके मूल में विचार है ऐसे विचार के मूल में दर्शन कि इस तरह से कंटेंट हम तक आ रहा है अब थोड़ा सा वनस्पति की बात करते हैं हम देखे हमको घरों में सबको फरनीचर पसंद है विशेश करके सागोन का परनीचर पसंद है तो अब हमको जानकारी है कि एक सागोन का पौधा परिपको होने के लिए पच्चिस से तीस वर्ष का समय लगता है है कि नहीं तो यह उसकी उत्पादन प्रक्रिया है इस प्रकर से जितनी भी वनस्पतिय हैं जिसका हम प्रयोग करते हैं हर एक का एक क्रिया का अवधी है जिसको हम काल के रुप में गणना करते हैं अब यह हमारी शिक्षा की वस्तु बन सकती है तब जब उत्पादन प्रक्रिया है प्राक्र्तिक रूप से उसकी क्रिया के आवधी हमें पता आकलित होना और उस अधार पर हमारे उत्पादन में नियंद्रना आना यह हम पहचान सकते हैं जलाने के लिए उदारण जैसे कुछ लोग लकडी भी जलाते हैं तो बमूर एक ऐसा पौदा है जिसको पूरूनिंग की जरूरत है हर साल काटते हैं फिर खड़ा हो जाता है तो इस प्रकार से प्रकृति में ध्यान देते हैं वनस्पतियों पे ध्यान देते हैं ऐसी वनस्प जो दीरगावजी चलती हैं जो दीरगावी चलती हैं वही मौलिक हैं उसे से प्रकृतिक संतुलन बना रहता है एना ऐसा आप हम लोगों का चोटा-चोटा ध्यान गया है प्रत्यक्ष रूप में देखने को मिले तो सभाग यह अनेता फोटो देख करके संतुल संतुष्ट कितना संतुष्ट होंगे अपने खुद पता कर सकते हैं तब लाइन दिया है यह पूर्ण तहां मानों का दाइत वह हैं वनस्पति एवं खनीच जिनकी उत्पत्ति की संभावना एवं क्रमस पष्ट है अभी ही बात किया उनका उनही के अनुपात में उप्योग करना उचीत है अन्यथा प्राकृतिक दुरगटनाओं से ग्रसित होना स्वभाविक है ध्यान चला जा रहा होगा गया भी होगा अधिक विशलेशन क्या करें इसमें तो जो जिनकी उत्पत्य और संभावना यानि व्यवहार दर्श झ्यान वस्था करते है उसके में उसके पीज़े क्या प्रक्रती में श्रम आगर अनुपात का अगर हम अंदाज लगा लेंगे और जो हम श्रम से समरुद्धी कहते हैं उस अनुपात में यदि वो श्रम देखेंगे तो वो नगण्य जैसा लगता है चुकि आज हमारी मानसिक्ता में ये दूर चले गए हैं मुद्धे इसलिए श्रम से समरुद्धी बहुत सोच रहे बहुत सोचना हो रहा है श्रम से सम्रुथी कैसे अभिया, श्रम कैसे करेंगे, एकिनी इतना श्रम का हो रहा है, अब वो विवेचना है कि उसका पोस्ट मार्टम है, एकिनी अपन लोग सोच सकते, तो श्रम की विवेचना होगा, उसी से समझ में आएगा, खुब बढ़िया, अब आगे, शिक्षा ए नाय रखने का एक मात्र उपाए है, अब इसका उपाए उजना भी दिया, तौ सामोहिक्या समाजिक संतुलन क्या है, तो समुहिक्या संतुलन है, इसमें निूना आधिक्या में देख सकते, आज जैसा भी आ रहा है कि धर्ती ताप ग्रस्त हुई अब यहां पता लग रहा है कि मानव के ही कृत्यों से यह ताप ग्रस्त हुआ तब कृत कारित अनुमोदित विधी से है ना अब हम आपरात की श्रेणी में आ गए करना कराना कराने के लिए सहमत देना इसके बिना चलने ही सकता है उसको कहेंगे विवश्यता तो आवश्यक्ताओं का अनुपाद कम अनावश्यक्ता का अनुपाद जादा हो गया फलस रूप अपराद और उपकार में उल्टा हो गया न्यून में आ गया उपकार और अपराद अधिक्य में चला गया यह संतुलन तब ऐसी मानविय शिक्षा, मानविय व्यवस्था रुपी अविश्कार को, रुपी जागरुती पत को अपना दे हुए सामाजिक संतुलन को बनाय रखने का उपाय बाबाजी ने प्रस्तावित किया है, जिसका नाम है जागरुत मानव परंपरा, जिसमें उपकार की प्रवरुती अधिक्ता में और नियूनता में अपराद प्रवरुती होने पर ऐसे अपराद प्रवरुती को व्यवस्था से संतुलन बनाए रखने का उपाय है अब यहां पर आगे संतुलन का विश्लेशन दिया है देखिए इसके जो कोर में हैं सामाजिक संतुलन के कोर में हैं स्वधन स्वनारी स्वपूरुष एवं दयापूर्ण कार्य व्यवहार परमपरा है इसके विफरित परनारी परपूरुष परधन एवं परपीडा से असंतुलन है जो प्रत्यक्ष है हम स्वधन पर थोड़ी बात करते हैं यह स्वधन की कैसे हमारे में स्थिर होता है तो इसको बाबाजी ने व्यवहारवादी समाशास्त्र में स्वधन को विश्लेशित किया है कैसे हम स्वधन की विवेचना प्रस्तुत की है तब यह आया कि मानव का आहार निश्चित होना शरीर की रचना से हमारा आहार का निश्चयन होता है तो मानव शरीर की रचना से मानव के लिए शाकाहार अब ऐसे शाकाहार के लिए श्रम अनिवारी है अब ये उसका बेसिक है तो मानव शरीर शाकाहार शाकाहरी है इसलिए हम मानव शाकाहर को चुनने से हमारा आचरण निश्चित होने का पहला सीड़ी मिल जाता है अब ऐसा शाकाहार के लिए श्रमानी वारी है श्रम के बिना यह शाकाहार या हमारे में पैदा नहीं होता तब ऐसा श्रम का प्रतिफल होना यह स्वधन में है इस रुप में स्वधन की विवेचना स्पष्ट होने से सामाजिक संतुलन का प्रारंग है ऐसे ही स्वणारी स्वपुरुष एवं दयापुर्ण व्यवहार कारिय परंपरा है इस रुप में सामाजिक संतुलन का यहां में स्पष्टि करने तो हमारे कर्म अब यहां शुरू हुआ प्राकृतिक नियम, संतुलन, मानव और प्रकृति में संतुलन होना, सामाजिक संतुलन, अब आएंगे हम विचार संतुलन तो व्यक्ति के विचार संतुलन के मूल में आवश्यक्य एवं अनावश्यक्य मूल प्रवृतियों की सक्रियता पाई जाती है, मानव के आवश्यक्य मूल प्रवृति के मूल में संस्कार समझदारी ही रहता है, अनावश्यक्ता के मूल में ब्रह्म, विवश्यताएं, अभी जैसे पता किया तो विचार संतुलन कैसे बादिक संतुलन कैसे तो साधरन से बाबाजी ने तरक प्रस्तुत किये कि क्या हम इतना पहचान सकते हैं कि हमारे में कोई प्रवरुतियां हैं अब इन प्रवरुतियों में आवश्यकिय प्रवरुति है और अनावश्यकिय प् कि मूल प्रवरुतियां जिसमें असंग्रह स्नेह विद्या सरलता एवं अभय के रूप में अनावश्यक्य मूल प्रवरुतियां सुविधा संग्रह द्वेश अभिद्या अभिमान एवं भय के रूप में प्रत्यक्षे हैं तो सुनने वाले जो भी हमारे बंदु भगिनी हो होंगे उनको यह जो पांच प्रूरतियां हैं उनकी स्पष्टता होगी फिर भी मैं छोटा-छोटा उसमें कुछ स्पष्टी करन डेकर यह पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं असंग्रह सम्रुद्धी अर्थात उत्पादन कर्म स्नेह अर्थात हमारा जो व्यवहार है जिम्मेधारी भरा व्यवहार वह स्नेह विद्या अर्थात जो दर्शन हम पढ़ रहे हैं जीवन विद्या जिसका नाम है जीने की कला सरलता सरलता का स्पष्ट है कि आडंबर हीन प्रस्तुती एवं अभय सरलता से संबंधों की पहचान यह अभय और अनावशकिय मूल परुर्तिया सुविधा संग्रह द्वेश अविद्या अभिमान और भय इस सब स्वतास पष्ट है तो प्राकृतिक संतुलन सामाजिक संतुलन एवं बवधिक संतुलन योग्य नियम ही अवशकिय नियम है यही नियम तरहें अब यहां से अपने को उपायोजना है आवशकिय नियमों का ज्यान वह अनुसरन निर्णे उसके सदूप्योग से सदूप्योग का निर्णे विकास एवं जागरूति से विकास एवं जागरुती का निरणे बौधिक, सामाजिक एवं प्राकृतिक नियमों के समझ वा पालन से स्पष्ट होता है मानव के लिए अपने विकास एवं जागरुती क्रम श्रुंखला को अक्षुन बनाए रखने के लिए आवश्यकिये नियमों का अनुसरण एक अनिवारिय प्रक्रिया है अब आगया पेज नमबर आठ तक आवश्यकता था अब धीरे-धीरे ये आवश्यकता हमें सपष्ट हो गई अब ये अनिवारिता में आ गया यही मानव जीवन जागरूती कर्म जागरूत जीवन के कारक्रम का प्रत्यक्ष। रूप है अब धिरे-धिरे भईयमों का स्यरूप ही हमारा कर्म तो अब कारेक्रमों के स्वरूप कैसा है तो ये जो नियमों का ज्यान इवं अनुसरन निर्णे इसका उपयोग, सदूपयोग, अपने विखास, मानव का अपना विखास, इसकी भी सुचना हमें स्पष्ट है कि मानव का अपना विकास यानि चेतना का विकास पशु मानव, राक्षस मानव, से मानव, देव मानव, दिव्य मानिवेता में विकास और जागरुती का आशे है ज्यान, विवेक, विज्यान, संपन्नता यह जागरुती प्रमान रूप में इस तरह से विकास एवं जागरु क्रम श्रुंखला को अक्षुन बनाए रखने के लिए आवश्यक्य नियमों का अनुसरण एक आनिवार्य प्रक्रिया है कि सांस्कृतिक मुल्यों का अवगाहन एवं निर्वहन वह मुल्यांकन ही मानवकृत वातावरण है सांस्कृतिक मूल्य आपको याद होगा कि संस्कृति सभ्यता विधी वेवस्था पर एक प्रस्तुति किया था तो जो जो सामाजिकता के अर्थ में हमें छूता है उसका सांस्कृतिक मूल्य है यानि सर्व स्विकार्यता की जो स्थिती है वह संस्कृतिक मुल्यम के रूप में है उसका अवगाहन यानि उसके लिए प्रेरणा होना और उसका निर्वहन और मुल्यांकन होना यह मानव कृत वातावरण है मानव में समाहित संसकार ही उसके स्वभाव को अभिव्यक्त करता है सु संसकार पूत पूर्वक मानव संस्कृति का उद्गम होता है यह तब तक संसकार पूत होता रहेगा जब तक कि वह पूर्ण ना हो जावे तो इस प्रकार से जो विकास और जागरुती का स्वरूप है वो विश्लेशित हुआ है अब आगे संस्कार पूर्णता का प्रत्यक्ष रूप मानवियता अति मानवियता पूर्ण स्वभाव ही है इसकी सुचना आपको हो गई है सु संस्कृती संपन्यता का प्रत्यक्षरू मानुवियता पूर्ण सभाव है विकृत संस्कृती का प्रत्यक्षरू भी अमानुवियता है सामाजिकता पूर्ण संस्कृती मानुवियता पूर्वक स्पष्ट होती है ऐसी मानवियता के पोशन के लिए ही संस्कृती सभ्यता विधी और व्यवस्ता है तब जो अविश्कार की बात किये थे उस अविश्कार में संस्कृती सभ्यता विधी व्यवस्ता की सपश्टता है और ये कैसे एक दुसरी के लिए पोशक होते हैं उसके लिए हमें क्या क्या करना है, कैसे करना है, ये सबकी जानकारियां हमें आने वाले दर्शनों में, वाद में और शास्त्रों में और समीधान में व्यवस्ति थे, अभी इतना ध्यान चला जाए कि संस्कृति, सभ्यता, विधी और व्यवस्ता, यह मानव की सामा जिकता को सुस्पष्ट करने योग्य कार्यक्रम है जागरूत मानव परंपरा में मानवियता पूर्ण सांस्कृतिक कार्यक्रम संस्कारों का ही प्रदर्शन है क्योंकि जागरूत परंपरा में संस्कार विहिन मानव नहीं है जबकि ब्रहमित मानव परंपराएं समुदायों के रूप में गण्य हैं यही सम्पूर्ण समस्याओं का कारण है समस्याओं संस्कार का प्रमाण नहीं क्योंकि सभी समस्याओं समाधानित होते ही चितरण व विचार ही क्रमश्या कला एवं उपादेता को प्रकट करता है संदर्भ है संस्कृती सब्धयता विधी व्यवस्था को संपृषित करपाने के लिए चित्रण एवं विचार ये कला और उपादेता को स्पष्ट करता है विचार सूसंसकार से संबंध रहना ही जागरुती है यह एक महतोपूर्ण सुत्र है तो हमारा विचार सूसंसकार से संबंध रहने से ही जागरुती है यह स्पष्ठ होता है मानवियता पुर्ण संस्कार ही सार्वभम संस्कृति का त्योतक है इससे मिम्न अर्थात अमानवी प्रवृत्यों का सार्वभम होना संभवी नहीं है सामाजिक नियमों के पालन से ही स्वस्थ सार्वभम संस्कृति और सभ्यता का उदय होता है वलता समाज की अखंडता उसकी अक्षुनता सित्ध होती है मानव ही ऐसी काई है जो केवल अपनी ही सुख सुविधा से संत्रुप्त नहीं है अपितु समझदारी पूर्ण व्यवहार ये व्यवस्था से संत्रुप्त होता है ये आपन जान सकते हैं इसलिए प्रत्यक व्यक्ती प्राप्त नसुविधा की सुविधा की सुरक्षा और सदूप्योग चाहता है जो अनिवारिय इस प्रकार मानव सामाजिक वो न्याई की काई सित्ध हुआ है है या सिद्ध होने के लिए पात दे रहे तो इस प्रकार तो मानों का सामाजिक और न्याई की काई होना इतने मुद्दों से जिसमें प्रधान रुप में संसकार उसके मूल में विचार मूल में दर्शन समझ स्पष्टता और हमारा विकास और जागरुती से संस्कृती, सभ्यता, वीधी, व्यवस्था का स्वरूप अपने में चित्रीत होना और ऐसे स्वरूप में जीने की प्रेड़णा होना, तमन्ना होना इस रूप में हम न्याईक और सामाजी की काई हैं यह सित्ध होना प्रारंव होता है उसी को और जैसे जैसे अपने में सित्ध होना अपने में सुस्पष्ट होना और उस तरह से हमारे कारेक्रमों में ताकत आना हमारे कारेक्रमों में सार्थकत आना यह शुभारंव है यही शुभकामनाओं का प्रकटन है ऐसा हम अपने को सकते हैं सामाजिक्ता बोधिक्ता एवं भोतिक्ता का स्वरूप है तब आगे स्पष्ट किया क्या चीज़ है सामाजिक्ता अब बोधिक्ता का अर्थ है समाधान बोधिक्ता का अर्थ है सम्रुधि इस तरह से समाधान सम्रुधि पुरुवक समाधान का अर्थ है अस्तित्व की समझ होना अस्तित्व में इकाईया रूप गुण स्वभाव धर्म सहित है यह इकाईया सत्ता में संप्रुप्त है ओत्प्रोथ है इस प्रकार से हर मुद्दे का समाधान होना और वह समाधान हमारे जीने में आना अभीव्यक्ती में आना समाधान समरुद्धी हमारे अभीव्यक्ती में आने को हम कहेंगे सामाजिक्ता अब सामाजिक्ता में मानव मुल्य मैं थोड़ा सा यहां पर ध्यान दिलाना चाहूंगा कैसे सामाजिक्ता को समझते हैं तो मानव होने के ना पे मानव मुल्यों को करने के लिए रखने का प्रयास कर रहा हूं देखिए वीरता है दूसरों को न्याए उपलब्द कराने के लिए मेरी बौधिक और भौधिक शक्तियों का नियुज़न द्यान गया होगा तो अब वहर एक धरातल पर बात करते हैं कि मैं अध्यन करना चाहता हूं मैं समझदार बनना चाहता हूं तो अब मेरा अध्यन मेरी समझदारी प्रोडों की बात कर रहा हूं इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी है ना ये मेरी ही होगी तब ऐसी जिम्मेदारी का वहन का मतलब है मुझको समाधान समरुधी यानि श्रम से समरुधी समर्दारी से समाधानी सुत्र तक आना होगा और मेरी सामाजिक्ता ये ही मेरी सामाजिक्ता की शुरुवात है और ऐसी सामाजिक्ता के शुरुवात में जो वीरता रुपी मुल्य है दूसरों को यानि स्वयम की ही बौधिक और भौतिक शक्ति का हम नियोजन करते हैं तब आन्यों में ये न्याय पहुँच पाने की संभावना है इस प्रकार से एक चोटा सा अव्यवस्था का एक उधारण है कि अध्यान स्पॉंसर्ड नहीं होते हैं कि नहीं तन्मंधन लगता है यही अपनी सामाजिक्ता है इस तरह से धीरता, वीरता, उदारता दयाक, रुपा, करुणा ये मानो मुल्यों के साथ मानो का सामाजिक्त होना स्पश्ट होता है तो बौधिक, शमता के नियंत्रण में भौधिक्ता है क्योंकि विचार के अभाव में उत्पादन व्यवार सिद्ध नहीं होता तो इस प्रकार से उत्पादन ये भी सपष्ट है व्यवहार ये भी सपष्ट हुआ है और उसकी बोधिक शमता के नियंत्रण में बोधिकता है क्योंकि विचार के अभाव में उत्पादन वो व्यवहार सिद्ध नहीं बढ़िया इस पर थोड़ा सा ध्यान वाली बात है नियंत्रण इसलिए क्योंकि बोधिक शमता का मानव विकसीत है और भोधिकता का वह उपयोग करना जानता है और यह विकसीत मानव अपनी आवश्चक्ताओं को पहचानता है इन आवश्चक्ताओं का सदूपयोग को पहचानता है उसकी प्रयोजनियता को पहचानता है फलस प्रिय हिताहित लाभा-लाब तृष्टियां बहुतिक व्यवसाय तथा उसके उप्योग में प्रयूक तो हुई है जो जीव-चेतना-पुर्वक जीते हुए मानव में हैं। धर्मा धर्म सत्या सत्य दृष्टियां जागरुत मानो परंपरा में व्यवहार तथा आचरण के रूप में निरनायक सित्य हुई हैं तो भाई और वेनों ये जो व्यवहार और आचरण जागरुत मानो परंपरा में आचरण का हमें स्पष्ट है मूल्य के चरित्र नेतिकता जिसके मूल में समाधान है और ये समाधान में हमें तीस मूल्यों की जानकारी होना चरित्र की जानकारी होना नेतिकताओं की जानकारी होना और दीरे-दीरे आगे बढ़ते हैं ये सभी मूल्य अस्तित्व में हैं इनकी जानकारी होना एना इस मूल्य के मूल में जो संप्रुक्तता है उसकी हमें जानकारी होना और फलस रूप नीतिया निश्चित होना और ऐसे मूल्य और नीति के फलन में हमारा चरित्र स्वधन स्वणारी दयापूर्ण व्यवहार कार ये के रूप में फलन में आना यही एक बात है जो कि आचरण के रूप में हम कह सकते हैं व्यवहार है जो परसपरता में है ऐसे परसपरता में व्यवहार में एक दूसरे का जो आदान प्रदान है तन मन धन सहित आदान प्रदान अन्यों को जोड़ने के लिए जो मानसिक श्र मानव जीव चेतना पूर्वक अमयाने एक समस्याओं को पैदा करता है, मानव चेतना पूर्वक समाधान को प्रमानित करता है, इस पर थोड़ी सी बात करना चाहूंगा, दो समस्याओं पर बात करना चाहूंगा, एक है क्या समस्या है ये, तो जानकर नहीं मानने की एक समस्य है कि नहीं आवश्चक्ता और आनिवार्यता उससे क्या है दोश अंतर विरोध बिना जाने मानना उससे क्या होता है तो उससे होता है रूढ़ी वाधिता तो रूढ़ी वाधिता और अंतर विरोध यह समझ गाए है इसको कैसे दूर करेंगे तो इससे दूर करते हैं समाधान से क्या है समाधान जान कर मानना सुत्रदी आई बाबा जी ने माने हुए को जान लो जाने हुए को मान लो तो दर्शन जाना हुआ से आ रहा है उस दर्शन को हम स्विकारते हैं जांच कर स्विकारते हैं जाने हुए को मानना और जो मैंने माना हुआ है उसको जानना इस रूप में जानने से हमारा समाधान का गती है और क्या खतम होगा इससे अंतरवर्विरोद से मुक्ति होना प्रारंध होगा मतलब हम समस्या पैदा करना बंद करेंगे है किन रूढ़ी वाधिता यदि टिक गई तो समुदाय चतना से और कुछ हासिल नहीं लगता है अंतर विरोध यदि टिक गया तो व्यक्ति वाधिता पनपता है तो व्यक्ति वाधिता और समुदाय वाधिता ये दोनों मुद्दे ही हमारे में समस्या कारक हमारे में बन गया है अब इससे होना इसके लिए हमें समाधान तो अंतर विरोध से मुट्टी विश्वास पुर्वक जीना सामाजिक्ता में जीना और यही है वयक्तिक प्रयास से जीने से वयक्तिक प्रयास और व्यक्तिवाद अंतर है समझने के लिए हर एक मानों को व्यक्तिक प्रयास करना है क्योंकि समझ एक-एक में स्थित होता है तो अध्ययन का सूत्र है स्वयम में अध्ययन परसपरता में आभ्यास है ना देखिए जाँचकर तो अंतर विरोध की हमारे में मुक्ति होना समुदाय चेतना से हम मुक्त हो प्रकार से जब मैं वयक्तिक प्रयास से समझ के लिए एड़ी चोटी लगाता हूं तो अंतर विरोध खत्म होते हैं और ऐसा अंतर विरोध खत्म हुआ व्यक्ति जब सामाजिक ताओं में काम करते हैं तब स्वाभवी की समुदाय चेतना भी के भी एक निराकरन होने के रस्ता प्रशस्त होने लगता है सुगम होने लगता है तो भाई और भेनों मेरा थोड़ होने की आवश्यक्ता है कि जो वयक्तिक प्रयास हैं सुचना मिल गई व्यक्तिवाद की उसको व्यक्तिवाद का आरूप न चला जाए और जो व्यक्तिवाद हो रहा है व्यक्तिक प्रयासों को नहीं पहचानने के कारण उस पर फिर वह समदाय का उसमें आ जाए तो इस प्रकार से एक वयक्तिक प्रयास है सामोहिक प्रयास है तो ऐसे प्रयासों का यहां पर व्यवस्तित विश्ट भी श्रe इसे थोड़ा सा ध्यान चला गया इसलिए मानव माधान को प्रमाणित करता है और ऐसा समाधान के से हमारे से आ सकता है इसका अविश्कार अनुसंदहन पूर्वक हम सब के सामें प्रस्तू थे और उसको ही उसी को हम कंटेंट के रूप में स्वीकार रहे हैं कि ठीक जार भी या ठीक है अपने सुनने वाले खुश है ना जो सुन रहे हैं शास्त्राद्येन के बिना सत्य कामना एवं प्रवृत्ति सत्य की जानकारी हमें हैं सत्य कामना के बिना सत्य प्रेम सत्य प्रेम के बिना सत्य निष्ठा सत्य निष्ठा के बिना सत्य प्रतिष्ठा सत्य प्रतिष्ठा के बिना सत्य प्रतिती सत्य प्रतिती के बिना सत्यानुभव सत्यानुभव के बिना सद शास्त्र का उद्गहतन तथा सद शास्त्र के उद्गहतन के बिना सद शास्त्र क का अध्ययन पूर्ण और सार्थक नहीं है तो यह जो पुस्तक है कर्मदर्शन यह पूरवांग में है यह सदशास्त्र है तो सदशास्त्रा अब संस्कृति की बात थोड़ी सी है पर कैसे मानविय संस्कृति दिखती है तो मानविय संस्कृति में जो उसका मूल है हमारा जो जुडाव है वह लक्ष के अर्थ में हैं विचार के अर्थ में हैं व्यवहार के अर्थ में हैं कार्य के अर्थ में हैं और इस कुल को हम कहेंगे मानवियता के अर्थ में हैं तो मानव के लिए शिक्षा और व्यवस्था यानि मानव में जो मानविय प्रवरुतियां हैं उन प्रवरुतियों की पहचान के लिए शिक्षा और ऐसे शिक्षा के लिए शास्त्रा ध्यन है ना यह एक अनिवारिय भाग रुपी समझ में आ रहा है आज बाबा जी ने जैसे विश्लेशित किया कि विज्ञान से क्या उपलब्ती हुई तो बाबा ने कहा विज्ञान से तरकु चक्ति मानव की यह उपलब्ती हुई तो ये जो दर्शन आज स्विकार क्यों हो रहा है क्योंकि ये तर्क को प्लेस कर पाते हैं और तर्क में ये उतरता है प्रश्णों के उतर देता है और शास्त्राद्धेन का हमको तो पहले से ही तो इस प्रकार से आदर्शवाग में हम देखते हैं कि कई शास्त्र वाद 86 प्रकार के तो वाद है तो इस प्रकार से एक अगर हम उसका सार्थक्ता देखते हैं तो समझने की जानने की अथक्त इतना हम जो पूर्व के जो शास्त्र हैं उनके जो लेखक करता है उनके जो पढ़ने वाली लोग हैं ये सबका एक अगर हम सकारात्मत दुरुष्टी हम देखते हैं तो शास्तरा भ्यास एक शास्तरा ध्यन एक सशक्त माध्यम है मानों का मानों तक पहुँचने के लिए इस रुप में मुझको दिखता है कि ये सदश सदशास्तर का मतलब है केवल शब्द नहीं उस शब्दों के अर्थ में जीने वाला समाज उस समाज का जो आउटकम है उस समाज की जो प्रगती है उस प्रगती का व्यवस्थित विशलेशन रहस्यमुक्त विशलेशन यह शास्तरा ध्यन के रूप में समझ में आता इस तर संस्कृति सभ्यता के लिए विधी और विवस्था और विधी विवस्था के लिए पोशन के लिए संस्कृति और सभ्यता इस रूप में यह जो सारा वांगमे रूप में आता है उसको कहते हैं शास्त्राद्धेन के बिना सत्यकामना है ना यह हम लोगों के लिए इंट्री प कामना और प्रवंद्ति के रूप में इस प्रकार से अध्येन पूर्ण और सार्थक्ता की और हम गती करते हैं ऐसा इसी क्षण हम एक कामना एक दूसरी के लिए प्रकट कर सकते हैं तो अध्येन की अनिवार्यता अनुभव गामी और अनुभव मुलक विधी से स्पष्ठ होती है सत्य प्रतिती वो अनुभूती में ही मानुवियता पूर्ण आचरण एवं नियाय पुर्वक व्यवहार में निष्ठा पाई जाती है यह निष्ठा क्या चीज़ है नए सुनने वाले जो लोग पहले से सुन रहे हैं उनको स्पष्ठ होगा तो भाई और बहनों समझदारी इमानदारी जिम्मेदारी और भागिदारी इनकी परिभाशाओं से थोड़ा सा गुजरते हैं हो मर्क हो सकता है घर में उसकी परिभाशाओं को देख सकते हैं समझदारी का मतलब है ज्यान विवेक विज्ञान संपन्नता इमानदारी का मतलब है जैसा समझा हूँ वैसी स्पष्ट योजना मेरे पास होना तो ऐसा ज्यान विवेक विज्ञान संपन्नता और ऐसे संपन्नता को जीने के अर्थ में मुझ में उसकी स्पष्ट योजना दोनों के फलन में जो आता है उसको कहते हैं निश्ठा उसको कहेंगे यही जिम्मेदारी है तो ऐसी निश्ठा सत्य प्रतिती और अनुभूती में ही मानवियता पूर्ण आचरण और नियाय पूर्वक व्यवहार में पाई जाती है और यह निश्ठा जीवन भर अक्षुन रहता है ऐसी निश्ठा से जिम्मेदारी और फलस्वरू जो भागिदारी है तो जो फल परिनाम है उसको स्विकार ने की और उसके लिए जो आवश्चक रिया कलाब करने के लिए जो भागिदारी है ऐसा समझदारी इमानदारी जिम्मेदारी भागिदारी के रूप में हम निश्ठाओं का पहचान कर सकते हैं मानवियता पूर्ण आचरण वो न्याय पूर्वक व्यवहार के बिना परस परता में न्याय सम्मत विन्यमय और न्याय सम्मत हित होना संभव नहीं है जैना जा रहा होगा अनुभव मुलद सहज जीवन ही मानवियता एवा अती मानवियता के रूप में प्रत्यक्ष है इसको फ़ड़ा से ध्यान दे सकते हैं देखिए आब आ करमध दर्षन कर्मध यानि कर्मका निर्बान अर्थो पार्जन अब ऐसा अर्थो पार्जन किसलिए वे के लिए आये जो हम कमाते हैं वह वह के लिए है अब वे की परिभाश है सद वे के बिना सक्रेंग एओ कोई आया था पहले अर्थक के लिए मोक्ष या मोक्ष के लिए अर्थ सद्व्य के बिना सत्य प्रेम सद्प्रवृत्ति सद्कर्म सुख शान्ति संतोश एवं आनंद नहीं ध्यान दे सकते हैं इस पर अच्छे से और जब कभी आगे आउसर मिलेगा और डीटेल में जाने का तो हर एक जन्हा अपने अपनी जगह पर छोटे छोटे ग्रूप्स बना कर इनकी डीटेल में विशलेशन कर सकते हैं जो कि अभी हमारे पास एक निगाह हो रही है एक ध्यान जा रहा है कि इस दर्शन में क्या है कंटेंट रूप में क्या है कैसे हम इसको सपष्ट हो सकते हैं तो थोड़ा सा मैं अपना उसमें मन लगाया हूं इस दर्शन जब जब ऐसा अउसर आएगा तब तब कर सकते हैं तो थोड़ा सा सद्वय को विशलेशित करना चाहूंगा इसका तात्विक रूप कैसे दिखता है तो यह जो शक्ती जागरण है कर्मों से शक्ति जागरण होना मेरी इच्छा शक्ति जागरूत होना इसे शक्ति से सकते हैं मानाव सठ्योन सक्टता के दर्शन योग के अध्ययन सत्यता यहाँ पर वस्तु स्थी सत्य वस्तूगत्थ सत्य स्थी शृप्य परिभाशा देख सकते हैं कुछ अप्रशन होगा तो आपके प्रश्न हमको नोट कर सकते हैं कल का जो अपना आखरी सेशन है उसमें मैं कुछ उत्तर करने का प्रयाज करूँगा कर्म वो आचरन करने के लिए उन्मुख है क्योंकि इसकी संभावना एवं अवश्रक्ता है जो विधिवत जीवन है मानवियता पूर्ण अथ्वा मानवियता में प्रत्यकार्यक्रम विधि एवं व्यवस्ता है उसका आचरन ही सभ्यता और उस परंपरा का निर्वाह ही संस्कृती है मानव में दुख अशान्ती असंतोश ही द्वंद्व है और यही द्वंद्व का फल भी है मानव के लिए अशेश अशेश का मतलब है सभी परिस्थितियां उनसे संपाधित कर्म उपासना ज्यान योग्यक्षमता से निर्मित होती है यही परिस्थितियां उचित अनुचित वातावरण का रूप धारण करती है अब आगे आने वाले अध्याई में उपासना एक अध्याई है उसमें उपासनाओं का डेटेल आएगा जागरूत मानों का आचरण एवं व्यवहार ही व्यवस्था है जो शांती का करण है यहां से थोड़ा सा हम लोग और ध्यान देंगे सामयने रूप में भी शांती शब्द सुनते ही कोई ऐसा मानों नहीं मिलेगा जिसकों यह नहीं चाहिए हमको सबको शांती चाहिए अब हमारी आनुकुलता में चाहिए या शांती जैसा है वैसा होना है इसका ध्याना करण ये प्रतिकुल होता है तो मैं आशान्त होता हूँ अनुकुल होता हूँ तो शान्त होता हूँ शान्त होता हूँ की कुछ होता है देखने की बात है जहां तक मानों का संपर्क है वहां तक दाइत्व का अभाव नहीं है संबंध में दाइत्व का निर्वाह होता है संबंध में दाइत्व प्रधान करतव्य है और संपर्क में करतव्य प्रधान दाइत्व वर्तमान है यही सामाजिक्ता है सामाजिक्ता का अर्थ पुना परसपर्ता परसपर्ता का अर्थ है मुझको कर्तव्य और आईत्व का बोध होना मुझको स्पष्ट होना कर्तव्य क्या है सामान्य रुप में यहां में देना चाहूंगा एक दूसरे को समाधानी करने के अर्थ में दाईत्व है और एक दूसरे के समरुद्धी के लिए पूरक होना उपयोगी होना यह हमारा कर्तव्य है इस प्रकार से समरुधी के अर्थ में हमारे कर्तव्य दिखाई देते हैं और एक दुसरे को समाधान के अर्थ में हमारा दाइत्व दिखाई देता है इस रूप में समाधान समरुद्धी के अर्थ में हमारा कर्तव व्यदाई है और यही हमारी पूरत्ता उपयोगिता है जो की सामाजिकता है सर्व सम्मती योग के शांती समाधान एवं सम्रुद्धी के बोध सहित विधीवत व्यवस्था प्रक्रिया द्वारा शुभवातावरण का निर्मान होता है तो इसा अध्येन से शास्त्रा अध्येन से क्या निर्मान है तो शुभवातावरण का निर्मान ऐसी स्थिती में सदशास्त्र सेवन एवं अभ्यास सर्वसुलब हो जाता है भाई और भेनों उसकी जरूरत है कैसे अध्यन होगा, कैसे सदशास्त्र सेवन होगा कोला हल में थोड़ी होता है मानसिक कोला हल में सदशास्त्र सेवन कैसे होगा है न वैं सोचने का बात देखे Re कि सर्व सम्मती योग ये शांती समाधान ये ये सूत्र है समाधान यें समरुधी के कारण बोध सहिद विधी व्यत व्यवस्था प्रक्रिया द्वारा शुब वातावरण का मिर्मान होता है ऐसे स्थिती में सद शास्त्र सेवन एवं आहसर वसुलब हो जाता है यही हमारी सामाजिक्ता में जो कर्तवे और दाइत्वे हैं बड़े होने के नाते हम प्रोड हैं बंदू और वोगिनी हम प्रोड है इस शाला में प्रवेश लेट हुआ है पर हुआ तो है तो अभी भावक शाला में हमारा प्रवेश हुआ है अब ऐसे में अपने लिए वातावरण तयार करना है और सद शास्त्र सेवन भी करना है क्योंकि यह सेवन और अभ्यास सर्वसुलब होना यह अब हमारा एक नैतिक कर्तवे मुझको लगता है यह समझ में आ रहा है अखंड सामाजिकता को प्रतिबादित करने योग के शास्त्रव विचार प्रचार संपन सामाजिक कारेक्रम परिषकृत विधी व्यवस्था और विद्हान संपन व्यवस्था आच्रण संपन व्यकति उसके प्रोच सहन योग के परिवार ही अखंड समाज का प्रत्यक्ष रूप है पुनादोहरारव अखंड सामाजिकता को प्रतिपादित करने योग के शास्त्रव विचार प्रचार संपन सामाजिक कार्यक्रम परिश्कृत विधी व्यवस्था और विधान संपन व्यवस्था आचरन संपन व्यक्ति उसके प्रोचसहान योग के परिवाद भी अखंड समाज का प्रत्यक्ष रूप है यह मानव की चीर आकांग्ष और प्रमान है यही तुरुष्णा है इसकी संभावना भी है जिसकी प्यास है उसकी संभावना है मानव को जीवन की प्रत्यक्स्तिती में शान्ती एवं स्थिरता की अवश्यक्ता है सद शास्त्र सेवन, मनन एवं आचरन से व्यक्ति तथा परिवार में शांती तथा स्थिरता पाई जाती है इस पर ध्यान दिने क्या अवश्चिक्ता है? यह उपाए मानव को जीवन की प्रत्यक स्थिती में शांती एवं स्थिरता क्या अवश्चिक्ता है? शांती का सुत्रदिया समाधान समुरुद्धी तो जो सद शास्त्र सेवन है वह समाधान समुरुद्धी के अर्थ में है और स्थिर्ता स्थिर्ता का है आचरण से स्थिर्ता है लक्ष में स्थिर्ता है हमको लक्ष मिल जाता है हम स्थिर हो जाते है और ऐसे लक्ष के लिए जो अनुकरण है वह आचरण का अनुकरण है तो ऐसा निश्चित आचरण ही स्थिरता है समगरता के प्रती निर्भ्रमता को प्रदान करने जागरुति की दिशा तथा क्रम को स्पष्ट करने मानविय मूल्यों को सार्वभूमिक रूप में निर्धारित करने मानवियता से अति मानवियता के लिए समुचित शिक्षा प्रदान करने योग्यक्षमता संपन शास्त्र ज्यान देनी की बात है है कि ने इसका एक-एक शब्द में भरा हुआ है बस मुझे इतना ही ज्यान लगता है कि क्या ये जीना है हमें उस अधार पर इसकी आवश्शक्ता जीने के अधार पर आवश्शक्ता और धीरे-धीरे निवारियत और दीरे-दीरे उसके प्रयोग, इसकी प्रक्रिया और अभ्यास, ऐसी पद्धतियां, ऐसी प्रणालियां, ऐसी नीतियां, इन सब को हम लोग साथ करके एक रिदम को बनाते हैं, तो एक-एक शब्द इसका सच्चाई है, उसमें अर्थ है, यह सपष्ट होने प्रत्यवार सोचता है, हर आदमी, हर जीवन का प्रत्यक स्थर्व में शांती चाहते हैं, है कि नी, तो शांती का जप करना है, शांती का शब्द करना है, या शांती को समझना है, और शांती के अर्थ में जीना है, यह बात, तो ऐसा समुचित शिक्षा प्रदान करने योग के शमता संपन्य शास्त्र तथा शिक्षा प्रणाली ही शांती एवं स्थिर्ता पुर्ण जीवन को प्रत्यक स्तर में प्रस्थाफिद करने में समर्थ है। इसके बिना जीवन में स्थिर्टा एवं शान्ती संभव नहीं है जो विस पष्ट है। मानव सुख, शात्ती, संतोष और उसकी स्थिर्टा के उपलक्ष कारत है। उपाई सहित लक्ष की ओर गतिशीलता में ही समस्त कर्मों को करना चाहता है। यह हमारी कर्मों की चाहना है। मानव कर्म करते समय स्वतंत्र होने के करण कर्म फलों से ही सुखी एवं दुखी होता है जो प्रत्यक्ष है। मानवियता में किया गया बहुतिक सामाजिक और प्राकृतिक शेत्र में संपुर्ण कर्म सुखदाई है। यही अमानवियता की सीमा में दुखदाई है जो प्रत्यक्ष है इस वर्तमान में मानव चार प्रकार से गणने हैं तो भाई और भेनों यह जो एक व्यवहार की रीती और मीती का एक बाबाजी ने एक सटीक विशलेशन किया है और यह विशलेशन करके और हम लोग आगे भी बढ़ते हैं दस मिनिट का समय बचा है हमारे पास देखिए इस वर्तमान में मानव चार प्रकार से गणने हैं पुन्यात्मा, पापात्मा, दुखी और सुखी अब देखिए भईया, पुन्यात्मा, पापात्मा शब्द पर मत जाना है की ने, ऐसी स्थितियां है अब ऐसी स्थितियां कैसे विशलेशित होती है पुन्यात्मा का मतलब है जो उपकार में प्रगुरूत है भले या भी उनके पास दर्शन है या नहीं है इतने लोग तो हमको समझ में आते है की ने, पापात्मा का मतलब है की अपराद में यूपत है सुखी का मतलब है, जैसा भी चिन्डिकी को समझा है है की ने, वैसा बिना तंग किये दूसरों को बिना तंग किये जो मिल गया है उसके अधार पर कुछ अपने आदर्श अपने को बना कर और सुखी है खुश रहता है, खुश रखता भी है ऐसी विस्तितियां देखी गई है दुखी कौन है, तो दुखी इस तरह से समझ सकते है कि वह जिनके कुछ प्रशन है उन प्रशनों को उत्तर नहीं मिले एक दूसरा, कुछ करना चाहते हैं अवसर नहीं मिले तीसरा, अव्यवस्था का शोशन जहलते जहलते तंग हो गए उसको क्या करे, उसको समझ में नहीं आया चौथा, गल्ती बहुत कर लिए, अब गल्ती स्विकार हो गई है तो दुखी है तो इस प्रकार से पुन्यात्मा, पापात्मा, सुखी वाप्रिकी इसमें कोई इस तरह से रहस्यात्मक नहीं है आप जो विशलेशन है वो महत्तोपूर्ण है मानव की पांचो स्थितियों व्यक्ती, परिवार, समाज, राष्ट्रव, अंतरराष्ट्र में पुन्यात्मा, पापात्मा, सुखी एवं दुखी के साथ व्यवहार करने की नीती रीती में अपनी अपनी विशेश्ताएं दुष्टव्य हैं यथा क्रम से व्यक्ती की सीमा में पुज, तटस्थ, संतो, एवं दयाका भाव परिवार की सीमा में गौरव, उपेक्षा, सहकारिता एवं सेवा भाव समाज की सीमा में पुरसकार, परिमार्जन, सहयोग और सहकार भाव राष्टर की सीमा में सम्मान, दंड, सुधार समाधान की ओर दिशादर्शन एवं सहयोग भाव अंतरराष्ट्रिय सीमा में सरक्षन उद्धार समवर्धन और परिश्करन भाव पूर्ण रीती नीती पद्धती विधी विधान व्यवहार आचरण संपन जीवन ही सफल है अन्यथा असफल है अब देखिए पुन्यात्मा की स्थिती इसमें क्या निश्करशा रहा है कि ये पांचो स्थितियां हम पर लागू हैं हम मानों के रूप में हम देखते हैं कि क्या फरक पड़ता है अंतरराष्ट्र का अब ऐसा नहीं दिखता हम जहां भी हैं हवा देखिए अंतरराष्ट्र क के रूप में ही अवधारना है पर फिलहाल जो जो भी राज्य बने हैं राष्ट्र के नाम से उन सब का एक मिला जुला स्वरूप है उसको कहेंगे अंतरर तो ये पांचो स्थितियां मानों को लागू है इस पर मेरा ध्यान गया शायद आपका भी ध्यान गया होगा तब प पूज्य होते हैं अमारी व्यवहर की रीटी नीती पुर्ण्यात्मा समझ में आते ही है ना हमारे लिए वो पूज्य है परिवार में पुर्ण्यात्मा का गवरो होता है है कि नहीं समाज में पुर्ण्यात्मा का पुरस्कार होता है राष्ट्र में पुर्ण्यात्माओं का संमान होता है और अंतर राश्ट्र में पुर्ण्यात्माउं का संरक्षन होता है कि यह विवहार की रिती नीती देखी गईए आज भी यह लागू पात्म है थोड़ा ध्यान देने कम होता है ऐसे पुर्ण्यात्मा मतलब जो तन मंधन से उपकार में लगे हैं जिसको अपन कहते हैं ये व्यक्ति का जिंदेगी ही इसके लिए इसको कहते हैं पुन्यात्मा अपराद अब अपराद में लिप्त व्यक्ति प्रापात्मा व्यक्ति के रूप में इसके साथ क्या करें वो तटस्त अब कोई इस तरह से अ उपेक्षा को सब पहचानते हैं है कि नहीं और जहां कहते आचरण छुपता नहीं तो सारा अपराद आखिर कहां से कोई है ना वो तो परिवार से ही है व्यक्ति परिवार में जन्म लेता है तो परिवार में दिखता है तो परिवार में उपेक्षा समाज में परिमार्जन यह ध्यान देनी के मुद्दा है यानि पापात्मा का जो परिमार्जन है उसका आप दिख रहा है सीड़ी कौन सी है समाज के स्तर पर परिमार्जन है अब जो जितना गहरा अपराद होगा राष्ट्र में दंड सुधार अंतर राष्ट्र में उद्धार यानि पापात्मा का उद्धार अंतर राष्ट्र में है इतना ताकत लगना होगा पापात्मा का उद्धार के लिए तोड़ा सोचने का बात है ये अब सुखी व्यक्ति जो अपने कल्पीत मानदंडों में या कोई आदर्शों में सुखी है तो ऐसा व्यक्ति के साथ संतोष की रिती है जेनरली सुखी व्यक्ति को है ना जिसको हम कहते ना कि उनके साथ संतोष ही होना होता है देखे ये सब जीने वाले मुद्धे हैं जी कर देखा जाता है परिवार में सहकारिता सुखी व्यक्ति के साथ देखाई गया है समाज में सहयोब होता है राष्टर में सुखी व्यक्ति को आश्वासंद रहता है अंतर राष्टर में समवर्धन होता है यानि ऐसे लोग बढ़े सुखी व्यक्ति बढ़े इस तरह से समवर्धन है दुखी व्यक्ति के साथ है कोई दुखी दिखते हैं तो हम व्यक्ति के स्तर पर दया भाव रखते हैं दुख दूर हो जाए ऐसा दया भाव परिवार में दुखी व्यक्ति है तो उसके लिए सेवा भाव है सबको पता है समाज में सहकार भाव है राष्ट्र में सहयोग भाव है और अंतरराष्ट में परिश्करण भाव है यानि दुख का निराकरण हो इस तरह से व्यक्ति परिवार समाज राष्ट अंतरराष्ट में आज का जो स्थिती बाबजी ने कहा पुन्यात्मा पापात्मा सुखी और दुखी दिखता है तब इसमें अपना क्या कारेकरम बना द पापात्मा और जो दुखी व्यक्ति फिर धिरे धिरे दुख का निराकरण नहीं होने से तो इसका एक कोरिलेशन हम दिख सकते हैं तो इस प्रकार से है कि नहीं तो सुखी व्यक्ति यानि ये पुन्यशील होना यानि उपकार भाव में आना और इस प्रकार से इनका अधिक क्म जीवन में कोई मूल्य तथा कार्यक्रम सिद्ध नहीं होता कार्यक्रम विहिन मानव नहीं है कार्यक्रम ही कर्म है कर्म मातर विकास एवं जागुरूती के लिए सहयक है रास या विकास की ओर गतिशिल न हो ऐसी कोई एकाई जड़ चतन्यात्मक प्रकृती में नहीं ज्ञान विवेग और विज्ञान ही जागृती की पूर्णता के लिए एक मात्र आधार है ऐसी ख्षमता से संपन्न होने के लिए परिश्कृत कर्मों में प्रवर्तन है यही मानव की पांचो स्थीतियां एवं चारोrea आयामं में वर्तनिय है पांचो स्थीतिय सपष्ट हो गई चार आया मानव में अनुभव विचार व्यवहार और व्यवसायत तो भाई और भेनों हम लोग यहाँ रुकते हैं 11 बचरे हैं आगे हम अध्याय में यथार्त विहिन अंतरराष्ट्र समाधान विहिन कारेक्रम एवं कोश विहिन व्यवस्था धर्मपतित निश्चे विहिन समाज सच्चरित्र रहित कुटुम्ब सदाचरण से रिक्त व्यक्ति सतत चिंता तूर है तो अब एसी चिंताओं को अभी बाबाजी ने विश्चलेशन किया है वैसे चिंताओं से कैसे मुक्त हुआ जा सकता है उसकी कर्मदर्शन के माध्यम से उपायोजना आगे क्या ध्याय में हैं धन्यवाद देता हूं आप सबको बहरे से इस प्रस्तुति के साथ आप बने रह है और जो प्रेणाय मुझे कल से मिल रही है जो अप्रिसेशन मिल रहा है मैं सब का दिल से धन्यवाद देता हूं इस चैनल के जो और्गनाइजर है उन सभी मित्रों मेरा नमस्ते हम दो पर में साड़ी तीन बजे पुरुष्ठ पंदरा से शुरू करेंगे आशा करता हूं यह सत्राब के लिए उपयोगी रहा होगा मेरे लिए भी रहा है नमस्ते थैंक शास्त्रा देहन के बिना सत्यकामना एवं प्रवरुष्ठ और पिछला जो हमारा चर्चा था उस चर्चा में वर्तमान के मानव चार प्रकार से गड़ने हैं तो वो चार प्रकार और पांच स जो व्यभार की रीती अपनाई जाती रही है उस पर एक विशलेशन यहां बाबाजी ने प्रस्तुत किया उस विशलेशन को हम लोग पढ़ रहे थे तो सब लोग जूड़ गए हों तो हम आगे बढ़ें ग्यारा है भी क्यारा हैं त्रेरा कि ठीक है शुरू करते हैं पढ़ लेते हैं तब तक कुछ लोग आएंगे तो मैं आगे पठन शुरू करता हूं समाज एवं सामाजिक्ता के बिना मानव जीवन में कोई मूल्य तथा कारेक्रम सिद्ध नहीं होता कारेक्रम विहीन मानव नहीं है कारेक्रम ही कर्म है कर्म मात्र रास या विकास एवं जागरूती के लिए सहायक है रास या विकास की ओर गतिशील न हो ऐसी कोई इकाई जड़ चैतरन्यात्मक प्रकृती में नहीं है ज्ञान, विवेक और विज्ञान ही जागरूती की पूर्णता के लिए एक मात्र आधार है ऐसी क्षमता से संपन्न होने के लिए परिश्कृत कर्मों में प्रवर्तन है यही मानव की पांचो स्थितिया एवं चारो आयामों में वर्तनिया है तो ज्ञान, विवेक विज्ञान ही जागरूती की पूर्णता के लिए आधार है और ऐसी क्षमता संपन्न होने के लिए परिश्कृत कर्मों में प्रवर्तन है तो यहाँ कर्मों को परिश्कृत होना और उसमें प्रवर्तन होना यही मानव की पांचो स्थितियों एवं चारो आयामों में वर्तनिया है अब जो अगला पैरेग्राफ है वहाँ जो रिक्तताएं हैं उन रिक्तताओं पर ध्यान जैसे यथार्थ दर्शन विहिन अंतरराष्ट्र समाधान विहिन कारेक्रम एवं कोश विहिन व्यवस्था दर्म पतित निश्चरेइन समाज सचर रहित कुटुम्ब सदाचरण से रिक्त व्यक्ती सतच चिन्तातूर है तो एक सुत्र यहाँ याद आता है कि कैसा हमारा वस्तुस्तिती है ब्रह्मिन स्तिती में भूद काल की पीड़ा भविश्य की चिन्ता और वर्तमान से विरोध तो यह जो चिन्ताएं हैं इन चिन्ताओं का चिन्ताओं से मुक्ती जो यह रिक्तता है इस रिक्तता को भरने से चिन्ताओं की मुक्ती है धर्म का प्रत्यक्ष भूभी सामाजिक्ता है यही संस्कृती वो सभ्यता है मानव सहच परसपरता में निर्विशमता के लिए ही संस्कार, संस्कृती वो सभ्यता की आनिवार्यता है यही उपादेयता भी है तो इन दो लाइनों में धर्म का प्रत्यक्ष रूफी सामाजिकता है धर्म का आर्थ यहां पर सर्वतो मुखी समाधान जो पाँच आयामों में है उनदोरादू, शिक्षा संसकार, स्वास्थय संयम, उत्पादन कारिय, विनिमय कोश और न्याय सुरक्षा तो ये जो सर्वतों मुखी समाधान इन पांच आयामों में हैं यही सामाजिक्ता का प्रत्यक्षय रूप है और यही संस्कृति और सभ्यता है मानव सहच परस परताओं में निर्विशमता के लिए ही संस्कार संस्कृति वो सभ्यता की अनिवार्यत है यही उपादेयता भी है तो जो भाई पीछे संस्कृति सभ्यता के डिस्कृशन में होंगे तो क्यूं अवश्चक है संस्कृति की तो यहाँ एक ध्यान आ रहा है कि मानव सहच परसपरता में निरविशमता के लिए ही संसकार यह जो विशमता है यह जो दूरी है तीन चार मुद्दे यहाँ जो याद आते हैं जिस पर हमें काम करना है वो है स्त्री पुरुष समानता अपना पराया से मुक्ती और गरीबी अमेरी में जो संतुलन है यह जो विशमता है और उबज इस तरह से अपनी चर्चा हो रही थी कि जो समुदायवाद है तो समुदायवाद में क्या मुद्दा है तो कुछ लोग विशेश हैं कुछ सामानी तो समुदाय चेत्रा में कुछ विशेश कुछ सामानी इस तरह से यह जो दरी है यह विशमता है तो यह विशमता निकल कर परस पर सहस्तित्व होना यह स्कार होना इस अर्थ में संस्कृ प्रति व सब्यता की आनिवार्यता है यही उपादेता भी है समगरता के प्रति रहस्य विहीं दर्शन को धारण करने में असमर्थ अंतर राष्ट्र सत्यता के सरक्षण में एवं समवर्धन प्रक्रिया में असमर्थ व्यवस्था सत्यता का प्रचार करने में असमर्थ समाज सत्यता का अनुसरन करने में असमर्थ परिवार और सत्यता पूर्ण आचरन करने में असमर्थ व्यक्ति गोर कलेश से पीडि थे यह देखा गया है तो जागरूत व्यक्ति ने जिस तरह से यह समिक्षित किया तो अब यही मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर हमको काम करना है तो एक-एक मुद्दे पर जैसा-जैसा हमारा सूचना है समगरता की सूचना मैं पुना दोरा दूँ समगरता की सूचना है कि ये अस्तित्व अस्तितों में चार अवस्था चार पद होना रहना यह समगरता है तो ऐसे समगरता के प्रति हम जानकार होना यह और इस दर्शन को धरण करना में समर्थ अंतरराष्ट सत्यता जैसे वस्तुगज सत्य वस्तु स्तिती सत्य सत्य रुपी सत्यता के सरक्षन में एवं समर्धन प्रक्रिया में समर्थ व्यवस्था जिसे राष्टर भी कहा जारा है सत्यता का प्रचार करने में समर्थ समाज सत्यता का अनुसरन करने में समर्थ परिवार और सत्यता पूर्ण आचरन करने में समर्थ व्यक्ति ये मुद्दे हैं हमारे काम करने के लिए तो जहां कर्म ही कार्यक्रम है तो जो कर्म कार्यक्रम है तो इस प्रकार से हम कार्यक्रमों को बान रखते हैं अपनी दिने चर्या और जमन शैली को इस तरह से हम तयार कर सकते हैं ये एक उपाय योजना यहां पर स्पष्ट हो रही है अब ये कैसे संभव होगा उसके बारे में आगे दिया है अवकाश से अधिक आवशक्ताओं को अपनाने से ही समस्त प्रकार की दुश प्रवृतियां प्रभावशी होती है ये प्रधान्ता शोशन प्रूप में होती है जो स्वव पर हानी कारक होती है ऐसा क्यों हुआ उसका कारणिया अब आवकाश क्या है तन, मन, धन, रुपी, साधन ही आवकाश है अब ये आवकाश क्या है तब आवकाश इस तरह से स्पष्ठ होता है कि पूर्णता में गरभीत होने के कारण हम सभी को एक अनुकूल परिस्थिती अस्तित्व सहच उपलब्द है और ऐसे अनुकूल परिस्थिती में स्वयम की क्रियाश शीलता है हर इकाई के लिए संभावना है और जो संभावनाए है वह तन, मन, धन, रुपी, साधन के रुप में ये संभावना इस अर्थ में यहां अवकाश शब्द का प्रयोग दिखता है अवशक्ता में अपवे समाही थे तो इस प्रकार से अब ये जो साधन है इसमें संभावशक्ताओं को हम पहचानते हैं असंभावशक्ता के लिए साधन कम ही पड़ता है और असंभावशक्ता में अपवे समाही थे तो जो जिसका अपवे करेगा वह उससे वंचित हो जाएगा ये भी दिखता है मानव के लिए मानवियता ही संभावशक्ता का सूत्र है क्रिया में होने से अस्तित्व सहज अनुकूल परिस्तितियां को आवकाश के रूप में बाबाजी इंगित कर रहे हैं क्रिया में न आने वाले आश्वासन ये एक और ध्याना कर्शन है क्रिया में न आने वाले आश्वासन योग्यता से अधिक अधिकार सिधान्त विहिन शास्त्र आधार विहिन दिशा विहिन आचरन ये सब क्लेश कारक है तो चिंताओं से प्रारंब करते हुए और ये कैसा स्थिती है वो स्थिती की एक सटिक समिक्षा हम सब के ध्याना कर्शन के लिए वो प्रस्तुत कर रहे हैं जिस पर हमें ध्यान देना है तो मैं दोहरा दूँ क्रियामेन आने वाले आश्वासन योग्यता से अधिक अधिक आचरन ये सब क्लेश के कारण है विधी के आधार तीन प्रकार से गण्ये हैं सत्याधार, कर्माधार और विशर्न योग के शास्त्र के आधार पर जो विधी विधान है उसे मानों को सुख शान्ती, संतोष एवं आनंद की उपलवधी है जो मानवियता तथा आति मानवियता सहज वैभव सूत्र है पुना दोरादों, सत्याधार को स्पष्ट करने योग के शास्त्र के आधार पर जो विधी विधान है उससे अब यहाँ विधी का मतलब है आचार सहीता सामान्य सुरूप दे रहा हूँ गम हो इसका वित्याधार को स्पष्ट करने योग्य शास्त्र उसके अधार पर जो विधी विधान है उससे मानव को सुख शांती संतोष आनन्द की उपलब्दी है जो मानवियता तथा अति मानवियता सहजवय दोसूत्र है इस प्रकार से जो हम शास्त्र ध्यान कर रहे हैं उसे हमें ये उपलब्दिया होने पर हमारा विश्वास स्थिर होना ये जाँचना सत्यता पर आधारित विधी विधान एवर नीती ही अंतर राष्ट्रियता की एकात्मता है यही परस्पर राज्य राष्ट्रों की एक सूत्रता सहस्तितो पूर्ण है यही व्यक्ति समुदाय वर्गवाद से मुक्त मानव जीवन का प्रत्यक्ष रूप है इसे थोड़ा सा स्पष्ठ होने की अवशक्ता सत्यता पर अधरित यानि वस्तुगत सत्य वस्तुस्थिती सत्य वस्तुगत सत्य और स्तिती सत्य यह सत्यता का स्वरूपे तब वस्तुस्थिती सत्य होना वस्तुगत सत्य स्पष्ठ होना यानि इकाई का रूप गुण स्वभाव दर्म स्पष्ट होना और स्थिति सत्य स्पष्ट होना कि तीनों में इस पश्ट होने पर इस अधार पर जो विधीOWN एबन नीती रहा अंतरराश्ट्रिय एकात्मता हैं और एसे रहे अंतरराश्ट्र में ही यहां दिया है व्यक्ति समुदाय वर्गवाद से मुक्त मानव जीवन का प्रत्यक्ष रूम है अब इस अधार पर जो इसके पूर्व में जो समिक्षा हमारे सामने लाया कि यधार्थ विहिन अंतर राष्ट्र तब यहां सत्यता पर अधारित विधी विधान और नीती यह अंतर राष्ट्र रहे दूसरा यानि यह सत्याधार हुआ दूसरा स्तिती है कर्माधार पर निर्धारित विधी विधान संपन व्यवस्था प्रक्रिया में स्वपर लाभालाब मुक्त विनिमे होता है यह वर्गवावना से मुक्त नहीं है यह ध्यान देने का मुद्धा है अब कर्माधार पर निर्धारित विधी विधान यानि कर्म प्रधान विधी से विधी विधान संपन कोई वेवस्था प्रक्रिया है जिसमें स्वपर लाभालाब मुक्तविनी में होता है हो सकता है पर इसमें वर्ग भावना बनी रहेगी अब यह वर्ग भावना की इसा धा वर्ग भावना से मुक्त नहीं होगा तो इसलिए सत्याधार ही वर्ग भावना से मुक्त होने का आधार दिखता है तिसरा दिया विशे आधार पर आधारित विधी विधान संपन्न शासन प्रक्रिया में स्वपर लाभानी होती है इससे समाज की कोई वेक्ष्या नहीं है समुदाई ही इसकी सीमा है तब अब हमें स्पष्ट होना है कर्म दर्शन में ये स्पष्टता की सत्याधार आधारित विधिविधान कर्माधार पर आधारित विधिविधान विशयाधार आधारित विधिविधान अब इसमें क्या क्या है आगे अंतर राष्ट्रिय एकात्मता, परसपर राष्ट्रों में एक सुत्रता, कर्माधार में व्यवस्था प्रक्रिया और विशाधार में शासन प्रक्रिया ये तो मुझे लगता है Self-Explanatory है विशे आधार पर आधारित वीदी विदान संपन शासन प्रक्रिया इसमें कम ज़्यादा लगा ही रहता है गरीबी या मेरी इसी की देन है ये जितनी असामानत आएं हैं जो अभी हमें दिखती हैं ये सब की सी की देन है इसलिए समुदाई ही इसकी सीमा है जिसमें समाज की कोई व्यक्या नहीं मिलती अब आगे विवेक पूर्ण विचार उपासना इच्छा सहित किया गया प्रत्य कर्म सभी स्तर पर श्रेयसकर है श्रेयसकर का मतलब है सभी के लिए उपलब्द है तब पुनह अब उपाय ये कुछ स्पष्ट और गहरे उपाय प्रारम्भ हो रहे हैं इसको हम लोग दीरे दीरे देखेंगे दर्शन क्षमता जागुरुती पर जागुरुती आकांग्षा एवं आचरन पर आकांग्षा एवं आचरन शिक्षा एवं अध्यन पर शिक्षा एवं अध्यन व्यवस्था पर व्यवस्था दर्शन क्षमता एवं समझदारी के आधार पर होना पाया जाता है अब दर्शन क्षमता क्या है दर्शनक््षमता है वास्थविक्ताओं को अस्तित्व सहज वास्त्विक्ताओं को देखने पहचानने की ख्षबता जानना मानना पहचानना निर्वाह करने की ख्षबता तो दर्शन, क्षमता एवं समझधारी यह आधार होने से यह विवस्था का आधार बनता है क्योंकि जैसा दर्शन है वैसा समझ है तो जिस तरह से हम देखते हैं, समझते हैं तो अभी दर्शन में हमने दृष्य देखा इस दृष्य को देखने के लिए दृष्टी और ऐसी दृष्टी कसित होना छे प्रकार की दृष्टी प्रिये हितलाब, न्याएधर्मसत्य तो वास्तविक ताओं के जो मूल नियम है नियन्त्रण है, संतुलन है और न्याएधर्मसत्य है ये हम देख पाना, समझ पाना और उस अधार पर हमारा समझदारी सजना यही व्यवस्था का अधार बनता है ऐसा व्यवस्था का अधार से शिक्षा एवं अध्यन सुलब है, सुगम है ऐसे शिक्षा और अध्यन से आचरण एवं आकांग्शाओं को प्रकट होना सुलब है और ऐसे आचरण और आकांग्शा का प्रकटन ही जागरूती है और ऐसे जागरूती से ही मानव की दर्शन शमता है ना प्रमानित होती है ठीक बात है, इस रूप में ग्यानानुकूल यतन, अब करना क्या है? ग्यानानुकूल यतन, यतन यानि अपने प्रेतन, यतनानुकूल कारिय, कारियानुकूल फ्ल परिणाम, फ्ल परिणाम के अनुकूल अनुभो, अनुभो अनुकूल में ग्यान स्पष्ट हुआ है, जो प प्रयास दिखता है, तीन प्रकार के कर्म फोलों को पाने के लिए मानव आध्यानत काषय करता है, स्वार्थ, परार्थ, परमार्थ के लक्ष बेच से संपूर्ण कर्म संपन्न होते हैं, अब यहां मद्यस दर्शन के संदर्व आ रहे हैं पूरा संदर्व ही मद्यस दर्शन है पर मद्यस दर्शन का जो कोर संदर्व है वो यहां पर आ रहा है मैं आपको मद्यस दर्शन की परिभाशा यहां पर सुनाता हूँ इस आधार पर यह विशलेशन अमरे लिए समझने में कुछ आसानी होगी मद्यस्थ दर्शन सहस्तित्व में मद्यस्थ सत्था, मद्यस्थ क्रिया, मद्यस्थ बल, मद्यस्थ जीवन का अध्ययन एवं सूत्र व्याक्या तो मद्यस्थ सत्था, मद्यस्थ क्रिया, मद्यस्थ बल, मद्यस्थ जीवन का अध्ययन एवं सूत्र व्याक्या तात्वीक रूप में मद्यस्थ सत्था, मद्यस्थ क्रिया, मद्यस्थ बल, मद्यस्थ शक्ति, मद्यस्थ जीवन का सूत्र व्याक्या मद्यस्थ अस्तितों में संपुर्ण आवेशों को सामान्य बनाने और आवेशों से निश्प्रभावित रहने का पूर्ण वैभव यह मद्यस्थ है दर्शन दर्शक दृष्टी के द्वारा स्विकार वो प्रतिबधता पूर्वक दृष्ष के साथ किया गए इसका निराकरण कैसा है मद्यस्थ बुद्धी योग में अब द्यान जा रहा हो तो मद्यस्थ बुद्धी योग में समबुद्धी सतकर्म में प्रवुरुत पाई जाती है संपूर्ण कर्म वैविध्यताएं मानवियता में सविरोधी स्थिती से मुक्त हो जाती है इसका प्रत्यक्ष साक्ष नियम्त रहका आचरण है प्रवुत पाई जाती है संपूर्ण कर्म वैविध्यताएं मानवियता में सविरोधी स्थिती से मुक्त हो जाती है अर्थार मानिवियता में सर्विरोधिस्तिती ये आवेशों से ही है और जो विकार हैं आवेश हैं तब मध्यस्थ बुद्धी योग में ये सारे आवेशों का होना निराकरण होना और इन आवेशों से निश्प्रभावित होने से जो वैविद्यत आएं हैं वो खतम होना और यही साक्ष है नियमत्रय का आचरण प्रमानित होता हुआ दिखता है प्रतेक योग और वियोगों में मूल्यों की प्रतिती एवं नियोजन पाया जाता है योग कार्थ मिलन वियोग कार्थ बिच्चड़ना तो मिलना और बिच्चड़ने में मूल्यों की प्रतिती एवं नियोजन पाया जाता है जो हमको सही मुल्य प्रतीत होता है तो हम उसमें नियोजित होते हैं जिसका मुल्य हमको नहीं लगता है उसमें हम वियोग हो जाते हैं तब ये दिखता है कि आस्तित्व में वियोग की कोई स्थिती मानों में नहीं है सारी चीजें संपूर्णता में स्पश्ट होने पर योग संयोगे स्थिति बनती है तो संयोग से भाव, भाव से क्रिया, क्रिया से संयोग यही सापेक्षता एवं व्यवहार क्रम चक्र है संयोग की परिभाशा है पूर्णता के अर्थ में मिलन सामाजिक मुल्यों का मिरधारन एवं निर्वाह करने की इक्षमता ने ही सामाजिकता पूर्ण असामाजिकता सहित व्यक्तित्व को सपष्ट किया है यही मानों के रास और विकास का परिचायक है उच्च और नीच प्रकार से परस्पर में भावक्रियाएं संपन्न होती हैं जिनसे ही उनके विकास का परिचे होता है उच्च भावपूर्ण परिवार सम मध्यस्थ संयोगपूर्ण समाज मद्यस्थ समयोग पूर्ण व्यवस्था तंत्र यवं व्यवाहार ही सर्वमंगल कारेक्रम है उच्य भावपूर्ण परिवार सम मद्यस्थ संयोगपूर्ण समाज मद्यस्थ सम योगपूर्ण व्यवस्था तंत्र एवं व्यवहार ही सर्वमंगल कारेक्रम है तो इसका ध्यान ये जा रहा है कि जो व्यवस्था तंत्र है इस व्यवस्था तंत्र में मध्यस्थ सम यह योग है और जो समाज है उसमें सम मध्यस्थ संयोग है और इसके आधार पर उच्य भावपूर्ण परिवार तो मुझे यहां यह द्यान चला जाता है उच्य भावपूर्ण परिवार का मतलब है जिन परिवारों में भावों की उच्यता समाधान समृद्धी के अर्थ में समझदारी को प्रमानित करने के अर्थ में भावपूर्ण ता और ऐसी भावपूर्ण परिवारों का जो एकत्री करण है वह है सम होना और ऐसा सम का जो लक्ष है वह है मध्यस्त और ऐसा सम्मध्यस्त संयोग सदैव समाज में बहने रहने का अर्थ है कि समाज में जागरुती के प्रती जागरुकता है और समाज जागरुती को पहचानता है और जागरुती के लिए प्रेड़ना देता है और ऐसी प्रेरित समाज को मध्यस्थ समयोग पूर्ण व्यवस्थातन जहां पर कि ऐसे अवसर और साधन उपलब्द होना जहां कि हर व्यक्ति जागृति को पा सके समझदारी को पा सके और ऐसे व्यवहार ही सर्वमंगल कारिक्रम है इस प्रकार से यह विश्लेशन स्पष्ठ होता है पुन्ह एक बार स्पष्ठ दर्शन क्षमता के बिना सतकर्म का निर्धार नहीं है दर्शन क्षमता ही सम विश्यम मध्यस्थ अभी हमने थोड़ी देर पहले मध्यस्थ दर्शन में मद्यस्थ सत्ता, मद्यस्थ जीवन, मद्यस्थ शक्ति, मद्यस्थ बल, इस आधार पर मद्यस्थ विचार, मद्यस्थ न्याय, ऐसा दर्शन शमता ही सम विशम मद्यस्थ क्रिया प्रक्रिया प्रयोजन का निर्णय करती है साथ ही आच्रण, व्यवहार, व्यवस्था एवं शिक्षा प्रनालिये पूर्णता स्थापित करती है व्यवहार के लिए ज्यान विवेक और विज्यान उत्पादन के लिए ज्यान सम्मत विवेक सम्मत और विवेक सम्मत विज्यान पुर्ण ज्यान अनिवारी है ऐसा ज्ञान प्रतेक जागरूत व्यक्ति की ख्यमता वह आवशक्ता के अनुसार प्रकट एवं व्यववरुत होना होता हुआ पाया जाता है तो भाई और बेनों मैं यहाँ पर व्यवहार की परिभाशा और विवेचना की परिभाशा यह थोड़ा सा यहां पर स्पष्ट करना चाहता हूँ यह एक मुझे लगा कि आधार बुथ परिभाशाएं हैं व्यवहार जो हम से नेरोज ही होता है व्यवहार से अलग मानों तो नहीं है जब तक मानव जीवित है तब तक मानव के साथ व्यवहार है ही तो व्यवहार क्या है और विवेचना क्या है इस प्रकार से हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं तो व्यवहार है ज्यान विवेक, विज्यान रूपी, समझदारी सहच प्रमान ये व्यवहार है मनुष्य की परसपरता में निहित मुल्यों का निर्वा यह विवहार है तो परसपरताओं में जो निहित मुल्य हैं मुल्यों की सुचना वापस एक बार हमें याद हो ना मानव मुल्य 6 और परिवार मुल्य 18 जीवन मुल्य 4 वस्तु मुल्य 2 ये सब का आदान प्रदान ये व्यवहार है तीसरा पॉइंट है इसमें व्यवहार में एक से अधिक होने पर या होने के लिए किया गया आदान प्रदान स्थापित संबंदों में निहित स्थापित मुल्यों में अनुभव सहित शिष्टता पूर्ण पधती से व्यवसाय मुल्य का उत्पादन उपयोग उपभोग एवं वितरण ये चार मुद्दों पर हमारा व्यवहार सजता है और ऐसे व्यवहार के लिए ज्ञान विवेक और विज्ञान उत्पादन के लिए ज्ञान सम्मत विवेक विवेक सम्मत विज्ञान पुर्ण ज्ञान अनिवारिय है ऐसा प्रत्य जाकृत व्यक्ति की शमता वो आवश्रत्ता के नुसार प्रकट एववरुत होना हुआ पाया जाता है व्यवहारिक मुल्यों का मिरधारण विवेचना पूर्वक ही होता है विवेचना है जीवन के अमरत्व शरीर के नश्वरत्व एवं व्यवहार के नियम के अनुसार है अब विवेचना क्या है तो विवेचना है अनेक दिशा कोण से परिक्षेंड पूर्वक समाधान कारित सूत्र लक्षको पहचानना विवेचना पूर्वक का अर्थ है लक्षकों पहचानना विश्लेशन सहित स्पष्ट करना तब हम अपने लक्षक पहचानने के लिए अनेक दिशा कोणों से परिक्षन पूर्वक समाधानकारित सुत्र सहय से हम लोग लक्षकों पहचानते हैं तब ऐसे व्यवहारिक मोल्यों का निर्धारण विवेचना पूर्वक होना तब ध्यान जा रहा है किस पश्ट दर्शन क्षमता से हमारे में क्या-क्या क्षमताईं प्रकट होती हैं उसमें एक तो है न निर्णय क्षमता दिया कि समव विशम मध्यस्थ क्रिया प्रक्रिया और प्रयोजन का निर्णय ये एक ख्षमता हमारे में आना और इस ख्षमता से हम आचरण व्यवहार व्यवस्था और शिक्षा प्रणाली में पूर्णता में स्थापित कर पाना फिर है ये विवेचना कर पाना और व्यवहार के लिए ज्ञान विवेक विज्ञान को स्पष्टता से समझ पाना और इस प्रकार से ये व्यवहार मुल्यों की निर्धारण हम कर पाना ये ऐसी ख्षमता है प्रकट होने लगना तो जितना जितना हमारा ध्यान ये सब मुद जीने के लिए आते हैं वैसे वैसे हमको हमारे शमताओं का परिचे होने लगता है व्यवाहरिक मुल्य मानविता के अर्थ में सार्थक होते हैं इस आधार पर नियम त्रह सिद्ध हुई है अब थोड़ा सा आगे बढ़ने के लिए एक और सटीक परिभाशा में सुनाना चाहता हूँ हम सभी लोग सामान्य तया एक दूसरे के उच्साहा वर्धन के लिए सकारात्मक शब का प्रयोग करते हैं सामान्य तया जब हमें कोई appreciation देना है तो हम कहेंगे हाँ बढ़िया यह सकारात्मक है तो मैं सकारात्मक की परिभाशा देता हूं तो सकारात्मक की परिभाशा है जागरूती बोध वो प्रमानित होने योग्य ऐसा हमें पहचानने में आता है कोई व्यभार कारिय तब हम कह नहीं करने हैं सकारात्मक का अश्क कारता है जय साग्रुती बोधां हो प्रमानित उने योग कोई कार्य वेभार है कोई इसस्पष्टता और कोई दर्शन वह जाग्रुती बोधान प्रमादित होने के देता है वो अल्ला स्वरूप हम कहते हैं हाँ हमारे में सकारात्मकता का ध्यान जा रहा है यानि हम सकार रहे है और दूसरा दिया है विधी सम्मत तो अब जब भी कभी हम किसी को सकारात्मक कहेंगे तो अब जागरुती बोधो प्रमानित होने योग्य होने पर अपना ध्यान चला जाएगा जिससे की हमारा focus clear रहेगा कि हम कौन से मुद्वों को सकारना है और कौन से मुद्वों को हमें नकारना है स्वभाविक है इसी से विदी निशेत तै होना जो जागरूती के लिए योग्य नहीं है वह अनावश्य नकारने योग्य है और जो जागरूती के लिए सटीक है सही है वह योग्य है और वह सकारात्मक है तब आगे मानव सहज परसपरता में किया गया आचरन एवं निर्वाह सहस्तित्व विदी से सार्थक तथा अस्तित्व विदी से असार्थक एवं समस्या है अभी बात हुई तब जब भी कभी सार्थक हुआ अब सार्थक ताकि पहचान तन मन धन का उपयोग सदूपयोग और प्रयोजे नहीं था एक सरल सुत्र समझ में आ रहा है यकिनि वो सार्थक होना आगे यथार्थक ज्यान क्षमता का प्रत्यक्ष रूफ ही मानवियता पूर्ण आचरण है अभी यथार्थ ज्यान की बात थी तो यथार्थ ज्यान कैसे समझ में आता है तो उसका मानवियता पूर्ण आचरण ये जैसे जैसे हम पहचान पाते हैं वैसे वैसे यथार्थ ज्यान क्षमता में हम काम करने लगते हैं समझने की क्षमता ही परसपरता में ग्यान सहज उद्गाठन है ये तो एक और सुंदर सटिक सूत्र है हम लोग एक दूसरे की समझने की क्षमता जो परसपरता में एक दूसरे को समझना यही ज्यान सहज उद्गाटन है कितना सुंदर, सटिक और सुक्ष्म मुद्दा है अभ्यास में हमारा ध्यान जाना कि क्या मैं समझ रहा हूं परस्परता में क्या हम एक दूसरे को समझ रहे हैं अब यह समझने की ग्षमता क्या है समझने की क्षमता व्यंजनियता है इकाई की मूल व्यंजनियता सत्ता में संप्रुक्तता ही है संप्रुक्तता की अनुभूती ही पूर्ण व्यंजनियता है चैतन्य इकाई की व्यंजनिय क्षमता में गुनात्मक परिमार्जन ही संसकार है यही दर्शनक्षमता एवं अनभोक्षमता है अब थोड़ा गहरा लेके जा रहे है किस पष्ट दर्शनक्षमता दर्शनक्षमता अब ये दर्शनक्षमता ये क्या प्रक्रिया है तो ये प्रक्रिया है व्यंजनियता इसके आगे जो पुस्तक है मानव अभ्यास दर्शन ये मानव अभ्यास दर्शन पूरा का पूरा व्यंजनियता पर अधारित कैसे हमारे में व्यंजनाएं होती है अब व्यंजना की यहां परिभाशा है मूल्य एवं क्रिया संकेत ग्रहन क्षमता इतनी चानकारी हमें हो गई है कि अस्तित्व की जो इकाईयां है हर इकाईया मौलिक है हर इकाईय का मूल्य है हर इकाईय व्यवस्था में भागिदार है और मूल्य है और वो क्रिया कर रही है तो ऐसे मूल्य क्रियाओं के संकेत है आगे कर्मदर्शन में ही यहां पर आएगा संकोचन प्रसारण तो मौलिक रूप में संकोचन प्रसारण यह संकेत और यह संकेत परमाणवी स्थिति में संकोचन प्रसारण है ना और यही संकोचन प्रसारण आगे पहचानना निर्वाह करना और मानव में जो गतियां है कमपनात्मक गती और इस कमपनात्मक गती रुपी जो स्पंदन इस स्पंदन को हम परावर्तन, प्रत्यावर्तन, स्थिती गती, बलशक्ती इस रुप में हम पहचानते हैं तो इसका मतलब है कि मानव में जो क्रियाएं हैं मानव का जो मूल्य है और जो क्रियाएं हैं ऐसे हम परसपरता में हम पहचानने लगते हैं तो हमें मानव व्यंजित होने लगता है, स्पष्ट होने लगता है, यही समझने की क्षमता ही व्यंजनियता है, और इसमें व्यंजनियता सत्ता में संप्रुक्तता ऐसा यहां पर स्पष्ट हो रहा है, तो चैतन्य इकाई की व्यंजनिय क्षमता में गुणात्मक परिमारजन ही संसकार है अभी जो वेंजना होती है सामानितया रूप और गुण की वेंजना है सभाव धर्म वेंजित हो पाना ये कहे सकते हैं गुणात्मक परिमारजन ही संसकार है और यही दर्शन क्षमता एवं अनुभो क्षमता अब इसमें क्या-क्या दो सत्य में आनुभो प्रसित्य सत्य की सूचना है हमें परिमान और सीमा अब यह क्या चीज़ है तो परिमान है सीमा सीमा का प्रमाने भी इकाई है उस इकाई की सीमा है अब यह सीमा क्या है कहां दिखती है तो यह सीमा है कि सत्ता में वस्तु सभी और से सीमित है और इस इकाई की जो धर्मियत आ है वह उसकी सीमा है तो पदार्थ अवस्था, प्रान अवस्था, जीव अवस्था और ज्यान अवस्था कि समस्त इकाईयां ये सभी और से सत्ता में घिरी होने से हमें इकाई की सीमा समझ में आती है और उस सीमा से हम इकाई का परिमान का दर्शन करते हैं और सत्य में अनुभो प्रसिद्ध है व्यंजनियताक शमता क्रम ही जागरुती क्रम और जागरती को प्रकट करता है अब आगे मानव दर्शक वद्रुष्य सहस्तित्वर रूप में प्रकट वर्तमान है यही दर्शन प्रिष्ट वुमी है दर्शक की हमें सूचना है मानव के रूप में दृष्य सहस्तितो के रूप में प्रकट वर्तमान है हर पल हर क्षन हम उसको देख रहे हैं अर आवस्था चार आवस्थाओं का अंतर संबंद अंतरसंबंध में क्रिया और यह क्रिया शीलता से एक व्यवस्था जो नित्य प्रकटन में है यही वर्तमान है यही पृष्ट भूमी है यही दर्शन की पृष्ट भूमी है प्रकटन को प्रमानित करने के लिए दर्शक का रहना आनिवारिय है दर्शक ही वेंजनियक शमता से प्रतिष्ठी थे अभी थोड़ी देर पहले चर्चा हुई प्रकृती अनंत इकाईयों का समू है यही दृष्य राशी है राशी का मतलब बहुत सारी इकाईयां होना यह द कि हमारी अपनी जागरूती के स्थिती के अनुरूप हम दर्शक हैं मानव जीवन का अध्यानत कारेकरम एवं आचार तीन प्रकार से गण्ये है सत्याचार लोकाचार और विशेयाचार यह क्रम से उत्तम मद्यम एवं आधम की परिगणना में है ये स्वयम स्पष्ट है मानवियता पूर्ण आचरण ही आवधारना सहच प्रमान है आवधारना ही निवरुत्ती में प्रमानी थेवती है निवरुत्ती ही समवेग वविवेग अब यहाँ उपायोजना है और अनुभूती है कि मानवियता पूर्ण आचरन ही अवधारना सहच प्रमान है रहस्यमुक्ति अध्याय में अवधारना पर काफी सारी चर्चा हुई है तो अवधारना स्पष्ट हो गया होगा तो सामान्य रूप में यही कहूंगा अभी सहस्तित्व की सूचना को समग्र सूचना को हम आवधारणा के रूप में ले सकते हैं तो सहस्तित्व आवधारणा ऐसी आवधारणा ही निवरुत्ती का मतलब है निवुरुत्ती का मतलब है हम बंधन मुक्त या स्वानुशासित और स्वतंत्र ये प्रमानित होती है ऐसे निवुरुत्ती ही कारण बनती है सम्वेग व विवेग और सम्वेग व विवेग ही अनुगमन व अनुसरन अनुगमन का आर्थ है परंपरा के रूप में अनुकर्णिय गती या अनुकर्णिय गती तो सम्वेग वो विवेग ही अनुगमन वो अनुसरण अनुगमन वो अनुसरण ही उद्घाटन उदगाटन ही प्रकटन प्रकटन ही प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष ही प्रमान प्रमान ही अनुभूती अनुभूती ही क्षमता योग्यता और पात्रता क्षमता योग्यता पात्रता ही स्थितिवत्ता स्थितिवत्ता ही विभव विभाव ही वैभाव और वैभाव ही आचरण है तब यहां अब दर्शनक्षमता होना और दर्शनक्षमता से अवधारणा हाना और ऐसे अवधारणा मानवियता पूर्णा आचरण में प्रकट होना और फ़लस्वरूप, समवेग विवेग, समवेग विवेग के रूप में अनुगमन, यानि आवधरना होने से मानवीय परमपरा का डिजाइन या स्वरूप स्पष्ट होना और हम परंपरा में अनुकरणिय गती के लिए हम आगे बढ़ना यहाँ अनुगमन है अनुसरण है नियमों का अनुसरण और अनुगमन और नियमों का अनुसरण से उद्घाटन और इस तरह से हमारा स्थिती वत्ता रुपी वैभो स्थिती वत्ता का मतलब है हम मानव इकाई स्थिती क्रिया भी है गती क्रिया भी है तो मानव इकाई का जो स्थिती होना अनुभव की स्थिती होना याने एक शमता सिद्ध होना ये स्थिती वत्ता है यही विभव और यही वैभव है तो इस प्रकार से मानवियता पूर्ण आचरण ही वैभ हो है यह यहाँ पर स्पष्ट हुआ दृष्टा पद ही दर्शन क्षमता का प्रतिरूप है और व्यवहार उसके अनुरूप है अब यह प्रतिरूप और अनुरूप यह काफी मुद्दे परंपरा में आए हैं अब यहाँ पर प्रतिरूप को कह रहे हैं दर्श्टा पद की दर्शन क्षमता का प्रतिरूप और व्यवहार उसके अनुरूप है जो प्रसिद्ध है चोटा सा द्यानाकर्शन हमारे लिए आ रहा है विचार के अभाव में शरीर द्वारा कोई कारे वेभार सिद्ध नहीं होता या प्रत्यक्ष नहीं होता इससे स्पष्ट हो जाता है कि शरीर द्वारा किये जाने वाले संपुर्ण क्रियापलों क्रियाकलाब के मूल में विचार ही है शरीर विचार नहीं है यह विचार को प्रसारीत करने का माध्यम है इस निशकर्ष से विचार शरीर से अतिरिक्त है और यह चैतन्य क्रिया है तब ऐसे दर्शनक्षमता से हमें यह स्पष्ट होना कि विचार मूल रूप में क्या चीज है तो विचार मूल रूप में चैतन्य क्रिया है और ये शरीर से अतिरिक्त क्रिया है इस प्रकार जो सुभबात आ रही थी कि जागुरूत वपन और सुशुप्ति में क्या होना काईक वाचिक मानसिक क्रिया में क्या अंतरभूत होना तो ये एक अभ्यास कि विचार चैतन्य क्रिया है इस पर हमारा ध्यान चला जाना वैचारिक शमता मानव की पांचो स्थितियों में है जो पांच स्थितिया भी हमने चर्चा किया इसलिए सर्व मानव में शमता समान है वैचारिक शमता के परिमार्जन है तू सत्मार्ग एवं शुभकारी योगा भ्यास प्रसित है चेतना विकास मुल्य शिक्षा पूर्वक संस्कार में गुणात्मिक परिवर्तन है यही सर्व शुभकारी है पुना यही वैचारिक शमता है यह क्रम मानवियता तथा अति मानवियता पूर्ण आचरणों से संपन होने तक परिपूर्ण व्यवस्था है यह नियमत्रय के पालन अनुसरन एवं अनुशीलन पूर्वक सफल है अन्यथा असफल है यहाँ अनुशिलन का मतलब है प्रमानित होने के लिए स्पष्ट होना यह अनुशिलन है नियमत्रे का पालन अनुसरन अनुसरन का अर्थस्पष्ट है यानि नियमत्रे जो सुबह से चर्चा रही थी बौधिक नियम प्राकृतिक नियम सामाजिक नियम तो ऐसी वैचारिक श शिक्षा और व्यवस्था में हम मानव एक दूसरे के साथ परस परताओं में योगा भ्यास प्रसित है इसी को कहा चेतना विकास मुल्य शिक्षा पूर्वग संसकार में गुणात्मक परिवर्तन है यही सर्वशुभकारी है पुना यही वैचारिक शमता है तो विचार के आधार पर मानवियता और अतिमानवियता पूर्ण आचरणों से संपन्न होने तक परिपूर्ण व्यवस्था में होना यही योगा भ्यास ह इसमें दिया ही है योगा अभ्यास मिलन का अभ्यास मिलन के अनंतर स्विकृती जीवन जागृती के रूप में और विकृती अमानवियता के रूप में दृष्टव्य है अब ऐसा योगा अभ्यास जिसमें वैचारिक शमता का परिमार्जन होना ऐसे मिलन के अनंतर जीवन में स्विकृती होना स्वभाविक है प्रत्यक मानव प्रभुत्यता के लिए प्रयास है प्रभुत्यता का प्रत्यक शरूप ही मानवयता पूर्वक ही व्यवस्था पूर्वक वैभाव है जो पूर्ण है पूर्ण का मतलब है हर मानों की शमता पात्रता और योग्यता यानि पात्रता विकसित होना योग्यता विकसित होना पात्रता का आर्थ है ग्रहन क्रिया योग्यता का आर्थ है अभिव्यक्त क्रिया ऐसा पात्रता और योग्यता को होना यानि शमता जो की वह पूर्ण विवस्था जहां पर यह सारी शमताई विकसित होने को कहेंगे पूर्ण विवस्था जीवन का कारेक्रम ही कर्म है यही आच्रण है सम्रुद्धी कला और बोध के लिए आच्रण मानवियता पूर्ण मानव मानव में पाया जाता है अब ये कैसे पहचाने तो मानवियता पूर्ण मानव में समुरुद्धी कला और बोध के लिए आचरण पाया जाता है सत्य बोध एवं सहजता के लिए आचरण मानवियता एवं दिवे मानवियता पूर्ण मानव में प्रत्यक्ष है जो उनका स्वभाव है अब यहां से सानिध्य प्रारंब होता है कि यह जो योगाभ्यास कहा यह जो मिलन है यह मिलन में हम क्या देखते हैं तो जागरूत मानव का मानवियता पूर्ण आचरण जो की प्रत्यक्ष है जो उनका स्वभाव है उस स्वभाव में से हमारे में सानिध्य होना मानव के लिए मानवियता एवं आति मानवियता पुर्ण आचरण ही नितान तोप्योगी एवं आवश्यक है तो एक सहियत, अनुभूती, एक प्रस्ताव ऐसा दिया कि मानव के लिए मानवियता एवं आति मानवियता पूर्णा आचरण ही नितान तूपयों की एवं आवश्यक है तो अब हमें सोचना है मानव की पांचो स्थितियां परस पर पूरक है इनकी एक सुत्रता ही अखंड सामाजिकता है यह नियम च्रय पालन होने से, सामान्य होने से है प्रत्यक अविश्कार एवं अनुसंधान व्यक्ती मुलक उदगाटन है यह शिक्षा एवं प्रक्चार के मात्यम से सर्वसुलव हो जाता है यही सर्वसामान्निकरण प्रक्रिया है आपका ध्यान जा रहा होगा सुबह हमने आविश्कार और अनुसंधान पर अच्छी चर्चा की यह शिक्षा एवं प्रचार के माध्यम से सर्वसुलब हो जाता है यही सर्वसामान्निकरण प्रक्रिया है यानि सभी को उपलब्द हो तो जिस प्रकार से यह जो कारेक्रम अभी हो रहा है और आने को जगा पर हो रहा होगा तो जिस प्रकार से सरलता से सादगी से इन दर्शनों की पुस्तकों को पठन पूर्वक उसके जो विशलेशन है सामान विशलेशन जिससे की सुनने वाले का उस पर ध्यान चला जाए और वह इस तरह से जीने के लिए समझने के लिए प्रेणा बने इस रुप में यह प्रचा मुझे भी अच्छा भाव मेरे में भी विकसित हो रहा है तो मैं धन्यवाद देता हूं सभी सुनने वालों को और इसके आयोजन करताओं को भी जिसका विभव एवं वैभव है उसी का अविश्कार है क्योंकि उसके पहले उसका स्पष्ट ग्यान मानव कोटी में था ही नह में अर्थाथ सन 2000 से पहले जो समझ मानव समुदायों में रहा उसकी तुलना में मध्यस्त दर्शन आविश्कार अनुसंधान है सहस्तित्व में से के लिए प्रकटन ही आविश्कार है आविश्कार की सामान्य करण प्रक्री या ही शिक्षा यही चेतना विकास मुल्य शिक्षा है सुबह के चर्च आपके स्मरण में हो मानव के लिए जितना उन्नत आवकाश है उतना ही बतन के लिए भी आवकाश है अब ये एक ध्याना कर्शन आ रहा है इस पर ध्यान देने के आवश्चक्ता सतर्क रहने के आवश्चक्ता मानव के लिए जितना उन्नत आउकाश है उतना ही पतन के लिए भी आउकाश है पतनों मुखी क्रिया कला भी अपराद एवं गलतियां है इसी का प्रत्यक्षरू भी दुख, अशान्ती, असंतोश एवं असहस्तित्व भ्रह्म है पतनोन मुखी जीवन की श्रुंखलाग में अपराद के तीन कारण दुर्शवे हैं एक है अभाव, अत्याशार, एवं अज्ञान, इसी के साथ ही राग, द्वेश, असत्य, अभिमान, भय, आलस्य, रोग, एवह और असफलता भी है जिस तरह से आप सभी लोग इसको सुन रहे हैं, मैं ये मान रहा हूँ कि हर शब्द जो आप तक पहुँच रहा है उस शब्द के जो आशे हैं, वह आशे कानुमान आप में बन रहा होगा, स्पष्टता भी बन रही होगी ऐसी मेरी स्विकृती है, और जहां कहीं आपको ऐसा लगे, उसको आप अपने मोबाइल सेट से इस प्रश्ण मुक्ति अभियान पर प्रश्ण को प्लेस कर सकते हैं पतनों मुखी जीवन के श्रुंखला में अपरात के तीन कारण पर हम लोग अभी पढ़ रहे हैं ध्यान देने योग्य मुद्दे हैं, अभाव, अत्याशा, एवं अज्ञान, इसके साथ ही राग, द्वेश, असत्य, अभिमान, भय, आलस्य, रोग और असफलता भी है इसका निराकरण क्रम से, अभाव को उत्पादन एवं अभ्यास से निराकरण आ रहा है सब लोग सुन रहे होंगे इसका निराकरण क्रम से, अभाव को उत्पादन एवं अभ्यास से अत्याशा को विवेक से अज्ञान को ज्ञान से राग को वीराग से द्वेश को सनेह से असत्य को सत्य से अभिमान को सरलता से भाई को अभै से आलस्य को चेश्टा से प्रयास करना होगा है ना आलस्य को चेश्टा से असफलता को पराकरम से वो पुनव प्रयोक से रोग को अवश्यधी आहार एवं विहार से समाधान एवं परिहार करने की विवस्था है जो मानव के लिए एक अवसर है यही आवश्यक्ता है तो पुनव हमारे लिए कारिकरम के लिए संकेत हैं कि हम कैसे जागरुती लक्ष को पा सकते हैं क्या क्या वो बिंदू हैं जिनकी इस पश्ट जानकारी हमारे में नहीं होने से हमारे प्रयास असफल होना है ना और एक पतनुन मुखी जो श्रुंखला है उस श्रुंखला को तोड़ कर और जो उन्न विवेक का उपयोग हो जाना ही अखंडता है जो स्वर्गियता है विज्ञान निपुनता कुशलता मानव से कम विखसित का परिमानी करन पूर्वक नियंतरन करने के लिए योग्यता है जो पूर्णतया उत्पादन क्षेत्र में उपयोगी सिद्ध हुआ है और आशिक रूप से व्यवहार में यानि निपुनता कुशलता में से कुशलता आशिक रूप में व्यवहार में भी सिद्ध हुआ है जबकि विवेक स्वयम के विशलेशन पूर्वक सामाजिक मुल्य को स्पष्ट करता है अब विवेग की सूचना हमारे पास है कुशलता निपुणता की सूचना है परिमानी करण की बात अभी हुई है ना उसमें नियंतरन की बात हुई उसके लिए जो योग्यता है उत्पादन क्षेतर की बात हुई इस प्रकार से जो वैज्ञानी क्षमता है उस क्षमता का कैसा सदूपयोग हो सकता है ये सुपाई से दिखता है सहस्तित्व में ज्यान ही दृष्य मानव दृष्टा मानवत्व पुर्वक दृष्टी होना स्पष्ट है इसलिए सहस्तित्व में ज्यान सहस्तित्व में व्यवहार वो समाधान प्रमानित होता है व्यवहारिक मुल्य ही स्थिर मुल्य है अभी हमने थोड़ी देर पहले व संबंध एवं संपर्क परेंट व्यवार के लिए अवसर संपन है। मुल्य भीन संपर्क और संबंध नहीं है। प्रत्यक परस्परता में अपएक्षाईज समाहीत है। मुल्ता यही सापेक्षता है, यही आवश्चक्ता है। ग्यान गोचर दृष्टी गोचर के आधार पर ही प्रत्यक्षर अनुमान एवं आगम क्रिया का वरगी आधारण है अब यहां पर प्रमानों की चर्चा प्रारम हो रही है इस प्रकार से अभी तक हमने दर्शन ख्षमता मानों की पांचो स्थितियां उन पांचों स्थितियों में हमारा अनुकरण अनुगमन और कैसा मानव के लिए उन्नत आवकाश अवनत आवकाश और ये जो अविश्कार है ये अविश्कार कैसे मानव के लिए उन्नत आवकाश करस्ता तैयार होता हुआ दिखता है और ऐसे में अब हम आगे बढ़ रहे हैं कि किसका क्या प्रमान है तब हमें दिखने की दो द्रिष्टी है एक है ज्यान गोचर यानि जीवन द्रिष्टी और द्रिष्टी गोचर आनि जो आखों में आता है कि परंतु इसका अर्थ भी जीवन में ही होता है इस प्रकार Dot गोचर दृष्टी गोचर के अधार पर यहां पर दोनों चीज़ों को संयुक्त रूप में लिया है प्रत्यक्ष अनुमान एवं आगम क्रिया का वर्गी करण एवं निर्धारण है जो पूर्व में सानिद्य के योगा भ्यास में अब इस सानिद्य को यहां पर आगे विश् और सानिद्य संभावनां के अतिरिक्त अस्तित्वही आगम क्रिया है प्रकृती की अनंतता एवं सत्ता में पूर्णता ही अनुमाना अतिरिक्त अस्तित्व का प्रमान है तो प्रकृति की अनन्तता एवं सत्ता में पूर्णता ही अनुमाना तिरिक्त अस्तित्व का प्रमाण है सानिद्य की निरंतरता का अनुभव ही प्रत्यक्ष सानिद्य की निरंतरता की संभावना ही अनुमान और सानिद्य संभावनाओं के अतिरिक्त अस्तित्व ही अगम क्रिया है और यह हमें प्रकृति की अनन्तता और सत्ता में पूर्णता यह अस्तित्व का प्रमाण है तो इसका मतलब है कि प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम क्रिया ये तीनों के प्रमान एक हरत में यहाँ पर स्पष्ट किये गए हैं और आगे विशलेशन होगा सुरेंद्र भाई इसके अध्यता हैं परंपराओं के भी तो मैं उनसे विनय करूंगा कि ये जो प्रमान की बात प्रमपरा में हुआ है जो प्रत्यक्ष, अनुमान, आगम और ये प्रमपरा के प्रमान और बाबाजी ने इसको जिस तरह से परिभाशित किया है तो ये परिभाशी प्रमान किसे प्रक्तिक्ष कह रहे हैं क्या अनुमान और आगम ऐसे इसमें दिया हुआ है पर एक तुलनात्म के दि प्रस्तुत करेंगे तो कर्मदर्शन में ये एक सहयक प्रमानों को पहचाने में एक सहयता होगी तो इसका मतलब है कि प्रकृति की अनंतता और सत्ता में पूर्णता इसके अलावा और इसमें कुछ है नहीं इसका मतलब यह रहस्य से मुक्त है यानि जो कुछ है सभी अस्तित्व है और ऐसे अस्तित्व ही फिर आगम क्रिया है और ऐसे अस्तित्व की आगम क्रिया में परस पर सानित्य ही अनुमान है या उसकी निरंतरता है और ऐसा हमारे में दिख पाना एक दुसरे को हम पहचान पाना यही सानित्य की निरंतरता का अन प्रत्यक्षय है यही सुख है ऐसा सानित ही शिक्षय और विवस्था है और यही परस्परता में सहस्तित्व सुख समाधान और क्या कहें इसके निरंतरता है denn तो इस प्रकार से मानों का न्याइक और सामाजीख होना येंट-हिशानिद्य का इसमें मुझे तो स्पष्ठ हो रहा है इसलिए भाई और बहनों मानों की अवस्षक्ता क्या है न मानों का अध्ययन हम मानों के साथ ही सुखी होंगे मानों के साथ ही समाजदार आधार और आगम क्रिया का भी स्थूल सूख्ष्म और कारण रूप में रहने का प्रमान सिद्ध होता है रूप और गुण स्थुल गुण और सभाव सुक्ष्म सभाव और धर्म कारण क्रियाएं हैं इसलिए व्यवहार उत्पादन कर्मों में तीन स्थर्मे प्रवृत्तियों को पाया जाता है स्वतंत्र अनुकरण अनुसरण अब यहाँ पर कर्मों में स्वतंत्र अनुकरण और अनुसरण अब उसका जो आधार है यह आधार हमें स्पष्ट होना स्थूल सुक्ष्म और कारण स्थूल इसलिए कह रहे हैं कि यह ज्यान गोचर तो है ही दृष्टी गोचर भी है यानि आखों में भी दिखता है रूप आखों में भी आता है अन्शिक गुण आखों में भी आता है गुण और स्वभाव सुक्ष्म हैं यानि यह ज्यान गोचर है स्वभाव और धर्मकारण क्रियाएं हैं यह ज्यान गोचर क्रियाएं इस प्रकार दृष्टी गोचर और ज्यान गोचर यह हमें स्पष्ट होना स्थूल सुक्ष्म एवं कारण बेचे क्रियाएं आप देहां देते हैं ये कहां की बात हो रही है ति की अनन्तता इस रूप में दर्शनक्षमता इस रूप में वेंजनियता ये सारा हमें स्पष्ट होना और स्पष्ट रहना तब व्यवहार उत्पादन करमों में ये प्रवृतिया हैं अब ये प्रवृतियों को देखते हैं स्वतंत्र प्रवृतियों की रियाश्री लता उनमें परिप्रेक्षों में स्पष्ट होती हैं जिनके संबंद में ये विशेशक्यता है जो विशेशक्य होने के लिए इच्छूख हैं उन्हें अनुकरण क्रिया में व्यस्त पाया जाता है जैसे स्थूल, सुक्ष्म और कारण स्वतंत्र प्रवृत्यों की क्रियाश्यलिता उन प्रविप्रेक्षों में स्पष्ट होती हैं जिनके संबंद में ये विशेशक्यता है तब आगे सामान्य बुद्धी से स्थूल, विशेश बुद्धी से सुक्ष्म, विशिष्ट बुद्धी से कारण का प्रतिक्षी करण है इस अधार पर ये विशेशक्य होने के अर्थ में स्वतंत्र प्रवृत्यों जिनमें विशेशक्यता के प्रती इच्छा जागरुत नहीं हुवी हैं उन्हें अनुसरन क्रिया में अनुसिलन पूर्वक ही कर्म एवं व्यवहारत पाया जाता है ये विकास एवं आवसर के योगफल का द्योतक है प्रधान्ता व्यवस्था और शिक्षा ही है तो इस प्रकार से शिक्षा और व्यवस्था से विशेशक्यता के प्रती इच्छा जागरुत करने के अर्थ में स्वतंत्र प्रवरुतियां और ऐसी अनुकरण प्रवरुतियां जो शिक्षा और व्यवस्था में सुपष्ट होती है तो ऐसा एक अंतर संबंध व्यवहार और उत्पादन करमों में स्वतंत्र अनुकरण और अनुसरण के रूप में यहाँ पर दर्शाया गया है तो हम तो चाहते ही हैं कि विशेशक्यता के प्रती इच्छा जागरूत होना पर उसके लिए अनुसरण क्रिया में अनुशीलन पूर्वक व्यवस्था होना जिससे कि विशेशक्यता के प्रती इच्छा जागरूत होना जिससे कि स्वतंत्र प्रवृतियां विकसित हो अब आगे स्वतंत्र सक्रियता स्थूल सूक्ष्म एवं कारण क्रिया की सानीत द्यानुभूतिक शमता से अनुकरनात्मक सक्रियता स्थूल एवं सूक्ष्म क्रिया की सानीत द्यानुभूतिक शमता से याने इसमें कारण क्रिया के लिए जिग्यासा होना और आगे अनुसरनात्मक सक्रियता स्थूल क्रिया की अनुभूती क्षमता से संपन्न पाई जाती है यही वेंजनिय क्षमता में प्रत्यक्ष अंतरांतर है तब जो वेंजनिय क्षमता की बात हुई थी कि हम स्थूल को पहचान पा रहे हैं सुक्ष्म को पहचान पा रहे हैं और कारण को पहचान पा रहे हैं यह सभी क्रियाओं को हमेश पष्ट होना और इस अधार पर हमारी जो प्रूरुतियां है वो स्वतंत्र अनुकरण और अनुसरण है अब आगे इनकी लक्षन डिये हैं स्वतंत्र सक्रियता में नियंत्रन क्षमता स्वायत अनुकरण क्षमता में स्वेच्छा से नियंत्रित होने की क्षमता और अनुसरण सक्रियता में अनुशासित होने की क्षमता समाही थे वापस दोरा देता हूँ प्रद हैं तो मैं यहाँ पर शिक्षा और व्यवस्था का संदर्बा है उस रूप में शिक्षा और व्यवस्था की पद्धती और प्रणाली में यह अनुसरण अनुकरण और स्वतंत्र प्रवृत्तियों के लिए हमारे में पद्धती प्रणाली और नीती तय होना ताकि जो आने वाली पीड़ी है वह पीड़ी का जो प्रारंब है अब यहाँ पर दिखता है कि अनुसरन शक्रियता से शुरू होना इस रूप में नियमों का अनुसरन है तो जो नीती पद्धती और प्रक्रियाओं जब भी ऐसे इस प्रकार से हम शिक्षा और व्यवस्ता में काम करते हैं तो एक अनुसरन प्रवृत्ती में विकास होना एक आवश्यक्ता धीरे धीरे अनुशासन का मतलब है वहाँ पर अनुशासन है अनुशासन का अर्थ है विधी और निशेद हैं क्या करणिये हैं क्या अकरणिये हैं उस रूप में हमें करतव्य और दाइत्वों का बोध स्पष्ट होना होता है और व्यवहार दर्शन में गया होगा वो चार-पांच पत्थे व्यवस्थापक प्रचारग विद्वान और ऐसे अनुशासन पुर्वक जीने वाले प्रजा तो यह एक अनुशासनात्मक सक्रियता जिससे की अनुसरन प्रवृत्ति हमारे में विकसित हो जो की अनुगमन के लिए प्रेड़ना है परंपरा के अर्थ में चलने के लिए प्रेड़ना है और फिर स्वेच्छा से अनुकरन क्षमता हमारे में आना और फिर हमारे में स्वतंत्र सक्रियता यानि स्वायत्त होने की प्रेड़ना हमारे में आना स्वायत्त मानों की तो स्वायत्तमानों के आउधारणा, स्वयम के प्रतिविश्वास, स्रिष्ठता का सम्मान, प्रतिभा और व्यक्तितों में संतुलन, व्यवहार में सामाजिक और व्यवसाय में स्वावलंबी, इस प्रकार की सक्रियता ये स्वतंत्र सक्रियता है, तब सार्वभोमिक कामनानुरूप कारेक्रम में रत होने से सभी स्थितियों में दोश दूर होते हैं यही मांगल्य प्रत है तब इस पर थोड़ी सी चर्चा कि यह सार्वभोमिक कामनानुरूप कारेक्रम में रत होना यह क्या है तब इस पर एक चर्चा हम कर सकते हैं कि हम पूरा जो दर्शन है यह दर्शन का जो जैसा मैं पश्टो रहा हूँ भै मैं इसको क्यों पढ़ रहा हूँ तो एक सुत्र है अखंडता और सारुभोमिकता यह हमारे चित्रण में स्थिर होना अखंडता के मूल में मूल्य है अब यह मूल्य संप्रुक्तता की स्थिति से यह मूल्य हम यदि पहचानने का प्रयास करते हैं तो अखंडता के रूप में समाज दिखता है तो समाज میں जो मूल्य मैता है यह मूल्य मैता मुझमे स्तिर होना इसको कहते हैं अखंड सामाजिकता और सारोभवमता के मूल में संबंद दिखते हैं तो इस प्रकार से मूल्य और संबंद में एक सूत्र होना यह सारोभवमिक कामना की रूप में समझ में आता है तो इस प्रकार से अखंडता और सार्वभोमिक्ता की कामना नुरूप जो कारेक्रम है उसमें हम रत होने से हमारी जो सभी स्थितियां हैं इन स्थितियों के दोश दूर होते हैं यही मांगल्य प्रध है अब यह दोशों को एक बार वापस बताएं हैं कि परधन, परणारी, परपुरुष, परपीडाही, व्यवहारिक, सामाजिक एवं भोतिक उन्नती तथा जागरुती में बाधा के राग, द्वेश, अविद्या एवं अभिमान भोतिक जागरुती में अवरोधक सिद्ध हुए हैं भय, अध्यात्मिक अनुभूती योग्यक्षमता के विकास में अवरोधक है वापस दोहरा देता हूँ भय अध्यात्मिक अनुभूती योग्यक्षमता के विकास में अवरोधक है तो भय का निराकरण होना है प्राकृतिक वैभव के अपवे से रुतु असंतुलन एवं उससे क्लेशोदय होता है जो प्रत्यक्षे है स्वधन, स्वणारी, स्वपुरुष एवं दयापूर्ण कारे वैभवार तथा आचरन से सामाजिक सुख एवं संतुलन का हमने अभी चर्चा किया संतुलन की भी चर्चा हमारी सुबह हुई है असंग्रह, विद्या, स्नेह, सरलता से बहुतिक सुख का अभयता से अध्यात् आणन्द का अनुभो है यही बहुतिक बहुतीक एवं अध्यात्मिक का प्रयोजन, विचार एवं अनुभूति व्यक्ति का व्यक्ति परिवार समाज राश्ट्र की एक सुतुलन समाधान एवं समृत्ट्धी है यही सारोभॉमिक साम्य कामना है तो इस प्रकार से जो सारोभोमिक साम में कामना जो अभी स्पष्ट हुआ अखंडता और सामाजिकता का ये पूरा चित्रन हमारे में स्पष्ट हुना समस्त कर्मों से मानव में सत्य में प्रतिष्ठा धर्म में आरूडता ज्याय में निरंतरता एवं वस्तु की उपयोगिता प्रयास किया है जिसके लिए सत्याभी मुखी, धर्माभी मुखी, न्यायई भी मुखी एवं विश्याभी मुखी प्रयास किये हैं। यह प्रत्यक्षे हैं बहुतिक ड्रव्यों का नियंत्रण, उपार्जन, उपयोग एवं सदुपयोग, सामाजिक मुल्यों का वहन, निर्वहन, आचरण एवं निरंतरता, सत्यता, सत्यका बोध एवं अनुभोही प्रतिष्ठाएं हैं इनके बिना मानवत्रुक्त एवं निर्भ्रांत नहीं है उत्पादन और सेवा के अर्थ का उपार्जन, अर्थ के सदुपयोग में सम्रुति, सैयत उपयोग, एवं सदुपयोग में संतुलन, सारोभोमिक धर्म में समाधान, सत्य सत्यता में अनुभोग तथा आनंद प्रसित है अनुभूति आनंद ही नित्यप्रतिष्ठा, धर्म एवं न्याय, सम्मत आचरण, व्यवहार, व्यवस्था, वीधी एवं शिक्षाही, समाधान, एवं अमर प्रतिष्ठा, विशे प्रवुरूति ही अलप प्रतिष्था, ये से प्रतिष्ठित पाया जाता है तब पुरा अभी तक हमने जो पढ़ा उस पढ़ने में उस पढ़ने में इस बात पर ध्यान जाता है कि अब हमें ही सुव विवेक से निरने लेना है कि कौन सी प्रतिष्ठा में हम आपने को प्रतिष्ठी पाए जाते हैं तो अल्प प्रतिष्ठा अमर प्रतिष्ठा और नित्य प्रतिष्ठा है यह तीन प्रतिष्ठा है अभी इन प्रतिष्ठाओं के आधार पर कर्म है और यही कर्मदर्शन की यहां तक की एक स्पष्टता मुझको लगता है हम लेने का प्रयास कर रहे हैं तो इतना जितना अभी हमने कुछ पढ़ा आट नौ पेजेस इस पेजेस को वापस आज घर में पढ़ सकते हैं और इस पर यदि कोई क्वेरी हो तो हम लोग उस पर कल उत्तर कर सकते हैं और इस अध्याय के कुछ पांच-छे प्रुष्टे हैं उन प्रुष्ठों सहित कुछ और समरी में करने का कल प्रयास करूंगा तो आज मुझे लग रहा है कि इतना पर्याप्त है और जितना भी आपका ध्यान गया होगा कुछ पश्टता बनी होगी कुछ यती प्रश्णे उस पर बनते हैं तो हम कल उस पर डिस्कस कर सकते हैं तो आज इतना ही मेरी ओर से मैं समाप करना चाहता हूँ नमस्ते सभी को शुगर आत्री मानव कर्मों की हमने बात किया है लग बात 24 पृष्ट तक हम लोग है मानविय कर्मों की इस पश्टता हमें मिली है अस्तित्व समग्र में पदार्थ आवस्था प्राण आवस्था जीव आवस्था ये सभी है क्या इनमें भी लक्ष है तो अस्तित्व को समझने वाले मानों को यहां भी द्यान देने की अवश्रक्ता है कि यह सभी सरलक्ष है सभी का कर्म निश्चित है मानव को भी कर्म है वर्तमान के मानव परंपरा के मानव अपना कर्म निश्चित नहीं कर पाएं है ऐसा अभी के अध्यायों में हमारा एक द्याना कर्शन हुआ है इसी पुस्तक के आगे के अध्यायों में शेश तीन आवस्थाओं के कर्मों का भी आनुभो मुलक विशलेशन वंदनिय बाबा जी ने प्रस्तुत किया है जैसा कि हम सभी को सुचना हो गई है व्यवस्था के मूल में परमानू है और बड़े भाया श्री आशोक गोपालाजी ने एक सटिक प्रस्तुती भी परमानू एक व्यवस्था है उसको हम आपने सुना है तो हमें यह भी जानकारी हुई है कि कर्मों की मूल प्रेर्णा परमानू में नहीं थे इसलिए व्यवस्था अस्तित्व में है और यह व्यवस्था नैसर्गीक है ऐसा बाबाजी ने लिखा है परमानू में अनुसंद्धान प्रवृत्ती होने के प्रमान बाबाजी को मिले है ऐसा उन्होंने हम सब को प्रतिपादित किया इसलिए जीवन जो की गठनपूर्ण परमानू है यानि हमारे में व्यवस्था की प्यास है जड परमानू में विकास और आगे चैतन्य परमानू में यह विकास होना और जागरूती की प्रेरिणा यह नियती सहज है यह प्रेरिणा को पहचान पाना और अपने विकास और जागरूती के अर्थ में शास्त्रा अभ्यास के लिए स्वयम्स्फूर्थ गती होने की आवर्शक्ता है इसी अर्थ में कर्मदर्शन पुस्तक में शेश्टीन आवस्थाओं के कर्मों की स्पष्टता होने से हमारी दर्शन क्षमता का विकास होने की संभावना है फलस्वरूप अस्तित्व बोध नियम बोध जीवन बोध और व्यवस्था बोध होने से अनुभव के लिए स्वय परणा होना यह सहज सुलब होने की संभावना है और ऐसा अनुभव होने की संभावना का अनुमान मैं कर रहा हूँ यह अनुमान शमता के लिए प्रारंब के दो अध्यायों में स्वाभावी कुरूप से हमें यानि मानों को ही कर्म की स्पष्टता और कर्माभ्यास रूपी उपासना की स्पष्टता और कर्माभ्यास व्यवहराभ्यास से विवेक जागरन का मार्ग प्रशस्थ होने की उप अर्थात जागरूती बोध और प्रमाण योग्य होने के अर्थ में हम सभी आपस में एक संवाध होना एक अवश्यक प्रक्रिया लगता है जिससे सम्वाध दुड होकर जीने के लिए प्रोचसाहन आये और वंदन ये बाबा जी ने यह प्रस्ताव जीने में गती बनने के अर्थ में हमारा ध्यान भी दिलाया है समझ कर जीने की प्रेणा दी है और प्रमान भी प्रस्तुत किये हैं उन्ही प्रमानों का अध्येन होना है और यह मुझे स्विकार हुआ है जिससे की ये जीने की प्रेणा है तब भाई और बेनों मानव ही ने ही सुरिष्टी को समझने का प्रयास किया है यह एक नियती क्रम संकेत है और इस संकेत को हम पहचान पाए इस उद्देश से यह प्रस्तुती क्रम शुरू हुआ है और अभी हम कर्मदर्शन प्रस्तुती क्रम के प्रथम अत्याय के अंतिम पड़ाव पर है आठ पृष्ट शेश है इन पृष्टों में जो जो अनुभूतियां है उनुन अनुभूतियों को विशलेशनों को अब हम प्रारम करते हैं तो अंतिमानुभूति जो कल हम लोग ने पढ़ी थी उससे शुरुवात करते हैं उत्पादन और सेवाक में अर्थ का उपार्जन अर्थ के सदूप्योग में सम्रुद्धि संयत उप्योग सदूप्योग में संतुलन सारवभूमिक धर्म में समाधान सत्य सत्यता में अनुभव तथा आनंद प्रसित है अब इस अनुभूति का आगे विशलेशन प्रस्तुत किया है पेज नंबर 24 जो लोग अभी अभी जोईन किये हैं पेज नंबर 24 यह नया संस्करण है है कि नहीं यदि आप लोग को मिल गया होगा और पूराना भी कोई यहां तो जो पढ़ने वाले हैं पूराना तो नहीं है कोई मिल गया आ गया ना हाँ पूराना जो पढ़ रहे हैं वो 37 प्रिश्टपर थैंक्यू सभी बंदू भगिनी को मेरा नमस्ते जो सुन रहे हैं परन तुमें देख नहीं पा रहा हूं आपको जो मुझे देख रहे हैं और मुझे ऐसा भाव है कि मैं परिवार में ही व्यक्त हो रहा हूं और जो दो-तिन दिनों से या पिछली प्रस्तुतियों में भी कि मेरे सहीद हम सभी जो प्रस्तुत करता हैं बंदू भगिनी उन सब को जो आपने प्रोटसाहन दिया है यह मैं एक परिवार सहज प्रोटसाहन के रूप में ले रहा हूं और धिरे-धिरे एक तालमेल कैसा हो सकता है कि मैं जो कुछ व्यक्त कर रहा हूं वह आप तक पहु पहुंचे इसके लिए पठन को मैंने प्राधान दिया है और चोटे-चोटे तर्क जो मेरे प्रयास से कुछ सपश्ट हुए जो मुझको लगता है कि यह तर्क होने से शायद आप तक यह बात पहुंचेगी तो ऐसे कुछ चोटे-चोटे तर्क आपके लिए प्रस्तुत कर रहा हुँ आशा करता हूँ आपको ये सब सुख़त प्रेणादाई महसूस हो रहा होगा दन्यवाद तब हम आगे बढ़ते अभी तो जो मैंने पहले पड़ा ये तो सुट Ow यह ऊंद पस्ष्ट है उत्रिया में अर्थका उपार्जन यह भी श्पष्ट है जो हम शायद अ इवं सदूपयोग में संतुलन कि सार्वभोमिक धर्म में समाधान सत्य सत्यता में अनुभो तथा आनंद प्रसिद्धे अब इन ही का विश्लेशन जो कल से हम देख रहे हैं दर्शन क्षमता सत्य सत्यता अब इसको हम प्रकृती की वेवस्था जो मूल वेवस्थाएं हैं उ उस जड़ चैतन्य क्रिया में जो शक्तियां हैं उन शक्तियों का जो नियोजन है और उस नियोजन के फलस्वरूप आज हम हैं हमारा स्तित्व है हमारा शरीर है और जीवन भी है यह मौलिक रूप में कैसे हैं और इन मौलिक रूप में कर्म और क्रिया यह कैसे सपष्ट हो जो कर्मदर्शन का एक आधार बनता है उसको अभी हम समझने का प्रयास करेंगे तब आज की पहली अनुभूती है अनुभूती आनंद ही नित्य प्रतिष्ठा धर्म एवं याय सम्मत आचरण व्यवहार व्यवस्था विधी एवं शिक्षाही समाधान एवं अमर प्रतिष्ठा ध्यान देना है अनुभूती आनंद और समाधान विशे प्रवुरूती ही अल्प प्रतिष्ठा है से प्रतिष्ठित पाया जाता है तब अनुभूती आनंद नित्य प्रतिष्ठा का अर्थ है यह तीनों कालों में सदा सदा व्यापक सत्ता में अनुभूत होने से यह नित्य प्रतिष्ठा है जो की जीवन गत स्थिती है धर्म न्याय सम्मत आचरण व्यवहार व्यवस्था विधी एवं शिक्षा ही समाधान यह समाधान यह मानव में स्थित है और यह अमर प्रतिष्ठा है तो नित्य प्रतिष्ठा और अमर प्रतिष्ठा के अर्थ को समझने से हमारे में यह विश्वास कि भले ही मेरा शरीर छूटेगा जीवन रूप में मैं रहूँगा मेरा शरीर छूटेगा और ऐसा ही मानव परंपरा में हम देखते आए हैं जिसे हम जन्म और मृत्यू कहते हैं अब हमको ये देखना है कि जन्म और मृत्यू के बीच जो वैभव है वह वैभव की अमर प्रतिष्ठा होना और यह अमर प्रतिष्ठा समाधान के रूप में मानव परंपरा में वर्तते रहना वो कैसे वर्तते रहना जिसे कहते हैं धर्म एवं न्याय सम्मत आचरण व्यवहार व्यवस्था विधी एवं शिक्षा ही समाधान और अमर प्रतिष्ठा तो ऐसे नित्य अनुभूद होकर नित्य प्रतिष्ठा में मानव रूप में जो समाधान की प्रस्तुती है हर मानव की जो व्यवस्था में भागिदारी है ये इस रूप में अमर्त प्रतिष्ठा में होने से है की नहीं स्वयम ही अब कलपना कर सकते हैं तर्क को प्रयोग कर सकते हैं ये तर्क होने में ही कितना सुखद और एक सुकुन देने वाला स्थिती समाधान के रूप में है तो परंपरा को पहचान पाना समाधान की परंपरा को पहचान पाना यही अमर है तो मानव होने के नाते मुझको काल तो होगा भूत काल भविश्यकाल वर्तमान काल और ऐसे में मानव परंपरा में परिवार में कोई व्यक्ति पैदा भी होना कोई व्यक्ति का शरीर भी शांत होना तो इस तरह से आना जाना, शरीरों का जन्म होना, शरीर का मृत्य होना, इस रूप में मानव परंपरा होना और मानव परंपरा में यह समाधान अमर परतिष्ठा होना यह एक तरक समझ में आता है विशे प्रवरुत्ती ही अल्प प्रतिष्ठा से प्रतिष्ठित पाया जाता है तो विशे प्रवरुत्ती की प्रतिष्ठा ये अल्प है अब हम ये समझने का प्रयास करते हैं ये प्रतिष्ठा शब्द का नियोजन क्या है तो प्रतिष्ठा की परिभाशा है पदमे स्थित स्वभाव कथी वो गुण में प्रमानित रहना यह प्रतिष्ठा है तब यहां पर हम जैसे जिग्यासुओं का दियान जाता है कि हम मादव व्यभार दर्शन में पद और पदातित यह पड़े थे तो पद और पदातित पदातित व्यापक है और पद हमें चार है तो चार पद हमने पहचाने थे प्राण पद भ्रांती पद देव पद और दिवेपद तो भ्रांती पद के मानव और उसमें ये भी देखा कि ये पद चक्र है और संक्रमन भी है तो भ्रांती पद ये वेवस्था है ये वेवस्था क्या है तो उस वेवस प्रतिष्ठा का प्रतिपादन अभिव्यक्ति के रूप में बाबाजी ने हमको किया है ऐसा मेरा अनुमान पहुचता है तब हमने जो प्रतम दिन बाबाजी का प्राकतन पढ़ा था उसमें अभिव्यक्ति संप्रेशन और प्रकाशन ये तीन मुद्दों को बाबाजी ने विवस्थित विश्लेशन करके हमें बताया है आप ने उसको किया होगा इस अध्याय के अंत में एक बार पुर्ण हम प्राकतन पर जाने वाले हैं और उसमें अभिव्यक्ति संप्रेशन और प्रकाशन इन मुद्दों पर हम प्रकाश करेंगे तो ये जो प्रतिष्ठा की बात अभिव्यक्ति पूर्वक और हमें प्रति पर पूरक है क्रिया ही पदार्थ पदार्थी प्रक्रिया प्रक्रिया ही फल फल ही शक्तियां शक्तियां ही क्रिया एवं कर्म हैं यह सब पदार्थ में दृष्टवे हैं अब हमारा शेश प्रकृति पर ध्यानाकर्शन हो रहा है पदार्थ को कहते हैं पदभेद से अर्थभेद को व्यक्त होने वाली इकाईयां अब यहां पर पदार्थ अवस्था की इकाईयां साथ में जड़ चैतन्य भी हैं पर प्रधानता इसमें पदार्थ अवस्था की इकाईयों पर ध्यान दिलाया है और साथ में जड़ और के साथ में चैतन्य पहचान कर सकते हैं तब क्रिया यहां तक तो हमारा ध्यान जाता है सामाने रूप में अस्तित्व में या प्रकृति में हम क्रिया देखते हैं कर्म पहचानना है क्रिया और कर्म यह कहां दृष्टव्य है तो यह पदार्थ में दृष्टव्य है तो पदार्थ को देखनी की हमारी क्षमता होना प्रक्रिया को पहचान पाऊं फल को पहचान पाऊं और शक्तियों को पहचान पाऊं ये सारा परस्पर पुरूरक है तब क्रिया ही पदार्थ पदार्थ ही प्रक्रिया प्रक्रिया ही फल फल ही शक्तिया शक्तिया ही क्रिया एवं कर्म है यह सब पदार्थ में दृष्टव्य है अब ये हुआ दर्शन की शमता से जो हमको दृष्टव्य हुगया मतलब है यह हमारी दृष्टी में आना अब इ की स्पष्टता दिये है को श्रम गती एवं परिणाम शीलिता क्रिया की विश्लीशित हुई श्रम गती और परिणाम है थे ना सुष्टी दर्शन में हमने इसको व्यबस्तित इसकी सुचना लिए है कि हर क्रिया के मूल में श्रम है गती है और परिणाम है उसका परावर्तन कर्म की इसका जो परावर्तन है वह कर्म अर्थवत्ता पद की तो ऐसे क्रिया और उसका परावर्तन से अर्थवत्ता यानि को अर्थ हुआ तब उसका पद बना विकास शीलता प्रक्रिया की अब उसमें जो विकास शीलता है जो हम रचनाओं के रूप में भी पहचाने में आती है है की नहीं और मूल रूप में ये परमानू के स्तर पर होने वाली विकास शीलता है उपियोगिता फल की ऐसा होने में जो उपयोगिता है परसपर उपयोगिता का भी हमें सुचना है और ये हमारे दृष्टी में भी आता है तो ऐसे परसपर उपयोगिता को फल की तरंग दबाव एवं प्रभाव शक्तिवत्ता की स्थितिवत्ता को स्पष्ट करता है अब यहां शक्तिवत्ता इकाई है इकाई की स्थितिवत्ता यानि स्थिति क्रिया तो इस तरह से शक्तिवत्ता की स्थितिवत्ता को स्पष्ट करता है यह सब पदार्थ की सीमा में पाये जाने वाले परावर्तन या परिवर्तन शील प्रकटन है अब यह पहले आया दृष्टव्य होना और फिर आया इसका स्पष्ट प्रता होने से अब आगे सापेक्ष रूप से जड़ शक्तियां और अपेक्षा रूप में चैतन्य शक्तियां स्थिति शील है और निर्पेक्ष रूप में अध्यात्मित सत्ता स्थिति पूर्ण है अब जो सापेक्ष शक्तियां हैं यह हम पहचान पाना उसके विशलेशन अब नीचे दिये हैं साधार अनुरूप में सापेक्ष शक्तियां द्वनी ताप विद्व और चैतन्य में इच्छा विचा राशा तब जड में शब्द दिया है सापेक्ष और चैतन में शब्द दिया है अपेक्षा अब हम आगे दियान देते हैं तो जड शक्तियां ताप साधारन में हम लोग पुश्मा पुश्मा वस्तु है प्रकाश हम किरण विकिरण को पहचानते हैं विद्यूत जैसे चुम्बकिय धारा का विखंडन से विद्यूत आकरशन चुम्बकियता ध्वनी के रूप में ध्वनी क्या चीज़ है तो घरशन से उत्पन्न जो तरंग है उसको हम ध्वनी कहते हैं तो इस प्रकार जड़ शक्तियां ताप प्रकाश विद्यूत आकरशन एवं ध्वनी के रूप में चैतन्य शक्तियां आशा विचार इच्छा संकल्प एवं अनुभूती के रूप में प्रसित हैं जड़ चैतन्य आत्मक प्रकृति की आधार पूर्ण सकता ही आध्यात्म जो निरबेक्षित सकता है, तब हमारा ध्यान चला जा रहा है, अब हम जड़ शक्तियों को कैसे पहचानते हैं, और चेतन्य शक्तियों को कैसे पहचानते हैं, तो ध्यान जा रहा है कि जिस प्रकार से जड़ शक्तियों का नियोजन है और ये शक्तियां जिस तरह से धर्ती र उकूल हैं और इसलिए मानव का अस्तित्व इस धर्ती पर प्रकट भी हुआ और हम उस अस्तित्व के द्रश्टा होने का सवभाक्य intéressant मानव को मिला है और यह द्रश्टा केसे हो सकते हैं इस रूप में दो वर्दान हमें मिले हैं कल्पना श्रीलता और कर्मस्वतंत्रता ये दो वर्दान मानों को उपलब्द है तब ध्यानिये गया कि जब कर्मदर्शन यानि उसका जो दर्शन होना है तो दर्शन इस तरह से दिखता है कि एक पर्माणू ऐसे आनेकों प शरीर और जीवन ये अपने आप में रचना का पूर्णता के रूप में शरीर सम्रुद्ध मेधस तंत्र में भी ध्यान दिलाना चाहेंगे कि यह कैसा अद्भुत अश्चर्यकारी मानव शरीर अगर ऐसे भाव रूप में सोचने दाएं और स्वयम जीवन गठन पूर्ण इक जो कि पूर्णता का एक पड़ाव गठन पूर्णता को व्यक्त कर रही है तो इस तरह से यह जो शक्तियों का नियोजन के फलस्वरूप मानव का होना मानव का अस्तित्व अब इसके आगे हमारे क्या पड़ाव है इन पड़ावों की अब हमारे में जिग्यासा तो आगे क यानुगुतियों को, हम चल रहे हैं, इसी में मैं थोड़ा सा ध्यान भी और दिलाना चाहूंगा कि कल से हम सत्य सत्यता, कल दोपर के सत्र में, दर्शनक्षमता पर प्रकाश किया था, और दर्शनक्षमता में सत्यता को पहचानने की बात थी, तो ये जो क्रिया कर्म पदार्थ प्रक्रिया फल शक्तियां यही हमारे होने में यही सत्यता है इस सत्यता को यथार्थ रूप में पहचानने की एक आवशक्ता तो ऐसा यथार्थ पहचानने में सक्षम अंतर राष्ट ऐसा शुरुवात बाबाजी ने यथार्थ दर्शन का जो आवशक्ता प्रस्तुत किया और यही सत्यता है और यही वस्तुस्तिती के रूप में भी आज तोड़ा सा ध्यान देलना चाहूंगा कि यह जो किरण विकिरण है कि नहीं एक आजिरन परमानु राशी का वस्तुस्तिती है कि धर्थी के गर्भ में यह किरण विकिरण और काम करते हुए धर्थी की जो उर्वरा है प्रान अवस्ता का जो बनना है और हमारे शरीर में उपकारी सिद्ध होते हैं है ना ऐसी क्रिया और कर्मों को स्पष्ट होकर स्वाभावी गुरूप में हमारे में भी प्रेड़ना आना कि मानों के लिए भी कर्मों के लिए प्रेड़ना आना और ऐसे कर्म जो कि ने सर्गिक और प्राकृतिक हैं यह दिखाई देता है मध्यस्त क्रिया सच सत्ता में बोध एवं अनभूती होती है संदर्भ मानव्यभार दर्शन आत्मा ही मध्यस्त क्रिया और सत्ता ही मध्यस्त है यह अभी सूचना है यह पूना इसके साथ ध्याना कर्शन है जड़ शक्तियां प्रधानता गतिशील चैतन्य शक्तियां संचेत शील है अब हमने कल दो शब्द गुजरे थे एक शब्द था उसमें परिमान और सीमा तो अब स्वाभवे क्रूप से ध्यान जा रहा होगा कि जड़ शक्तियों का परिमान और सीमा क्या है और चेतने शक्तियों की परिमान और सीमा क्या है तो यह प्रधानता गतिशील है और चैतने शक्तियां प्रधानता संचेतन शील है ना मेरे साथ बैठे वे परिवार के बंदु भगिनी उनको यह सुचना होगा मैं पुना दोरा दे रहा हूं कि यह जो प्रधानता गतिशील है उसमें हम कैसे पहचानते हैं परिनाम कैसे पहचानते हैं तो उनमें पहचानना मिरवाह करना ये क्रिया है और उनकी सीमा है कि इनकी जो स्थिती है अवस्थाओं में पदार्थ अवस्था और प्रान अवस्था इस तरह से जो वरगी करण है अस्थित्व का इस तरह से मानव उसको समझ पाता है, कर पाता है चैतन्य शक्तियां संचेतन शील हैं तो ये संचेतन शील होना यानि उसमें परिवर्तन परिमारजन ये सूचना है तो संचेतन शील तक ऐसे समझ में आती है तो परिमान, जानना, मानना, पहचानना, निर्वहा करना और एक अच्छा ध्याना करशन जो मुझे लगता है, वो सकता है, आपको भी स्विकार हो क्या सीमा है, तो सीमा तो है, क्या नवस्थाकी काई है इसमें मूल्यम मर्यादाई है और ऐसे ध्यान जाता है, कि ये क्या कर सकती है ग्याना वस्थाकी काई तो ये ग्याना वस्थाकी काई समझ सकती है, जी सकती है, और समझा सकती है वस्तु है अस्तित्व समग्र, और क्या कर सकती है, तो ये ग्याना वस्थाकी काई सहायता कर सकती है यही ज्यानावस्ता की गायों की एक दूसरे के लिए मर्यादा अर्थार हर मानों को समझना है ऐसे समझने के लिए सहायता है और यही मानों के चैतन्य शक्तियों की संचेतन शीलता है और ऐसी समझने जीने और समझाने में साहयता के लिए जो बात हो रही थी अभी थोड़ी देर पहले धर्म और न्याय सम्मत आचरण व्यवहार व्यवस्था विधी एवं शिक्षाही समाधान अमर प्रतिष्ठा अनुभूती आनंधी नित्य प्रतिष्ठा इन सब में चैतन्य शील शक्तियों का नियोजन ये कर्म भाव की स्विकारक्षमता ही समवेदना है यह कर्म से अभाव में वेदना भाव में मानुविय समवेदना एवं अभाव के तिरोभाव पूर्वक संबोधना है यही सम्यक बोध है यही अनुभाव का पूर्वलक्षन है अनुभाव का पूर्वलक्षन भी इसमें दिया है अभाव पताई है किसी चीज़ के हमारे में कमी है तो अभाव है भाव और तिरो भाव यानि अभाव भाव और तिरो भाव की स्विकारक्षमता ही सम्वेदना है इस पर थोड़ा सा ध्यान जाता है शिकायत नहीं है सम्वेदना है अभाव की शिकायत करने से क्या होगा अभाव है इसकी जानकारी मुझको होने से मैं सम्वेदन शिल हो सकता हूँ उपाय है न क्या उपाय है भाव और तिरो भाव तीनो सहित सम्वेदना है केवल अभाव यदि हमारी कलपना में आता है तो शिकायत पनवती है और हमारी कल्पना में अभाव भाव और तिरो भाव ये तीनों स्थितियां जो कि आगे विश्टेशित की हैं ये यदि हम स्विकारते हैं तो हमारे में सम्वेदना है और यही सम्वेधना पूर्णता के अर्थ में वेधना यही सम्वेधना हमारे में व्यवस्ता है जो की हमें पूर्णता के लिए प्रिरिट करती है बढ़िया है की निक अब यह क्रम से अभाव में वेधना भाव में मानविय सम्वेधना एवं अभाव के तिरो भाव प्रश्टिकरन करना यह संभोधना क्रिया है और यही सम्यक बोध है स्पष्टता है कि यह जो मुझे में अभाव था किसी समय और मुझे में भाव और तिरो भाव का संभावना भी स्विकार हुआ फलस्वरूप मेरे में जो सम्वेदना हुआ उस सम्वेदना को दूर करने के लिए मैंने अध्यन हुआ किया और उसमें हमें बोध हुआ अब ये बोध कैसे आया स्पष्ट है यानि जो तिरो भाव शब्द का प्रयोग है कि कैसे अभाव का तिरो भाव हुआ यह मैं कनेट कर पाता हूँ, फलस्वरू भावों को कनेट कर पाता हूँ, यही सम्मेक बोध है, कितना बढ़िया बात है दो दिन पहले हमने बात किया था अपराद बोध कराना यह बाबाजी ने बोला था, इससे आदमी कुंठित होगा गलतियों का सुधार कैसे हो, और इसको कहेंगे, सम्मेक बोध यही अनुभाव का पूर्व लक्षन है तिरोभाव का आर्थ है कि दूर होने की क्रिया इसकी स्पष्टता कि कैसे अभाव को दूर किया, यह जब मैं बताता हूँ, तब उसमें जो भाव है वह भाव है तिरोभाव तो हमें यह देखना है कि अब मैं थोड़ा सा उस जग़ पर आता हूँ, है न, माफ करना मैं बहुत समिक्षा कि उसमें या उसमें पक्ष में नहीं हूँ परन्तु कोई यश हमें मिलता है संसार की बात करूँ संसारी की यश कोई हमें मिलता है मान लीजिए कि मेरे पास कभी खाने को नहीं था और अजाज हमारे पास खाने को भरपूर हो गया, मैं मानता हूँ यश है अब इस यश का अब मैं दुसरे को बताता हूँ, कैसे बताता हूँ एक समय था खाने का कुछ नहीं था ऐसे ऐसे हुआ फलाना फलाना हो गया, अमुक तमुक हो गया यानि जो अभाव है वो अभाव के दाग मुझ में है अभी और वो कहीं जो अभी खाने पिने को मिला ये अभाव की ही प्रफिक्रिया जा रही है इसका मतलब अभी भी भाव पूरा हुआ नहीं है तो क्या पहुंचाया सामने वाले को अभाव ही पहुंचाया क्या पहुंचाया सामने वाले को दुखी पहुंचाया दुखी लखी रागे किची सुख कैसे हुआ दुख कैसे मेरे से निकल गया इस स्थिति को बताने के लिए जो भाव हमारे में है उसको कहते हैं तिरो भाव ये सुक्षमता है जो भी प्रश्न पूछ रहे हैं तो अब हम जब भी ठीक है ना समझने के क्रम्मे आज जो भी हमारी स्थिति है उसके पूर्वों में पीड़ा शोक आतूर कातूर ये सब तो प्रक्रिया का भागे आगे दिया भी है पर मैं दी समाधान का स्रोत हूँ मुझसे आगे कोई समाधान जाएगा तो समाधान से समाधान की वृद्धी होगी तो उसके लिए दुखी होना पड़ेगा ये नियन नहीं तब ऐसे अभाव की वेदनाओं के साथ और यदि मैं भाव को पहुचा पहूंगा तब फिर वो क्या स्थिति है इस रूप में किरो भाव एक स्थिति पहचानने में आती है इसको दूर कैसे करना तो अभाव की जो परिस्थितियां है उसको पताने का कैसे दूर किया इसको पताने की जो हमारे में भाव बनते हैं उस भाव को कहा तिरो भाव तो इस प्रकार से भाव में मानविय सम्वेदना एवं अभाव के तिरो भाव पूर्वक संबोधना है यानि संबोधना में हमारी स्थिति के साथ हम स्पष्ठ होते हैं यही संब्यक भोध है यही अनुभव का पूर्वलक्षन है यह मुझे व्यवाहारिक सूत्र लगता है आप अपने में भी इसको जान सकते हैं अभाव भाव में परिवर्थित होने के लिए प्रयोग और उत्पादन है भाव सहज पूर्णता के लिए आचरण व्यवहार एवं व्यवस्था है अभाव का तिरो भाव भाव ही है भाव ही मौलिक्ता मूल्य एवं अर्थ है अब भाव का स्पष्टिकरण हुआ है मूल्य और अर्थ अर्थ पुन है एक बार तन मन धन का अर्थो पारजन अर्थ उसके जो मुल्य वत्ता है मूल्य वत्ता के साथ अर्थो होने से भाव और यही भाव की मौलिक्ता ऐसे स्पष्ट होता है प्रत्यक अर्थ का पूर्ण अर्थ अनुभव ही है इसलिए संचेतनाके अभाव में मूल्य भाव एवं मौलिक्ता का निर्धारण नहीं है संचेतनाक शमता में ही स्थितिवत्ता यानि मानविकाई की जो स्थिति क्रिया है स्थितिवत्ता की अब्ध्यान देने लायक मुते और आ रहे हैं दिशा, अमारी दिशा क्या है? काल, मात्रा, गती, उपयोग, गंतव्य, योग, वियोग, रास, जागरुती, उचित, अनुचित, एवं विधी निशेत का निर्णे एवं विवेचना करने की विशेशक्यत विशेश्ता नहीं थे यह जब तक सार्वभौमिक रूप में शिक्षा प्रद एवं अवगाहन योग्य अवगाहन का मतलब है अनुभव की साक्षी में अवधारना बोध और समझने की सफल प्रक्रिया को अवगाहन कहते हैं मैं पुना दोरा रहा हूँ यह जब तक सार्वभौमिक रूप में शिक्षा प्रद एवं अवगाहन योग्य ना हो तब तक संदिक्दता वाद विवाद सीमा और भ्रांतियां है फलता वर्ग एवं समरोन मुक्ता भावी है वर्ग स्पष्ट है समरोन मुक्ता का मतलब समर का मतलब युद्ध युद्ध सदुरुष्च स्थिति ध्यान गया होगा और इसकी जो डिटेल है यह डिटेल आगे आने वाले अध्यायों में व्यवस्तित है इसलिए अभी इसके हम डिटेल नहीं करते इस पर बाबाजी ने एक एक अध्याय ही लिखा हुआ है निरनायक शमता कारण गुण गणित के रूप में विवेचनाक शमता आत्मा के अमरत्व शरीर का नश्वरत्व एवं व्यवहार के नियमों को सपष्ट करने की प्रबुद्धता के रूप में प्रत्यक्ष है अब मैं उधारन के लिए यदि आपने विकल्प उस्तक को पढ़ा होगा और उनके विशलेशनों को दिया होगा तो बाबाजी ने पूरा वांग में और कैसा ये प्रस्ताव है उसका स्वरूप के लिए कारण गुण गणितात्मक भाशा में विकल्प को प्रस्तुत किया ह हाला कि पूरा दर्शन ही कारण गुण गणितात्मक भाशा में है पर एक निरणय तयार हो व्यक्ती में इस रूप में उन्होंने विकल्प को प्रस्तुत किया है तो जब हम विकल्प के विशलेशनों को सुनते हैं उसमें कारण गुण गणितात्मक भाशा से हम तक ये वि अब ऐसी विवेचना के लिए हमें ये गहरी सुचनाय होना आत्मा का अमरत्व शरीर का नश्वरत्व एवं व्यवहारों के नियम को सपष्ट करने की प्रबुद्धता के रोग में प्रत्यक्ष है तो विवेचना पूर्वक है न हम लक्ष की पहचान कर सकते हैं कल हमने मत्यक्ष साक्ष है कि चैतन्य शक्तियों के अभाव में मान शरीर के द्वारा संपदित होने बला प्रियाकलाप सिद्ध नहीं होता है सामाने सुचना है सब तक ये होगा ही मानव शरीर के लिए अब इस जड़ शक्तियां कैसे मानव चैतन्य शक्तियां का एक उधारंडिया है कि चैतन्य शक्ति अधिक अधिक कैसे विकसी थे उसका उधारंडिया एक तो शरीर चलाने के लिए भी दिया अब शरीर से जो हम काम लेते उसके बारे में विए उधारण के रहे मानव शरीर के लिए जितना इंधन प्रयोग करता है अब हमें calories और ये सब पता है तो हम major कर सकते कि इतनी calories हमने खाया अब उसका जो शक्ति के बारे में ये हम उसका major करेंगी तो उससे अधिक मात्रा में शक्तियों का बहिर गमन करता है तो जो अधिक मात्रा का बहिर गमन है वो कौन सी शक्ति है तो वो चैतने शक्ति है ये चैतने शक्ति का नियोजन है ये हमें ध्यान जाता है और इसके बहुत सारे उधारण हम दे सकते हैं अभुद्ध तो उस तरह से काम उसमें होता हुआ नहीं दिखता है कि जैतन्य शक्तियों की नियोजन से ही जैसा हमारा शरीर प्राप्त है उससे हम अधिक के रूप में प्रकाशित होते हैं और हम अधिक काम करते हुएग जैतन्य शक्तियों की क्षमता उसका विश्लेशन हो रहा है पांच रूप में गण्य है उसका मुल्यांकन एवं अनुभव उन्हीं की परस्परता में संपन्न होता है कल बात आ रही थी तीन प्रवरुदियां एक प्रवरुदि थी अनुसरन प्रवरुदि दूसरा था अनुकरन प्रवरुदि और तीसरा था स्वतंतर प्रवरुदि अब यह जो स्वतंतर प्रवरुदि स्वायत है इसका स्पष्टिकरन यहां हमें मिल रहा है कि चैतन्य शक्तियों की जो मुल्य दंकन और अनुभव उन्हीं की परस्परता में संपन्न होता है और व्यभारदर्शन का आशा विचार इच्छा संकल्प प्रमानिक्ता और इधर मन वृत्ति चित्त पुत्ति यह सूचना है हम तक गई होगी उसमें जो परस्पर क्रियाएं हैं उसकी भी सूचना गई होगी उसी को एक बार हम लोग यहां पर दोरा रहे हैं चैतन्य शक्तियों को पहचाने के क्रम में आशा से संपन्न मन व विचार से संपन्न वृत्ति आशा से संपन्न मन का दर्शन करती है देखिए अनुभो और दर्शन किस्तिती विचार से संपन्न वृत्ति इच्छा से संपन्न चित्त का अनुभो करती है इच्छा से संपन्न चित्त विचार से संपन्न वृत्ति का दर्शन करता है शुभ इच्छा से संपन्न चित सत संकल्प से संपन्न बुद्धी सहस्तितों में अनुभव पूर्ण आत्मा जागृती का प्रमान है अनुभव पूर्ण आत्मा संकल्प संपन्न बुद्धी का दर्शन करती है यही अनुभव समुच्चे है यही पूर्ण जागृती है इस प्रका अनुकरण और स्वतंत्र होना तब स्वतंत्र ताका स्वरूप इस प्रकार से हमें यहां पर इन शक्तियों का प्रकटन हमें इस तरह से विश्लिशित किया है अब कल जो बात आ रहे थी हाँ यही एक सुंदर अनुभूती है जिसमें विश्व की बात है तेखिए कैसा अपने को कनेक्ट होता है विश्वास की स्थली के रूप में हम कैसे स्पष्ट होता है अधिक जागरूत कम जागरूत का दर्शन कम जागरूत अधिक जागरूत को पहचानता है इसलिए जागरूत मानव जागरूती के लिए जिग्यासु को पहचानता है और जिग्यासु जागरूत को पहचानता है है कि निए connection यह सब हम सब इसको बाबाजी के सानिते में इसको देखें तो विश्वास सस्थली परसपरता में एक जागरुत मानव और दूसरा जागरुत होने की इच्छुग मानव में यह विश्वास सस्थली यही है कि अजागरुत रहते हुए भी जागरुत है ज्यानी है स्रेष्ठ है इसकी पहचान अजागरुस्किती में भी होती है अधिक जागरुत कम जागरुत का दर्शन कम जागरुत अधिक जागरुत को पहचानता है इसलिए जागरुत मानो जागरुती के लिए जिग्यासु को पहचानता है और जिग्यासु जागरुत मानो क पहचानता है ये दोनों की परस पर विश्वास की स्थली सहज रूप में अस्तितों में उपलब्द है मानव मानव में उपलब्द है अब इसको हमारे ध्यान जाने के आवशकता जागरूत मानो जिग्यासु पर विश्वास करता है और जिग्यासु मानो जागरूत के साथ अनुशासित रहता है जागरूत मानो जिग्यासु पर विश्वास करता है और जिग्यासु जागरूत मानो के साथ अनुशासित रहते हैं कल वाला पुना सक्रियता अनुशास्तक रहने की सक्रियता अनुसरन स्वेच्छा से सक्रियता अनुकरन और पलन में सफलता स्वतंत्र सक्रियता मानव जीवन में ही स्थूल सुक्ष्म कारण संबध विशेष्टाएं दृष्टवे हैं इन तीनों स्थितियों में सुख शान्ती संतोष एवं आनंद की ही अपेक्षा है अब एक बार ध्यान स्थूल जीवन को हम कैसे देखते हैं दृष्टी गोचर और ज्यान गोचर कल आमारा द्यान चला गया था उस पर मानव का स्थूल जीवन सुख वशान्ती की अपेक्षा में सुक्ष्म जीवन शान्ती वशान्तोष की अपेक्षा में एवं कारण जीवन आनंद एवं परमानंद की प्रतिक्षा में है जिसके लिए यह जागरूती सहच प्रमाण है इसी के अनुकूल सर्वतों मुखी समाधान कारेक्रम ही जागरूती है यही भोतिक सम्रुधी एवं आध्यात्मिक उपलब्धियां भी है यह केवल मानवियता एवं अति मानवियता पूर्ण कारेक्रम पूर्वक्स सफल हुआ है तब यहाँ यह ध्यान गया छोटा सा विश्लेशन, छोटा सा तरक की कारेक्रम विहिन मनुष्य नहीं तो हमें कारेक्रम चाहिए अब हमारे कारेक्रमों की रूप रेखा में ये जो अनुभूती है इस अनुभूती जो की स्थूल, सुक्ष्म और कारण विशेशताओं के साथ मानव जिवन का कारेक्रमों में यदि हम इसका अंतरभूत करते हैं हमारे कारेक्रमों में समझ का अंतरभाव होने से,нож सिक्षण कहिए, है कि नहीं शब्दों के अर्थक को ध्यान में रखते हुए कुछ शब्दों के प्रयोग हम करते हैं वो पुलब भी सही सम्वेदनाओं का नियंत्रण और हमें स्पष्ट होने लगता है तो सार्थक कारिक्रम, समझ के इंद्री कारिक्रम, सर्वतों मुकी समाधान रुपी कारिक्रमों में भाग लेने से मन लगने लगता है और एक सम्वेदनाओं पर नियंत्रण की एक छोटी सी उपलब भी हमारे में होने लगती है और हमारा मन अब संचेतनशिल प्रोरुतियों के लिए स्रिष्ठता के लिए हम काम करते हैं बाब चुँकि जीवन शक्तियों का अविभाज भाग मन है और मन को सार्थकता का शोध है तो ऐसे सार्थक कारिक्रम मिलते ही मन लगने लगता है और आगे संचेतनशीलताओं के लिए गती करना उस नहीं बात आई थी शास्त्र की परिभाशा श्रवन शास्त्रा भ्यास की शक्ति का प्रकटन तो मन मन में यह स्थिति देखने को मिलती है शब्दों का चैन अर्थों का अस्वादन हम आप शब्दों का चैन कर रहे हैं और अर्थों का अस्वादन हो रहा है जो जो अर्थों का अस्वादन हो रहा है उस अनुरूप हमारी वृत्ति में तुलन क्रिया न्यायधर्मसत्य और प्रियहितलाभात मक्तुलन क्रिय से जो वरिय होने लगा होगा वह न्यायधर्मसत्य में इस तरह से मन वृत्ती और चित पूरी कल्पना शीलता इस रूप में सर्वतों मोखि समाधान अर्थाथ संचेतना शीलता के लिए केंद्रित होना यह एक लक्षण के रूप में हम पहचान सकते हैं जड़ चैतन्यात्मक प्रकृती में पाई जाने वाली शक्तियों की प्रयुक्ती एवं नियोजन उद्भव विभव एवं प्रले में ही है इससे अधिक परिप्रेक्ष में गुण नियोजन एवं प्रयुक्ती नहीं है यह नियंत्रण की बात तब पुनह एक बार दर्शनक्षमता पर आ रहे हैं पुनह एक बार सत्य सत्यता पर आ रहे हैं आगे विश्लेशन है ही संपूर्ण नियोजन का आध्यांत अभिष्ट जागरुती पूर्णता है हम कर्मदर्शन पढ़ रहे हैं तो कर्मों का नियोजन आध्यांत अभिष्ट जागरुती पूर्णता ही है इकाई सहज जागरूती पूर्णता में ही संबोधन क्षमता प्रकट हुई है यह संबोधन क्षमता क्या है संबोधन को कहते हैं यथार्थ बोधन जो जिस आर्थ में हैं वैसा हम बोधन कर पाएं मानों को अस्तित्व को समझने की प्रेणा है जैसा जैसा हम समझते हैं वैसे वैसे जो सचाई, जो यथार्थ रुप में है उसको हम संग्या देते हैं ये ये है ये ये है इस तरह से संबोधन शमता प्रकट वही तो जो परिभाशा रुपी मौलिक कारिय जो हम सब के सामने आया है ये संबोधन हुआ है ज्यान अवस्था की काई मानव ऐसा मानव संबोधन है क्या सुन्दर बात है अब तक जैसे स्त्री है पुरुशे, अमूक है, तमूक है पर समानता का संबोधन हम सभी मानव है इस प्रकार से यथार्थ बोधन हम मानव हैं हम मानौ संतान हैं हम अभी भावक हैं इस प्रकार से سंबोधन क्षमता प्रकट होना सुखर लगता है इसलिए जिविन विद्या के शिविर सुन्ने में सुखर लगता है क्या है उसमें तो यही दीखता है कि जिस प्रकार की संबोधन क्षमता बाबा जी ने हम सब के लिए उधारता से खोल दी और वही संबोधन क्षमता मैं तो यह कहूँगा उधार ही है अभी उधार लिया हुआ है और लेके मुझे तो यही लग रहा है कि मैं तो दोहरा रहा हूँ दोहराने में भी सुखे तो ऐसी संबोधन क्षमता प्रकट हुई उध्भव विभव प्रलय में से विभव की सर्वस विकृत गटना है जागरुती पूर्णता में ही विभव वत्ता की प्रतिष्ठा पाई जाती है तो पहले आया अर्थ वत्ता शक्ती वत्ता स्थिती वत्ता विभव वत्ता ये भी संबोधन क्रम है उसकी स्थितियां है उन स्थितियों का वर्णन है इसलिए थोड़ा पठन पर ध्यान देता हूं सुनने वाले ओं की स्थिती गती क्या नुसार कैसा कोन किस शब्द से और आगे गती कर जाए इस रूप में ये विस्तृत वर्णन है इसलिए वर्णन को विवत्तिश्या पढ़ने का मेरा मन करता है शायद आपको भी ये सुखत महसुस हो रहा होगा धन्यवाद पुडव पुना आगे बढ़ते हैं जागरुती पूर्णता में ही विभव वत्ता की प्रतिश्ठा पाई जाती है उसके पूर्व अब ये प्रोसेस है योग, वियोग और संयोग सापेक्षता में व्यवहार, कर्म, विहार रत पाए जाते हैं यह सब स्थितियां जागरुती सहज, प्रमान, क्रमानतर का द्योतक है यानि जागरुती, क्रम, जागरुती में योग, वियोग और संयोग सापेक्षता में व्यवहार, कर्म, विवहार रत पाए जाते हैं धिरे, धिरे, धिरे इन सभी का आर्थ मिलने लगता है और जागरुती, पूर्णता में इन सब ही का आर्थ हमें स्पष्ट होकर हम सम्यक संबोधना, योग्य होना, प्रमान होना यह एक स्थिती डिखती है कर्म फलवती है जिहान देने का बात है ब्रहमीत मानव फल भोगते समय परतंत्र है इसी सारोभोमिक नियम वश ही मानव कर्म उसकी फलवत्ता के प्रती निर्भ्रम होने के लिए बात है मानव द्वारा ब्रहमित आवस्था में किया गया कर्म एवं उसका फल के प्रती संदिक्धता सशंकता तथा अज्ञानता का होना दृष्टव्य है जबकि यह मानव में से के लिए वान्षित नहीं है सटीक ध्यानाकर्शन है यह जो शंका है मैं कर रहा हूँ यह कहां पहुँचेगा इसका क्या होगा इसका फल होगा की नहीं इस सब के कारण हमारा कर्म की प्रेरणा अटकी अटकी लगती है तो फल के प्रती निर्भरम होना यही निर्भ्रांत अवस्था यही निर्भरम होना और यह कर्मदर्शन क्या हमें प्रेरणा दे रही है कि मानव होने की नाते जो मानविय कर्म है उसके जो फल है वह फल हम को इंगीत हो रहेने से हमारे में फलों के प्रती निर्वरम होने की स्थिति यही हमारा कर्मदर्शन का अद्य है तब हमारे से संदिक्दता खतम हो जाए सशंकता खतम हो जाए अज्ञानता खतम हो जाए और मानव कर्म के प्रती एक साफ स्पष्ट चित्र और यह फल हमको कल्पना श्रीलता द्वारा अस्थित्व में जो सच्चाईयां है उन सच्चाई, सत्यता यथार्फता का दर्शन हो करके और हम अपने फलों के प्रती निर्भरम होना यह स्थित्व की हम सभी वांशित है और यही हमारी चाहना है यही अभिपसा है यही अविश्थ है विभाव में प्रयुक्त गुण अब उसका विश्लेशन आ रहा है विभाव में प्रयुक्त गुण ही मध्यस्त प्रलय में प्रयुक्त विशम उद्भाव में प्रयुक्त सम है यही क्रम से परमार्थ स्वार्थ परार्थ कर्म है मालो वेवर दर्शन में गया है स्वार्थ परार्थ परमार्थ इसके पूर्व क्या ध्यायों में भी गया है व्यवहार के रूप में निर्भ्रांत ब्रांत इवं ब्रांता-ब्रांत अवस्था में हैं जो प्रत्यक्षे समविशम मध्यस्त शक्तियां क्रम से रजोगुण, तमोगुण और सत्वगुण है परंपरा की ये भाषा है उसको बाबा जी ने दर्शन के रोशनी में इसको परिभाशित किया है सत्वगुण संपन्य व्यक्ति का आचरण व्यवहार के साथ दया, आदर, प्रेम जैसे मुल्यों सहित, विवेक वविज्ञान, शमतापूर्ण होता है रजोगुन संपन्य व्यक्ति में धैरिय, साहस, सुशीलता जैसे मुल्यों सहित विज्ञान का सदुप्यों होता है तमोगुण संपन्य व्यक्ति में इरिशा, द्वेश, अभिमान एवं अहंकार जैसे अवांचनी विकृतियों सहित विज्ञान ख्षमता का अपवेह होता है सत्य संबध, विधी, व्यवस्था, आचरण, विचार, व्यवहार, शिक्षा, दिशा, कर्म एवं पद्धती के अनुसार वर्तना ही मानों में व्यष्टी एवं समष्टी का धर्मपालन है इस्तिति में यहां आगे तीन वाद हैं, दो दर्शन अभी शेष हैं और तीन शास्त्रे हैं तो ये अनुभूतियां हमारे स्मरण में रहने से हर मुद्धे पर जो अनुसरन होना है, उसकी जो पद्धती है, प्रक्रिया है, प्रणाली है, नीती है उसमें जो कर्तव वे हैं, दाईत्व हैं, ये सभी का विस्तृत विशलेशन बाबाजी ने किया हुआ है अभी ये सबका हमारे में ध्यान चला जाए, कि अनुसरन होना मतलब क्या होना है, तो सत्य संबध विधी व्यवस्था सत्य में हमारा ध्यान चला जाए, उससे संबध विधी व्यवस्था विचार, आचरण, व्यवहार, शिक्षा, तिशा, कर्म एवं पद्धती के अनुसार वर्तना ही मानों में व्यष्टी और समश्थी का धर्मपालन है मानों का स्वधर्मपालन ही अखंडता सार्वभोमता है और सीमा विहिनता है यहाँ जो सीमा शब्द का प्रयोग है वह है व्यक्तिवाद की सीमा, समुदावाद की सीमा और स्वयम को शरीर मानने से शरीर शक्तियों के अधार पर भी कोई सीमा हम करते हैं पर चुंकि है जीवन शक्ति और शरीर शक्तियों की सीमा को पहचानते हुए जीवन शक्तियों से ये सीमा विहिनता जो अखंडता और सारोबहुमता सुत्र को मानों को स्वधर्म पालन में अनुभाव के रूप में विचार के रूप में व्यभार के रूप में और व्यवसा के साथ जीता हुआ प्रमाण मिलता है और ऐसा प्रमाण हम्मारा सोभग्य है कि ऐसे प्रमाण का अलपसानी देही सही हम अपनी पातर दानुसार कुछ ले पाए आगे पता लगेगा कि कितना हमारे में सार्थक्ता हो रही है पर जैसा मैंने पहले ही सट्यापन किया है कि मैं आपको धन्यवाद देता हूं मानव का स्वधर्म पालन ही अखंडता सारुबहुमता है और सीमा भी ही निता है जो स्वयम में सहस्तित्व सामाजिक्ता सम्रुद्धी संतुलन नियंत्रण सैयमता अभय निर्विशमता सरलता एवं उदारता है इसी में दया स्नेह उदा गवरव, आदर, वातसल्य, श्रद्धा, प्रेम, कृतग्यता जैसे सामाजिक स्थिर मुल्यों का वहन होता है यही मानव की चिरवांच्या भी है यही स्वस्थ सामाजिक्ता की आध्यानत उपलब्दी है सच्चरित्र पूर्ण व्यक्तियों की बाहूल्यता के लिए जागरुत मानों का सहयोग वो प्रोच्साहन उनकी समुचित शिक्षा वो संरक्षन एवं उनके अनुकूल परिस्थितियां ही विश्वशान्ती का प्रत्यक्ष रूप है इसके विपरित में अशान्ती है जो स पश्ट है व्यवहार्त रेनियम का पालन ही सच्चरित्रता है यही मानों की पाचो स्थितियों में प्रत्यक्ष गरिमा है गरिमा का यहां अर्थ है श्रेष्ठता और सार्वभौमिक्ता यही सहज निष्ठा है और इसी में विज्ञान और विवेक पूर्ण रूपेन चरितार्थ हुआ है फलता स्वस्थ व्यवस्था पद्धती एवं शिक्षा प्रणाली प्रभावशिल होती है उपाय दिया है व्यवहार्त रेका तात्पर्य जागरुत मानों के द्वारा कि आईक, वाचिक, मानसिक व्यवहार से है समस्त परिणाम, परिमार्जन, एवं परिवर्तन पाँच प्रकार से द्रुष्टव्य हैं सहस्तित्वरुपि अस्तित्व में विकास क्रम, विकास, जागरुतिर्क्रम और जागरुती पूर्णता अब यहां सच्चरित्र पूर्ण व्यक्तियों की बाहुल्यता के लिए जागरूत मानों का सहयोग वो प्रोचसाहन उनकी समुचित शिक्षा वो संरक्षन एवं उनके अनुकूल परिस्थितियां ही विश्वशान्ती का प्रतिक शुरूप है इस पर ध्यान देनी के अवश् तो जो शिक्षा और व्यवस्था का प्रयोजन है वह यहां सपष्ट दिखता है कि जागरूत मानों की अनुभव की रोशिनी में उनके द्वारा दिये गए सर्वतों मुखी समाधान के प्रस्ताओं में जिनमें दो कारिक्रम प्रमूख हैं एक है चेतना विकास मूले शिक एकारिक्षा में सय चरीत्रपूर्ण वयक्तियों की बहुलेता होना और उनका सरक्षण और उनके अनुकूल परिस्थितियां यहे व्यवस्थाओं से वह और यह सुत्र से विश्व शांटी का प्रत्यक्षरू हम पहचां सकते हैं इसके विपरित में अशांपी कboo जो इसलिए मैं डीटेल के पक्ष में हूँ डीटेल होने का आर्थ है विशलेशन होना जितना विशलेशन होना बाबाजी ने एक जगा समवाद में लिखा है जितना हम विशलेशन करते हैं सार्थक विशलेशन करते हैं तो अपने आप उसका मूल्य ग्रहन होने की हमारी क्षमता विक्सित होती है और यह मूल्य ही एक प्रकार से सारांश है तो विशलेशन से संशलेशन होना और वह संशलेशन हमारे मूल्य रूप में स्थिर होना और इस मूल्यों के अधार पर हमारा जीने का जीवन शैली भी कसित होना ऐसी जीवन शैली में दिनेचर्या होना इस प्रकार से हमारा परस्परता में सम्वाध होना यह है विश्वशान्ती का कारेवेभार का एक सूत्र यदि ये आने वाले पीड़ी में हम इसको पहुंचा सके तो आज जो कई उच्ची शिक्षित युवाओं से परिचे होता है तो अधिकांश उच्ची शिक्षित युवाओं जिसको हम प्रतिभाशाली कहते हैं वह एक रिसर्च शब्द का प्रयोग बार बार करते हुए सुनेगे कि रिसर्च होना है तो है अच्छी बात लगती है एक उमीद है एक उमीद की किरण की रिसर्च होना है अब ऐसे रिसर्च को विवेक मिलना वो विवेक जो डिजाइन दिखता है रिसर्च का वो विज्ञान बेस दिखता है तब इसमें जो आश्वासन हमें मिला है कि व्यवहारत्रे नियम का पालं ही सत्चरितरता और यही मानों की पाचो स्थितियों में प्रत्यक्ष गरिमा है यही सहज निश्ठा है और इसी में विज्ञान और विवेक पूर्ण रूपेंड चरितार्थ हुआ है फल्ता स्वस्थ व्यवस्था पत्ति एवं शिक्षा प्रणाली प्रभावशील होती है तो यह हमारे लिए सोचने का मुद्दा है तो पिछले दो दिनों से आज तिसरा दिन है कई सारे ऐसे मुद्दे हमारे लिए सोचने को मिल गए होंगे उसी से हमारा सोच विचार आगे वड़ें कि अब साझताना साथ सब्सक्राइड आगे भरिवा के Dj अनुम κι याया काईक ुर वा चिक मानसिक व्यवहार से है अर्थात कर्म है समस्त परिणाम परिमारजर्य इवं परिवर्वर्तन पांच प्रकार से दृष्टव yahी सहस्तित्व रूपी अस्तित्व में विकास क्रम विकास जागरूती क्रम जागरूती और जागरूती पूरुणता पुन्ह एक बार दर्शन शमता कैसे ध्यान जा रहा है पदार्थ हवस्था परिनाम पूर्वक यह जो विज्ञान और विवेक पूर्ण रूपेर्ण चरितार्थ होने की बात है उसको हम कैसे देखते कि सधार पर इसको कहा जा रहा है तो पदार्थ हवस्था परिणाम पूर्वक यथा स्थिती पूरक रूप में प्रयोजन शील है अब ये प्रयोजन को पहचान सकते हैं अग्रिम कड़ी प्राणावस्था परिणाम पूर्वक स्पंदन पुष्टी सहित रचना शील यथा स्थिती वो पूरक रूप में प्रयोजन शील ये प्रयोजन भी हम पहचान पा रहे होंगे जीव आवस्था परिवर्तन परिणाम सहित जीने की आशा पूर्वक यथा स्थिती पूरक रूप में प्रयोजन शील मानव ज्यान अवस्था में गण्ने है यह परिमार्जन पूर्वक जागृती और जागृती पूर्णता सहज परंपरा है यही यथा स्थिती पूरक र और मानव की प्रयोजन्शी लता, यह दर्शन क्षमता, यह हमें स्पश्ट होना और हम शिक्षा और व्यवस्था रूपी परमपरा में, जागरुद मानव परमपरा के रूप में, स्वयम की जागरुती, परिवार का लक्ष, समाज में अभएता और प्रकृति में सहस्तित्व के लिए हमारी शक्तियों का जागरण होना इसमें इच्चा शक्ती, क्रियाज शक्ती और ज्ञान शक्ती का जागरण होकर जागरुत होकर और हम इसको कर पाएंगे, सार्थक हो पाएंगे अब ध्यान दिलाया है भोग एवं बहु भोग वादी जीवन में मानो स्वयम को स्वस्थ बनाने एवं अग्रिम पीढ़ी के आच्रन पुर्वक जागृती के लिए शिक्षा प्रदत करने में समर्थ नहीं है और न हो सकता है ध्यान देने की जरूरत है यह ज्वलंत तथ्य ही विचार परिवर्तन एवं परिवार्जन का प्रधान कारण है भोग संस्कृति का आधार नहीं है अब ध्यान चला गया होगा अध्याय का जो प्रथम था आवश्यक्ता और अनावश्यक्ता और मानव कर्म के जो चार फल थे चार फलों पर विध्यान चला गया होगा और हम अपने अब कर्मों का नियोजन कर्मों की शक्तियां यदि भोग पर ही बनाए रखेंगे तो ये तो आगरीन पीड़ी के लिए शिक्षा का तो ये बनता नहीं है तब ऐसे संयम में ऐसे संयत में कैसे आएं अब उसके लिए उपाए संस्कृति के अभाव में सभ्यता विधी एवं व्यवस्था का असंदिक्द होना संभव नहीं है इसलिए यही क्षोप, संताप, आवेश, रोश, आक्रोश, प्रतिद्वंद्व, आतंक, भय, उद्वेक के रुप में स्पष्ट है ये मानों का इश्ट नहीं है मैं पुनव विनएपुर्वक द्यान दिलाना चाहूँगा जो एक संस्कृति सभ्यता विधी व्यवस्था की प्रस्तुति हुई थी कि ये जो मानों में उमढ़ घुमढ़ है शोब, संताप, आवेश, रोश, आक्रोश, द्वंद्व, प्रतिद्वंद्व, आतंक, भय, उद्वेक ये सब का शमन करने का ताकत संस्कृति में है इस रुप में संस्कृति होना इसका प्रस्ताव बाबाजी ने दिया है मानविय संस्कृति ऐसे मानविय संस्कृति के लिए मानविय शिक्षा और मानविय व्यवस्था ये प्रस्तुत किया है, इसी को सर्वतों मुखी समाधान है ऐसे सर्वतों मुखी समाधान को में जीने की प्रेड़ना होने से उसमें अभ्यास होने से हमको हौले हौले सही धीरे धीरे सही ये संस्कृति का एक उदय अपनी मानसिक्ता में होता हुआ दिखता है ये जो चर्चा है मैं उसी का भी एक छोटा सा भाग मानता हूं मानव में विचार परिवर्तन एवं परिमार्जन की संभावना है साथ ही संस्कारों में गुणात्मक उदय के लिए अवसर है संस्कारों में गुणात्मक उदय का प्रत्यक्षरूप ही नियम त्रह का पालन है ये समझने क्या हो शकता है इसी विधी से संयत प्रवुरुत्ती पुर्वक सामाजिक मुल्यों की निर्वाहक शमता सुभाव सिद्ध हो जाता है संयत प्रवुरुत्ती का तातपर्य सार्वभौं व्यवस्था सहज प्रमान है पुनधोरा देताओं यही सार्वभोमी कामना भी है परिमार्जित विचार ही विवेग पूर्ण विज्ञान है यही निपुनता, कुशलता एवं पांडित्य के रुप में सिद्ध हुआ है अब आगे हम एक महत्वपूर्ण निश्करशों पर आगे जा रहे हैं और इस अध्यागी समाप्ति की ओर भी बढ़ रहे हैं प्रत्यक सिद्धी, प्रयोग व्यवहार एवं अनुभव रुवक हुई है जो प्रत्यक्ष है भोग परिणाम में पशु मानव एवं राक्षस मानव दुरुष्टवे है विचार परिणाम में जागरूत मानव एवं देव मानव प्रत्यक्ष हैं दिव्य मानव में कोई परिणाम, परिमार्जन एवं परिवर्तन की संभावना नहीं है क्योंकि दिव्य मानव गंतव्यस्थिते उसकी निरंतरता ही भावी है विज्यान एवं विवेक पूर्ण क्षमता ही पदार्थ का रूप रूप में नहीत गुण, गुण में नहीत प्रभाव, प्रभाव में नहीत स्वभाव स्वभाव में नहीत शमता, शमता में नहीत गती, गती में नहीत विधी विधी में नहित व्यवस्था, व्यवस्था में नहित प्रभूता, प्रभूता में नहित विभूता, विभूता में नहित विभव, विभव में नहित विश्व, सत्ता में समाहित विश्व का अनुमान होता है यही परिमार्जन शीलता की उपलब्धी है प्रमान के पूर्व अनुमान ग्यातव्य है तब यहाँ पर विश्व का अनुमान कैसे हो सकता है इसका प्रक्रिया दिया है इसलिए विज्ञान एवं विवेक पूर्णक्षमता मानव में विकसित होना और ऐसी विवेक और विज्ञान पूर्णक्षमता विकसित होने के लिए जागरूत मानों का जो विश्व अनुमान जो अनुभो सिद्ध हुआ ऐसा विश्व अनुमान बाबाजी ने हमको प्रस्तुत किया है मैं कुछ शब्द आपको विवहर दर्शन में ये गुजरे हैं अब ऐसे विश्व के अनुमान में है ना जो प्रथम सीड़ी बनता है वह है सार्थक्ता हमारी सार्थक्ता ऐसे सार्थक्ता के लिए सानिध्य ऐसे सानिध्य में सालोक्य सारूप्य, सायुज्य और एक सामाजिक्ता तो ऐसे विश्व के अनुमान में सार्थक्ता, सानिध्य, सालोक्य, सारूप्य और सायुज्य ये जो शब्द प्रयोग है इन शब्दों के अर्थ लगते हैं और प्रमान के पुरूव अनुमान ग्यातव्य है तो परिमारजन शीलता की उपलब्धी, विश्व का अनुमान होना और ये सारा शमता हमारे में विक्सित होना ऐसी सुक्ष्मता में हम पहचान पाना, ये इसमें आप विक्षित है अब विज्ञान का एक समिक्षा देखी कैसा प्रस्तुत हुआ है विज्ञान का उर्धो एवं अधोगामी प्रयोग हुआ है जबकि विवेग केवल उर्धो मुखी प्रयोग की ही प्रतिष्ठा है विज्ञान के उर्धो मुखी प्रयोग का तातपर ये उर्धो मुखी प्रयोक के रूप में दूर संचार सुलब होना स्पष्ट है और अधो मुखी प्रयोक से सामरिक तंत्र यांतरिक तंत्र होना स्पष्ट है आज दूर संचार के प्रयोग से ही हम आप एक दूसरे से कनेक्ट हो पा रहे हैं धर्ती में केमे प्रदुशन के मूल में खनीज कोयला, खनीज तेल, विकिरणिय द्रव्यों का इंधन आवशेश के रूप में दुरुष्टव्य है विवेक सम्मत विज्ञान शक्ती के सही प्रयोग में भभय एवं आतंक जैसी अनिष्ठ सिद्ध नहीं होता यह आश्वासन विवेक पूर्णक शमता का उदय होना या न होना पाया जाता है जबकि विवेक पूर्णक शमता का अपवे विवेक पूर्णक शमता का उदय होना या न होना पाया जाता है न कि विवेक पूर्णक शमता का अपवे यह विश्वास की जब़े जबकि विज्ञान पूर्नक्षमता का अपोवे एवं सद्वे प्रत्यक्ष है इस प्रकार सित्ध होता है कि विज्ञान का नियंत्रण विवेग से ही है न कि विज्ञान का नियंत्रण विज्ञान से विकास की और प्रगती ही अर्धों मुख है रहास की और विवशता अधों मुख है विकास की प्रत्यक स्थिती उससे अधिक विकास की श्रंकला से संबत है इसलिए प्रत्यक स्थिती अग्रिम विकास से संबत है विकास की और प्रगती में उत्साह, प्रसन्नता एवं हर्षका अनुभो है इसके विपरीट में रहास की और गती से खिन्नता, निरुट्साह, विवशता एवं क्लेश है उर्धो मोखी विज्ञान, शुद्ध, रजोगुण, एवं सत्वगुण रूप विभोकार्य में प्रसक्त है, जो विज्ञान की वास्तविक चरितार्थता है साथ ही इसके विपरीत विज्ञान में मलिन, रजोगुण तथा तमोगुण साहार एवं आतिभोग में प्रसक्त है जो की विज्ञान के पूर्ण दुर्युप्योग का दियोतक है मानवियता पुर्ण मानस और उससे अधिक जागरुती शिलता ही उर्धु मुखी जीवन में गण्य है जिसमें दया, सरलता, त्याग, तप, परोपकार, सत्य, अहिंसा, अस्ते, अरिप परिग्रह तथा गवरो जैसी मौलिक मुल्यवत्ता आचरित होती है यही स्वपर मांग लीख ले अब यह सबका विश्लेशन आगे भीया जी करेंगे सुरेंद्र भीया बस अभी ही आम इसको दोहरा देता हूं मैं एक बार पुर्ण दोहरा देता हूं मानवियता पुर्ण मानव और उससे अधिक जागरुष्टी शीलता ही उर्धो मुखी जीवन में गण्य है जिसमें दया, सरलता, त्याग, तप, परोपकार, सत्य, अहिंसा, अस्ते, अपरिग्रह तथा गवरो जैसी मौल्यवत्ता आचरित होती है यही स्वपर मांग दुष्चरित्र में लिप्त जीवन का भैत्रस्त होना विवश्टा है जो स्वपर पीड़ा का प्रधान कारण है यही मानव में नहित अवमानवियता का भय है यही असामाजिक्ता एवं असहस्तित्व का मूल्ड रूप है मानव कुल में मानव कुल के साथ स्नेह करने की क्षमता ही विश्वास एवं संतोष की निरंतरता है यही अग्रिम विकास के लिए उत्सा और प्रवर्तन भी है तो इन दर्शनों के अध्याय से हम सब में यह लक्षण अग्रिम विकास के लक्षण हम सब आपस में पहचान सकते हैं कि हम मानो कुल के साथ स्नेह करने की हमारी ग्षमता विकसित होना ऐसा विश्वास और संतोश हमारे में हम पहचान पाना और अगरिम विकास के लिए हमारे में उट्सा और प्रवर्तन हो पाना विश्वास विहिन संबंद सफल नहीं है संबंद रहिद स्थिती में कर्मसिद नहीं है विश्वास विहिन संबंद सफल नहीं है संबंद रहिद स्थिती में कर्मसिद नहीं फलसरो अखंडता और सारवभोमिक्ता का जो जर्चा थी कि हमें विश्वास और संबंद इन सब की सपष्ट पहचान अवश्यक प्रत्यक सामाजिक मूल्य का निर्वाह विश्वास पूर्वक ही सफल हुआ है न्याय पूर्ण विवहार, समाधान पूर्ण विचार एवं सत्यान भूति पूर्ण जीवन में क्लेशों का अत्याभाव होता है यही सर्व मंगल है विवेक आनुगामी विज्ञान के प्रयोक से ही मानव की प्रत्यक अवस्था का जीवन सर्वांग सुन्दर है यही सर्व मानव कल्यान कारी कर्म, प्रवृत्ती एवं उपलब्ती है यही सर्व मंगल है ज्ञान सम्मत विवेक वो विज्ञान संपन कर्म परंपरा ही लोक मंगल कर्म है यही मानव की चिराशा आकांशा अवश्शक्ता एवं अवसर है सर्वशुव हो निट्य शुव हो इस प्रकार से मानव कर्म दर्शन का जो प्रस्तुती के लिए मुझे राकेश भीया ने कहा और उनकी और आप सबकी आपेक्षान रूप में कुछ मेरी और से एक छोटा सा आंशिक प्रयास को मैं इसको जोड़ पाया पिछले तीन दिनों से मेरा स्वयम का उन्हा कहीं मुद्दों पर ध्यान चला गया कहीं मुद्दों की इस पश्टता में वृद्धी हुई ऐसा ही आपके साथ भी हुआ होगा ऐसी मैं आशा करता हूँ और आप सबका इतने उत्साहा के साथ पुरे मनोयों के साथ मेरी छोटी सी प्रस्तुती और शैली ये सब के साथ आप तालमेल कर पाए मेरे साथ मेरे मित्र गोपाल भिया मीना भावी डॉक्टर पुर्णिमा दिदी और उस पुरा संस्थान परिवार ये सब साथ रहा इस प्रस्तुती में सब के प्रती में आभार व्यक्त करता हूँ और अभी दस मिनिट का समय शेश है उन्हें एक बार प्राकतन पर आते हैं और उस पर एक छोटा सा होमवर्क हम सब लोग ने मिलके किया था अभिव्यक्ति संप्रेशन और प्रकाशन तो ये तीन जो मानव में ये जो स्थिती है उसको हम परिभाशा के रूप में समझने का प्रयास करते हैं और कैसा अभिव्यक्ति का स्वरूप है इस अभिव्यक्ति के स्वरूप में कैसे ये दर्शन वाग शास्त्र समीधान रुपी वांग में में जो बाबाजी ने हम सब के लिए खुला किया उदारता से और इसको समझ कर कैसे हम अभिव्यक्तियों को संप्रेशनाओं को और प्रकाशनों को सुद्रुड प्रेरख उपयोगी पूरख स्वयम के लिए आन्यों के लिए और कैसे हम परार्थ और परमार्थ दुरुष्टियों को विकसित करना प्रारंब कर सकते हैं हमारे में कैसे शुभारंब हो सकता है हमारे में कैसे यह एक शुभोदय उत्सव हो सकता है ऐसे अभ्यास के अर्थ में इसको मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ और इस प्रस्तुती के बाद ये एक अध्या एक का यहां पर समापन है तो जो अगले प्रस्तुत करता हैं बड़े भाईया हैं सुरेंद्र भाईया उनका आशिरवाद हमें सदाईवर रहता ही है कल उन्होंने एक जवाब का उत्तर दिया एक छोटा सा विरय मेंने किया था विस्तुत उत्तर उन्होंने दे करके संतुष्ट किया कि परंपरा के प्रमाण और बाबाजी जीन प्रमाणों की बात कर रहे हैं क्योंकि प्रमाणों का अध्यन होना है तो प्रमाणों की स्पष्टता किसे प्रमाण कह रहे हैं ये प्रमाणों की स्पष्टता हमें होना क्योंकि स्वयम प्रमानित होने के अर्थ में ये अध्यन है ऐसी मेरी स्विकृती है तो उन्होंने जो उत्तर दिया और उसकी पुष्टी राकेश भहिया ने एक और उसमें जोड़ करके किया तो इस तरह से आपसी तालमेल और संगीत मैता के साथ ये प्रस्तुतियां हो रही हैं मैं पुन्ह दोहरा दे रहा हूँ कि एक मैं प्रयास कर रहा हूँ कि एक समानता और सामयता को जितना मेरा छोटा, मोटा समझ बना है उसके साथ ही मैं आपके साथ हो आपका पुन्ह एक बार धन्यवाद इस सुनने के लिए प्रत्सान देने के लिए प्राक थन पुन्ह एक बार यह करमदर्षन सहस्तित्व रूपी अस्तित्व में अनूभूती और उसकी महीमा, महीमा का अपने परिभाशा देखा होगा प्रभावक्षेत्र यह कर्मदर्शन सहस्तित्रूपी अस्तितों में अनुभूती और उसकी महीमा और गरिमा गरिमा का अर्थ है स्रिष्ठता और सार्वभोमिक्ता इतने पूरे अपने आत्यायों में ये मुद्दे हमारे गुजरे हैं कि अभिव्यक्ति है अभिव्यक्ति क्या हुआ परिभाशा आपके साथ है सर्वतों मुखी समाधान में से के लिए किया गया काईक वाचिक मानसिक क्रिया कलाप ये अभिव्यक्ति है अन्यों को समझने के लिए अपनी बहुत धिक और बहुत धिक शमता यानि चैतन्य शक्ति जिसका अभिया हमें परिचे हुआ और हमारी जो जड़ शक्ति शरीर के रुप में है ये प्रयुक्त करना इसी से काईक वाचिक और मानसिक क्रि जीना कहते हैं ऐसी जीने की अभिव्यक्ति की ओर यहां पर इंगीत है अस्तित्व में सहस्तित्व सहस्तित्व में विकास क्रम विकास क्रम में विकास ही जीवन घटना यह यथार्थ स्तिती है जीवन जागरुती की अनुभवयोग्यक्षमता योग्यता एवं पात्रता की अभिव्यक्ती संप्रेशना और प्रकाशने तो फिर संप्रेशना क्या हुआ तो संप्रेशना है पूर्णता के अर्थ में प्रस्तुत होना पूर्णता को इंगित कराने वाली क्रिया अर्थात संबोधन क्रिया उसी को कहा वेंजनोतपादियता क्षमता यानि संबोधन से अन्यों में जिग्यासाओं के लिए प्रेणा होना यह संप्रेशना है और प्रकाशन क्या है यथार्थता की कलात्मत प्रस्तुती तो इस रूप में एक बार चर्चा में उन्होंने कहा था कि अभिव्यक्ती मानव की अभिव्यक्ती विशाल है उसके अनुपात की तुलिना में संप्रेशना कम है और उसके अनुपात की तुलिना में प्रकाशन कम तो मेरा यह ध्यान गया कि अभिव्यक्तियों पर ध्यान होना जो की विशाल है जो की काईक, वाचिक और मानसिक क्रिया कलाब है यही अभिव्यक्तियों में गृद्धी होना जिसको क्षमता, पातरता, योग्यता विकसीत होना स्वयमेव संप्रेशना, स्वयमेव प्रकाशन आगी की क्रियाएं होत सकती है है की नहीं? तो इस प्रकार से मुझे लगा कि यह द्यानाकर्शन होना और कर्मदर्शन और व्यवहारदर्शन के मूल में यह दर्शन के मूल में अभिव्यक्ति है उसी अर्थ में संप्रेशना है और उसी अर्थ में प्रकाशन है इसी क्रम में मानव अस्तित्व में अविभाज्य होना अनुभूत होता है अस्तित्व में अविभाज्य अंगभूत मानव में ही जीवन जागरुती की अभिव्यक्ती होने की संभावना नित्य समिचीन है प्रत्येक मानव में से के लिए अनुभवक्षमता समान रूप से विद्यमान है इसी सत्यतावश अनुभवा अभिवक्ती की पुष्टी स्वर्वभम रूप में होती है अस्तु कर्मदर्षन को अभिवक्त करते हुए प्रमानिक्ता का अनुभव करता हुँ प्रमानिक्ता का मतलब है धारक वाहक अनुभव करता हुँ और प्रमानिक्ता ही आनंद और अनुभव सहज अभिवक्ती है यही अब आ रहा है संप्रेशना यही संप्रेशना में समाधा तो जो प्रत्य कानुभूती जो संप्रिशित हो रही है उसमें हमें समाधान स्पष्ट हो रहा है व्यवहार में न्याय और उसकी निरंतरता तो संप्रेशना में समाधान की स्थिती में एक चोटा सा मुद्दा आया था तिरो भाव तो ऐसे समाधान कैसे है तो अभाव का कैसे हम भाव में हो सकता है और कैसे इन अभाव को हम इंगित करा सकते हैं ये स्रिति को कहा तिरोभाव, तो उस्रप में भाव और तिरोभाव का जो संयुक्त संप्रेशणा है उसको कहा समाधान, व्यवहार में न्याय और उसकी निरंतर्टा तो संप्रेशना में समाधान व्यवहार में न्याय और उसकी निरंतरता अनुभव जीवन में जागरुती का द्योतक है संपुर्ण क्रिया चाहे वह जड़ हो अथवा चैतन्य हो स्थिती में बल और गती में शक्ती के रुपे विद्यमान है यह हमारी दर्शनक्षमता का इंगित हो रहा है कि हमें स्थिती और गती की पहचान होना जड़ और चैतन्य शक्तियों के बल और शक्तियों की पहचान होना क्योंकि ये वर्तमान है क्योंकि स्थिती के बिना गति सिद्ध नहीं होती इसी सत्यता के अधार पर अनुभव की स्थिती आनंद अर्थात प्रमानिक्ता अभिव्यक्ती में ही अर्थात गती में प्रमान तथा समाधान है तो अभिव्यक्ती को गती रूप में प्रसुत कर रहे हैं जिसमें प्रमाण और समाधान है अस्तु अध्ययन पूर्वक जीवन जागरुती वो अनुभव बल के अर्थ में यह अभिव्यक्ती सहज सुलब हुआ है इसे मानों को समर्पित करते हुए परमप्रसनता का अनुभ छे चार दो हजार चार तो यह जो संप्रेशना जिसके मूल में अभिव्यक्ती है इस प्राक्षतन में कर्मदर्शन का सारांश भी दिया हुआ है और अभी हमने अध्यय पुरा किया आगे के अध्ययों में सुगमता और बने और यह सरलता से अब तक पहुंचे इसके लिए मैं आपके साथ में हूँ और इस सत्र को अभी समाब्त करते हैं पुना सभी को मेरा दिल से नमस्ते धन्यवाद यदि ये